तो लास्ट क्लास हम लोगों ने आईआरपीटी का कॉन्सेप्ट देखा <clears throat> और क्वेश्चन देखा था। एक बार क्विक अगर रिव्यू करें तो इंटरेस्ट रेट पैरिटी थियरी जो होता है और जो परचेजिंग पावर पैरिटी थियरी है, एक इन्फ्लेशन को यूज करते हैं, एक इंटरेस्ट को यूज करते हैं। <clears throat> आईआरपीटी कहते हैं कि जिस कंट्री का इंटरेस्ट रेट बड़ा है वो अप्रिसिएट होगा। सुना नहीं ध्यान से आप लोगों ने, जिस कंट्री का इंटरेस्ट रेट बड़ा है वो कल के डेट पे डिप्रिसिएट करेगा, जिस कंट्री का इंटरेस्ट रेट छोटा है वो कल के डेट पे अप्रिसिएट करेगा। जितना दोनों कंट्री के इंटरेस्ट रेट के बीच में डिफरेंस होगा उतने अप्रॉक्सीमेट प्रीमियम डिस्काउंट होगा। जिसका इंटरेस्ट रेट बड़ा है वो अप्रॉक्सीमेटली उतना परसेंट डिस्काउंट होगा और जिसका इंटरेस्ट रेट छोटा है वो उतने परसेंट अप्रॉक्सीमेटली प्रीमियम पे जाएगा। यही पढ़ा हमने। पर जब एक्यूरेटली कैलकुलेट करना हो कि प्रीमियम डिस्काउंट कितना होगा तो हम सिंपली ये कह सकते हैं कि देखिए अगर मुझे डॉलर का प्रीमियम डिस्काउंट निकालना है लेकिन इंटरेस्ट रेट को यूज करके, जो आपने पहले पढ़ा था प्रीमियम डिस्काउंट तो था ही, लेकिन वो तो एक्चुअल जो मार्केट में फॉरवर्ड रेट चल रहा होगा उससे हमने किया, तो वो तो ये देखा कि देखो बेस करेंसी वाले करेंसी के लिए अगर प्रीमियम डिस्काउंट निकालना है तो हम कहते हैं forward minus spot divide by spot multiply by hundred, लेकिन फिर मल्टीप्लाई बाय क्या होगा ट्वेल्व डिवाइड बाय जितना पीरियड गिवन है। ये ये जो कहानी ये तो वो वाले रेट है ना जो आपको फॉरवर्ड अवेलेबल होगा, जो मार्केट में कोट किया गया, जो एक्सचेंज में कोट किया गया, लेकिन वो रेट जो अभी कोट नहीं है तो हम तो फेयरली एक्सपेक्ट करेंगे। तो उस केस में कहते हैं कि डॉलर का प्रीमियम निकालना है तो रुपी का रेट ले लो, है ना, और फिर किसका रेट ले लो, डॉलर का। ये तो अप्रॉक्सीमेट आपका प्रीमियम डिस्काउंट आया, एक्यूरेट करना है तो डिवाइड कर लो किससे बताइए, वन प्लस जो डॉलर का परसेंटेज रिटर्न है उससे कैलकुलेट कर लो। ठीक है, आप एक काम और कर सकते हो, जो फेयर फॉरवर्ड रेट निकाला था उससे भी कर सकते हो। ठीक है, एक और चीज़ हमने बताया कि अगर डॉलर का प्रीमियम कैलकुलेट करना हो तो एक काम और कर सकते हो, वन प्लस रुपी का परसेंटेज प्रीमियम ले लो, है ना, divided by one plus dollar का परसेंटेज प्रीमियम ले लो। ठीक है, इससे भी प्रीमियम डिस्काउंट आ जाएगा, लेकिन ये वन प्लस प्रीमियम में माइनस क्या करना है हमें, वन करना है। किसी के ग्रुप में क्वेरी था कि ये डेरिवेशन कैसे आया, डेरिवेशन बस एक सिंपल लॉजिक है इसकी, कोई कोई डेरिवेशन नहीं है, एक सिंपल परसेंटेज कैलकुलेशन की तरीका है। अब देखो ये तो आपको पता है ना कि फॉरवर्ड रेट अगर हमें रूपी पर डॉलर कैलकुलेट करना है तो कैसे कैलकुलेट करते हैं, स्पॉट रेट रूपी पर डॉलर होगा और मल्टीप्लाई बाय वन प्लस रूपी का रेट, है ना, डिवाइडेड बाय क्या करते हैं वन प्लस डॉलर का रेट परसेंटेज, लेकिन डेसिमल में होगा आपका। तो अब मुझे बताओ ये जो आपने मल्टीप्लाई किया, एक चीज़ बताइए, स्पॉट रेट में कुछ चीज़ों से मल्टीप्लाई कर रहे हो आप, मुझे बताइए अभी आपने फॉरवर्ड रेट कैसे निकाला था, कितना परसेंट से इंक्रीज हो रहा है। मान लीजिए ये जो वैल्यू है ना, ये वैल्यू, ये वैल्यू आपका आ जाता है सपोज कीजिए 1.02, इसका सिंपल सा मतलब है क्या बताइए, इसका सिंपल सा मतलब है कि हम स्पॉट रेट को दो परसेंट से बढ़ा रहे हैं, यही हुआ ना। इस आप फॉरवर्ड रेट निकाल लो। फॉरवर्ड रेट अभी आपने क्या पढ़ा था बताओ? सिंपल सी बात है कि आप उसको बढ़ाओ या घटाओ, बढ़ाओ या घटाओ। मान लीजिए स्पॉट रेट और ये प्रोपोर्शन आता है 1.02, इसका क्या मतलब है समझाइए। मेरा स्पॉट रेट है 80, 80 को मैं 1.02 से मल्टीप्लाई करता हूँ, क्या मतलब दो परसेंट से बढ़ा रहा हूँ कि नहीं? हम स्पॉट रेट को टू परसेंट से इंक्रीज कर रहे हैं, तो अगर टू परसेंट इंक्रीज कर रहे तो यही तो टू परसेंट का इंक्रीज यानी कि ये प्रीमियम डिस्काउंट हुई ना, तो इसलिए तो हम बोल रहे हैं इसको प्रीमियम डिस्काउंट। और भी थोड़ा सा गहराई में जानना है कोई बात नहीं, और थोड़ा सा एनालिसिस कर लो। आप मुझे बताइए, आज आपने लगाया हंड्रेड रुपीज़, यहाँ का वैल्यू है हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़, ये फ्यूचर का डेट, ये हमारा आज का डेट। आपको मैं बता दूँ फ्यूचर का वैल्यू डिवाइडेड बाय जब स्पॉट वैल्यू लेते हैं हम लोग तो ये आता है वन प्लस परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज आता है। क्या इतना आपको मैथमेटिक्स आता होगा, इतना फाइनेंस तो आता होगा? फिर से रिपीट कर रहा हूँ, वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाय हंड्रेड कितना आ रहा है बताइए? वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाय हंड्रेड कितना आ रहा है? वन पॉइंट टू जीरो। मैंने बोला है वन प्लस परसेंटेज इंक्रीज आ रहा है या परसेंटेज डिक्रीज भी हो सकता है अगर नीचे जाएगा तो। आप मुझे बताइए कि पॉइंट टू जीरो परसेंटेज इंक्रीज है, तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ forward rate divided by spot rate जो होता है वन प्लस परसेंटेज इंक्रीज आता है? अब देखो तब भी आ गए, कैसे आ गया? ये है, अगर इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा क्या? बोलो। तो मुझे बताइए forward rate divided by spot rate क्या बता रहे हैं बताइए? वन प्लस परसेंटेज प्रीमियम, तो वन प्लस परसेंटेज प्रीमियम है ना, इसमें से वन माइनस कर दो, क्या आ गया बताइए? परसेंट अब आपका प्रीमियम डिस्काउंट आ जाएगा, वेरी सिंपल। यानी कि इसमें से अगर हम लोगों ने प्रीमियम डिस्काउंट में से वन माइनस कर दिया तो अब ये बचेगा क्या बताइए? प्रीमियम डिस्काउंट बच गए। तो यही चीज तो हमने लिखा था। ओके, सब कुछ फिर सेम था किसके लिए? परचेजिंग पावर पैरिटी के लिए। इन्फ्लेशन रेट पे डिपेंड करता है, जितना इन्फ्लेशन का डिफरेंस होगा उतना ही एक करेंसी प्रीमियम पे होंगे, दूसरा करेंसी डिस्काउंट पे होंगे, लेकिन वो एक्यूरेट है, सॉरी एक्यूरेट नहीं अप्रोक्सीमेट है। एक्यूरेट कैलकुलेशन करना है तो फिर आप वो जैसे बताया प्रोपोर्शन ले लीजिए, माइनस वन कर दीजिए, वेरी सिंपल, यही चीज़ आप देखा था। फिर लास्ट में हमने इंटरनेशनल फीचर इफेक्ट देखा। इंटरनेशनल फीचर इफेक्ट क्या बोला बताइए? कहता है कि देखो इंटरेस्ट रेट और जो इन्फ्लेशन है इनके बीच का मैं पैरिटी देता हूँ। फीशर ने बोला कि देखो आपकी जो इन्फ्लेशन एडजस्ट करके रिस्क फ्री रेट आता है, लेकिन एडजस्टमेंट ऐसे करना है, वन प्लस रियल रेट में मल्टीप्लाई करना है वन प्लस इन्फ्लेशन रेट से, तो जो आएगा आपका one plus risk free rate आएगा। यही पढ़ा हम लोगों ने। ओके, चलिए अब हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। देखिए अब हमारा जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है फॉरवर्ड हेज करना। हाँ जी बोलिए।
नॉलेज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका आंसर नहीं आया।
हम्म, नहीं आया तो एक बार सॉल्यूशन बुक चेक कर लीजिए। नहीं मिला ठीक है, मिल जाएँगे, तब तक मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूँगा, ठीक है। कौन सी क्वेश्चन बोल रहे हो? आंसर के पीछे मत जाना, क्योंकि बहुत बार क्या है यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस के अंदर जो आंसर लिखा हुआ है वो गलत भी है, क्योंकि होता क्या है जब बुक्स बन रहे होते हैं तो अब इसका फॉर्मेटिंग थोड़ा अलग है, इसका फॉर्मेटिंग अलग है, तो हम लोग क्या करते हैं, अब ये राइट अलाइनमेंट किया हुआ है, इसकी फॉन्ट साइज थोड़ा छोटा है इससे कंपैरेटिवली, इसकी कलर ब्लू है, तो हम लोग क्या करते हैं इस वाले फॉर्मेट को सीधा यहाँ कॉपी किया और यहाँ पे क्या कर लिया बताइए, पेस्ट। तो फिर दोबारा फॉर्मेटिंग मिलाना नहीं पड़ते। और बहुत बार क्या होता है बीच में कुछ बिजी हो गए, कुछ काम आ गए और वो चीज़ जो हो गया ना वही रह गया, मिस्टेक रह गया। तो ऐसे आंसर पे हंड्रेड परसेंट भरोसा करके अपने आप को जज मत करना कि हाँ, अगर आंसर नहीं मैच हो रहा तो हम गलत ही होंगे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हो सकता है गलत आंसर क्या हो यहाँ पे गलत हो। तो ऐसे इसके लिए सॉल्यूशन बुक मिलेंगे। अभी वॉल्यूम वन जो है आपका थोड़ा सा शॉर्टेज था इसीलिए नहीं मिला है, वो जा चुका है तो मिल जाएगा आपको। तब तक आप पीडीएफ में शेयर कर दूँगा, उससे आप चेक कर लीजिएगा, कोई बात नहीं, देख लेंगे उसको। Two and two A two B ने two point one two point two बोल सकते, यही ना। ये क्या है, डॉलर पर डीएम स्पॉटेड दे रखा है, तो इस सब में क्या हो गया, तो बेक बिल्कुल बच्चों वाली बात है। मुझे बताइए D M one is equal to क्या है बताइए, डॉलर कितना है, zero point six five six zero. What would be the forward rate for D M delivery on thirtieth June? हम कौन सी दिन पे बताइए, अप्रैल पे, तो अप्रैल मई जून कितने महीने हो गए, थ्री मंथ हो गए। अब क्या कह रहे, interest rate in the US and German are something and something. US का कितना है समथिंग और जर्मन का समथिंग। आप मुझे बताइए पर बेस करेंसी कौन सी है, what would be the forward rate for DM currency. ये अगर इसमें भी अगर कॉन्फिडेंस नहीं है तो हम क्या बोल रहे हैं बताओ, इसमें कुछ करना है हमें, इसमें तो आंसर नहीं मैच किया तो आंसर गलत है या हम गलत हो जाएँगे। मैं बार बार क्या कह रहा हूँ आपको, इसके बेसिस पे अपने आप को जज मत करो ना। हमने कॉन्सेप्ट पढ़ लिया, इसमें एक छोटा सा एडजस्टमेंट करना, आंसर मैच हो ना हो क्या फर्क पड़ता है। चलो फिर भी चेक कर लेते हैं एक बार। हमें किसका लेना है ऊपर बताइए, किसका लेना है, डॉलर का लेना है। डॉलर का कितना है बताइए, यूएस एंड जर्मनी कहाँ से आ गया four point five, six point five आएगी ना। अब इतना भी मिस्टेक करने लग जाओगे तो हो गया। बेस करेंसी कौन सी है, तो डीएम करेंसी बेस में नहीं जाएगा। हद कर रहे हो आप लोग भी, ऐसे करोगे तो एग्जाम में कैसे मार्क्स आएगा बताइए आप मुझे। डीएम करेंसी बेस करेंसी है, बेस करेंसी को नीचे डालेंगे, बेस करेंसी का को रेट कितना है बताइए, डीएम का कितना है यहाँ पे 4.5, तो 4.5 कहाँ जाएँगे, नीचे जाएगा ना। कितने महीने का टाइम पीरियड है, थ्री मंथ का, थ्री डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। ऊपर बताइए point zero six five multiply by Three divided by twelve, बताइए कितना आ रहा है। पहले हम इसको मेमोरी में रख लेते हैं, point zero four five multiply by three divided by twelve plus one equal to M plus, ठीक है, point zero six five multiply by three divided by twelve plus one equal to divided, divided M R C equal to multiply by point six five six zero. मुझे बताइए कितना आ रहा है, dollar zero point six five nine two, zero point six five nine two, सही, सही तो है इसमें। अब आप ये रेट भी मिस्टेक करने लग जाओगे, घर पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एक बार जाके उसको रिवीजन नहीं करेंगे और हम एक्सपेक्ट करेंगे कि अच्छा मार्क्स आए तो कैसे होगा। उसके लिए थोड़ा सा क्या करना होता है, मेहनत करना है कंसंट्रेशन के साथ, कंसंट्रेशन के साथ। बार बार कह रहा हूँ, बेस करेंसी कहाँ जाती है, base currency is DM, base currency का रेट कहाँ जाएगा, बेस में जाएगा। बेस करेंसी का, का वो बेस में जाएगा। अगर ये छोटी छोटी मिस्टेक करोगे मार्क्स सीधा जीरो होते, याद रखिएगा। कभी भी फार्मूला का कोई मार्क्स नहीं है। चलो चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। रिवीजन करेंगे, कंसंट्रेशन के साथ करेंगे, ठीक है। आइए आगे। अब हम लोग हेजिंग की बात करें। हेजिंग का मतलब कोई करेक्टिव एक्शन जिससे होने वाले लॉस को हम लोग बचाते हैं। समझ में आ गया कुछ बात, क्या बोला मैंने? हेजिंग का मतलब एक एक्शन, कोई एक्शन जिससे एक्सपेक्टेड लॉस को हम लोग क्या करते हैं, अगर एक्सपेक्टेड लॉस को हम लोग रिड्यूस करें, घटाएं, तो उस चीजों को हम लोग क्या बोलते हैं, हेजिंग। और ये एफएम के लिए बहुत ही घिसा पीटा वर्ड हो जाएगा, हर जगह पे हेजिंग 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 ही बार बार चलता रहेगा। समझ में आ गया बात? तो अब हम लोग कैसे अपने एक्सपेक्टेड लॉस को बचाएं। अभी तक जो हमने पढ़ा था, ध्यान से देखो क्या क्या चीज़ पढ़ लिया। करेंसी के बेसिक नॉलेज ले लिया एक्सचेंज रेट से रिलेटेड, फिर हमने क्या किया, रिस्क एनालाइज किए, और रिस्क एनालाइज करके थोड़ा सा जाने की फॉरवर्ड रेट क्या होता है, बस इतना जाना अभी तक। अब हम लोग शुरू करते हैं किस चीज़ों का, हेजिंग। पढ़े थे, हमारा चैप्टर का नाम क्या है, फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट शुरू हो रही है कि वो जो हमारा रिस्क है, जो कहते हैं कि लॉस हो सकते हैं, उसको अब हम लोग कैसे रिड्यूस करें, तो वो चीज़ अब हम लोग पढ़ रहे हैं। तो रिस्क को रिड्यूस करना, एक्सपेक्टेड लॉस को बचाना, दैट इज द हेजिंग. कैसे करेंगे हेजिंग? तो एक चीज बताइए, अभी क्लासरूम में बैठे ये भी एक हेजिंग है, सोच के देख लो। अभी जो आप लोग क्लासरूम में बैठे ये भी एक हेजिंग है। एक्सपेक्टेड लॉस को रिड्यूस करने आए हैं, लेकिन क्या क्लासरूम में बैठ गए तो फेल नहीं कर सकते? हो सकते। अगर हम घर पे रिवीजन नहीं करेंगे, सही से चीज़ों को नहीं जानेंगे, एनालाइज नहीं करेंगे, क्वेश्चन को प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तो फेल तो हो ही सकते। इसका मतलब ये जरूरी नहीं कि हेजिंग कर लिया तो लॉस होगा ही नहीं।
होगा ही नहीं ऐसा नहीं है, उस केस में भी लॉस हो सकता है। हम हेजिंग करेंगे उसके बाद भी देखोगे यहाँ पे लॉस हो सकता है, लेकिन फिर भी हमारा लॉस भी क्या होता है, मिनिमम होता है, लेकिन फ्यूचर में अनसर्टनिटी नहीं होता है। यहाँ की हेजिंग के अंदर ना फ्यूचर में अनसर्टनिटी नहीं होता है, यहाँ की हेजिंग के अंदर फ्यूचर में भी क्या है, थोड़ा सा अनसर्टनिटी है कि हो भी सकता है या नहीं हो सकता है, लेकिन लॉस बचाने की एटलीस्ट एक्शन तो हमने लिया है। लेकिन अभी की हेजिंग में क्या होगा, अगर आपने एक्शन ले लिया तो फ्यूचर आपका सर्टन हो जाता है, फ्यूचर में फिर आपकी अनसर्टनिटी नहीं रहती है। समझ में आ गया? तो हमारे रिस्क के अंदर फ्यूचर अनसर्टन है हेजिंग के अंदर, और इस हेजिंग के अंदर क्या होता है बताइए, फ्यूचर फिक्स हो जाता है कि अब ये बदलने वाला नहीं, जो होना है वो हमें आज ही पता चल जाएगा, चाहे लॉस होने वाला हो या चाहे गेन होने वाला हो, वो मुझे आज पता चल जाएगा। तो इस तरीके के टेक्निक को क्या बोलते हैं हम लोग, हेजिंग। बहुत सारे टेक्निक्स हम लोग पढ़ेंगे हेजिंग के अंदर, हम लोग बहुत सारे टेक्निक्स पढ़ेंगे, जिसमें से पहले तो हम लोग एक फॉरवर्ड हेज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। अभी हम लोग किस चीज़ों से हेज करने जा रहे हैं, फॉरवर्ड हेज, यानी कि जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा ना हम लोगों ने, उससे कुछ हेज करने जा रहे हैं। चलो इस हेजिंग को समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं, थोड़ा फटाफट देखेंगे। एक कोई मिस्टर इंडिया है, ठीक है, इसने मिस्टर यूएसए से कुछ सामान इंपोर्ट किया। इंपोर्ट की वैल्यू कुछ भी रख सकते हैं हम लोग, अभी फिलहाल तो डॉलर वन रखते हैं ताकि एक एक डॉलर के लिए कंपैरिजन करके देख लेंगे, फिर अपने आप उससे मैच हो जाएगा। तो अब देखिए वन डॉलर का वैल्यू हमने क्या किया, यहाँ पे इंपोर्ट किया। ओके, अब क्या होगा देखना, पेएबल होगा। कब पेमेंट करें हम लोग, कुछ दिन के बाद। सपोज कीजिए सिक्स मंथ बाद आपको पेमेंट करनी है डॉलर वन की, ठीक है यहाँ तक ओके। अब मुझे बताइए अगर सिक्स मंथ बाद अगर डॉलर वन पेमेंट करने हैं तो उसको कहाँ जाने पड़ेंगे, बैंक में। कब, आफ्टर सिक्स मंथ। उससे क्या करेंगे, वो डॉलर खरीदेंगे और देंगे क्या बताइए, रुपी। कस्टमर ज़्यादा देता है कम देता है, क्योंकि अमाउंट, अमाउंट जो पेएबल रिसीवेबल होता है वो आपका रेट होता है, तो यहाँ पे तो रेट चल रहा होगा डॉलर का, तो यहाँ कौन सी रेट अप्लाई हो जाएगा बताओ, देता ज़्यादा है ना, तो आस्क रेट अप्लाई होगा, यानी कि यहाँ पे आस्क रेट जो भी होगा वो अप्लाई हो जाएंगे। यानी कि आप ऐसे भी सोचो कि ये करेंसी खरीद रहे हैं, हम खरीदते किस पे हैं, महंगा, आस्क पे, खरीदते महंगा है, बेचते सस्ता है। चलो फिलहाल तो हम बिडास के चक्कर में ना फंसे। मान लीजिए यहाँ पे अब दो चीज आएगा, क्या बताइए, एक जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और उसको हम लोग हेज करेंगे, है ना। पहले कुछ एक्सपेक्ट करते हैं, सोचते हैं। बोलोगे कहाँ से आएगा सोच? बहुत सारे डेटा है, पास्ट ट्रेंड को एनालाइज करते हैं, स्टैटिस्टिक्स को यूज करते हैं, इकोनॉमी की कंडीशन को देखते हैं, गवर्नमेंट के सिचुएशन को देखते हैं, गवर्नमेंट की पॉलिसी को देखते हैं, तब जाके हम लोग क्या करते हैं, फॉरकास्ट करते हैं। यानी कि हम क्या पढ़ रहे हैं अभी, हेजिंग करने का। बस एक लाइन अभी हमने यहीं से शुरुआती की, फॉरवर्ड हेज, यानी कि हेजिंग कैसे कर रहे हैं। तो हम पहले रिस्क एनालाइज कर रहे हैं, रिस्क ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, बट फिर भी यहाँ पे देखते हैं कितने का रिस्क है। तो पहले क्या करेंगे, होने वाले रेट को हम फॉरकास्ट करेंगे। ओके, चलिए हम सोचते हैं कि आने वाले टाइम पे हमें लग रहा है कि रेट हमारा क्या होने वाला है, 80। कितना रेट होने वाला है, 80। और आज हमारा जो स्पॉट रेट चल रहा था ना, हम कुछ रेट अज्यूम कर लेते हैं कि dollar one equal to rupees seventy five. ध्यान से सुनिएगा। तो क्या इसने इंपोर्ट बुक किया होगा? ऑलरेडी पढ़ चुके रिस्क एनालिसिस, क्योंकि जिसके लिए फॉरेन करेंसी होगा उन्हीं के लिए रिस्क है, तो इनके लिए रिस्क है क्योंकि फॉरेन करेंसी पेमेंट करना है और इनको खरीद के पेमेंट करना पड़ेगा। जब खरीदने जाएगा उसे ऐसा ना हो जाए कि उस दिन महँगा हो जाए। और देखो महंगे के सोच भी है, आज 75 चल रहा है तो इसने इंपोर्ट बुक किया होगा, रिसीवेबल नहीं पेएबल बुक किया होगा, कितने का बताइए? इसने पेएबल अभी बुक्स में बुक कर लिया होगा, एंट्री डाल दिया होगा, पेएबल बुक किया होगा, कितने का बताइए? रुपीज सेवेंटी फाइव, क्योंकि बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन होता है होम करेंसी में। अब इसने क्या लिखा होगा बताइए कि मुझे 75 जो है पेमेंट करना है इनको, ये बुक कर लिया कि पेएबल बुक कर लिया। लेकिन अब क्या देख रहे, पेमेंट आज तो करना है नहीं, है ना, कम पेमेंट करना है 6 मंथ बाद, और 6 मंथ बाद का रेट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कंडीशन, अ, मा-, मार्केट के कंडीशन को देख के, तो मुझे क्या दिख रहा है यहाँ पे 80 रुपीज। तो क्या मैं 5 रुपीज का लॉस एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्या? बोलो। हाँ जी, 5 रुपीज का लॉस हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। क्या इस लॉस को बचाया जा सकता है? अगर हाँ तो यही आपको पढ़ना है अभी, यही हमारा ऑब्जेक्टिव है। क्या इस लॉस को बचा सकते हैं? कैसे बचाएं?
दूसरी फॉरवर्ड मार्केटिंग
दूसरे करेंसी तो खैर यहाँ यूज नहीं करेंगे कुछ ऐसा, हम आज ही 6 महीने बाद के रेट फिक्स कर देंगे। यानी कि हम क्या करते हैं, हम जाते हैं एनएससी में, बट खैर याद रखना मैं एनएससी दिखा जरूर रहा हूँ, लेकिन हमारा जो अभी हेजिंग है ना वो एक्सचेंज का नहीं है। एक्सचेंज वाले चीज़ जो है ना इसके रूल थोड़ा अलग होता है, वो मैं आपको बताऊंगा कब। डेरिवेटिव के मैंने बोला भी था कि एक्सचेंज में जो फॉरवर्ड ट्रेड होता है उसका नाम है फ्यूचर, और फ्यूचर एंड ऑप्शन दो टॉपिक है जो कि डेरिवेटिव में पढ़ते हैं, वो वहां पे देखेंगे। अभी देख रहे हैं फ्यूचर क्योंकि लॉजिकली कॉन्सेप्ट वाइज वही होता है जो बैंक में होता है, लेकिन बैंक में यही काम करने जाओगे उसका नाम क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड। बैंक में डिलीवरी होता है, एनएससी में डिलीवरी नहीं होता है। यहाँ पे डिलीवरी नहीं होता है इसलिए यहाँ पे रूल थोड़ा हट जा हट के चलता है। तो यहाँ पे क्या रूल चलेगा हम बाद में बताएंगे। यहाँ पे लॉट में ट्रेड होती है, एक बार में वन थाउजेंड डॉलर ही ट्रेड कर सकते हो, उससे नीचे नहीं। आप बोलोगे मुझे एट हंड्रेड डॉलर चाहिए, कहते नहीं चले जाओ कहीं और जाओ, मेरे पास नहीं है, क्योंकि एक्सचेंज में कुछ फिक्स्ड रूल है। इसीलिए इसके रूल्स एंड रेगुलेशन हम डेरिवेटिव चैप्टर में पढ़ेंगे। हम सिर्फ इसको देख के सिर्फ रेट फॉरकास्ट कर लेते हैं और कुछ नहीं है। कॉन्सेप्ट वही है, जो रेट यहाँ मिल रहे हैं वही रेट बैंक में मिलेंगे, उसी रेट पे आज आपको फिक्स करना है और आपको छह महीने बाद क्या करना है, डिलीवरी लेना है। मैं गया यहाँ पे यूएसडी आईएनआर के लिए, ठीक है, मैं गया यूएसडी आईएनआर पे, और जैसे यहाँ पे सामने हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट आता है इसमें हमने बोला कि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। देखो फ्यूचर एंड ऑप्शन दो दिख रहा है आपको, मैं फ्यूचर की कहानी बोल रहा हूँ। ये फ्यूचर एक्सचेंज में जरूर है, मैंने बोला छह महीने बाद, हम अभी जनवरी में बैठे हैं, ठीक है, तो फरवरी, अभी जनवरी के स्टार्ट है तो जनवरी एंड हो गया वन मंथ, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून, क्या जून एंड हमारे लिए सिक्स मंथ बन जाएगा? इसमें देखिए मैंने जून मंथ का लास्ट वाले कुछ ये वाले डेट हमने ले लिया, क्या सिक्स मंथ बाद का रेट हमें मिल गया? अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जाऊंगा और मुझे बाई करना है ना सिक्स मंथ बाद, यहाँ पे जाके बाई साइड में नंबर लग जाऊंगा मैं, ठीक है। देखो सेलर इतने पे बेचने को तैयार है, तो हमें यहाँ पे नंबर लगने पड़ेंगे, लेकिन ये तो नंबर लगना है क्योंकि मार्केट में बोली लग के ट्रेड होता है। अगर यही सेम चीज अगर हम बैंक में जाए तो बोली नहीं लगाना है, बैंक एक रेट लेके बैठा होगा, उस रेट को हमें क्या करना है, सेलेक्ट करना है। और वो बैंक का भी जो रेट होगा ना वो टाइम वैल्यू एडजस्ट होगा, क्योंकि छह महीने बाद क्या रेट होना चाहिए हमने कल पढ़ लिया, पढ़ा ना, छह महीने बाद क्या होना चाहिए, इंटरेस्ट को बेस बनाएंगे या पैरिटी इन्फ्लेशन को बेस बनाएंगे। और बेस बना के आप एक चीज बताइए, इंडिया का इंटरेस्ट रेट क्या है? ज्यादा, इंडिया का इन्फ्लेशन भी ज्यादा है, यूएस का इंटरेस्ट रेट भी कम है, यूएस का इन्फ्लेशन भी कम है, तो आपको क्या दिखेगा पता है कि इन डॉलर करेंसी इंडिया में अप्रिसिएट होके कोट किया हुआ मिलेगा, यानी कि आज के रेट से ज्यादा ही मिलेगा। लेकिन वही चीज यूएस में जाओगे तो उल्टा दिखेगा आपको, क्योंकि यूएस में आपको डिस्काउंट पे कोट करा होगा, किसको, रूपी को, क्योंकि रूपी बोलेगा कि आने वाले टाइम पे सस्ता होने वाला है, क्या कि यूएस में ट्रेड होगा, लेकिन यहाँ पे डॉलर को क्या करेगा, प्रीमियम पे कोट करके देगा। तो ये देखो आज कितना है, देखो अब बढ़ गई 1494। आप मुझे बताओ, आपको याद होगा 1155 था, है ना, ये फ्राइडे के बाद का पहला रेट आई है। आपको क्या लगता है मार्केट में जो बोली लगी होगी महंगा लगा होगा कि नहीं लगा होगा? आप चेक करके देख सकते हो मार्केट में जो होगा ना, ये देखिए मार्केट में खुद ही पिछले दिन जो नहीं चेंज है, पिछले दिन में चार पैसे से महंगा होकर लोगों ने बोली लगाया था मार्केट के अंदर, बोली लगाया था। इसलिए देखो आप मोटा मोटा चार पैसे के आसपास, क्योंकि ग्यारह पैसे था और देखो पंद्रह पैसे दिख रही है अब, एटी थ्री रुपीज फिफ्टी पैसे नहीं हो गया, कल था एटी थ्री रुपीज ग्यारह, हाँ इलेवन पैसे के अराउंड। तो मुझे बताइए बोली जो लगाया है लोगों ने फोर पैसे महंगा बोली लगाया है भीड़ में लड़के, इसीलिए आरबीआई ने भी क्या करा बताइए, मोटा मोटा फोर परसेंट महंगा ट्रेड मतलब रेफरेंस रेट कोट किया है। तो आरबीआई जो रेफरेंस रेट कोट करते हो किसको बेस बना के, बोली जो लगते हैं उसको बेस बना के। चलो कोई नहीं, अब देखो अभी हमारा एलटीवी लास्ट ट्रेडेड प्राइस कितना है, eighty three point six eight, और यहाँ देखो एटी थ्री पॉइंट कितना है, वन फाइव मोटा मोटा देखा जाए तो पचास पैसे महंगा है क्या डॉलर फ्यूचर में। आज अगर इस रेट पे अगर आप तय कर लोगे, रेट अगर फिक्स हो गया बैंक में जाके, तो छः महीने बाद इसी रेट पे आपको डिलीवरी मिलेगा। ठीक है, चलो तो एक काम करते हैं, हम अपने एग्जाम्पल के अंदर कुछ फॉरवर्ड रेट ले लेते हैं। हाँ जी, फॉरवर्ड रेट कितना बताइए? मान लीजिए थोड़ा महंगा कर दिया हमने, हमने ले लिया कुछ, कुछ भी हो सकता है, स्पॉट से ऊपर होता है, इससे ऊपर नहीं, स्पॉट से ऊपर, क्योंकि जो फॉरवर्ड रेट होता है इससे थोड़ा महंगा मिलेगा इंडिया में, वहां पे तो कुछ और मिलेगा यूएस में, तो मैं इससे थोड़ा महंगा, थोड़ा सा टाइम वैल्यू डाल देता हूँ। मैंने बोला कि चलो ठीक है, बोलो कि ये एग्जाम्पल क्यों ले लिया, अस्सी के आसपास ले लेते स्पॉट रेट एटी थ्री के आसपास, फिर फॉरवर्ड रेट ले लेते। मैं वही एग्जाम्पल लेना चाह रहा हूँ जो आपके रजिस्टर पे लिखा हुआ है, क्योंकि रजिस्टर आपको पढ़ना ना पड़े, ताकि मैं अभी जो वही एग्जाम्पल एग्जैक्टली ले लूंगा तो आपकी रजिस्टर भी क्या होता रहेगा, एक तरीके से आप एक बार रीड करते हुए जा रहे हो। समझ में आ गया बात? ओके, इसीलिए मैंने इस एग्जैक्टली सेम एग्जाम्पल ले रहा हूँ जो वहाँ पे आपके रजिस्टर पे लिखा हुआ है, क्योंकि अब रेट तो बदलते रहते हैं, तो ठीक है जो रेट इसमें डाला हुआ है उसी रेट का एग्जाम्पल ले लेते हैं। ओके, हमने बोला कि सेवेंटी सेवन होना चाहिए, हो सकता है कि नहीं हो सकता, जल्दी बताओ। तो जल्दी जल्दी आप लोगों को कम्युनिकेट मतलब इंटरेक्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि मुझे फील हो रहा है कि मैं थोड़ा स्लो चल रहा हूँ, मुझे थोड़ा सा स्पीड बढ़ाने पड़ेंगे। ठीक है, आइए देखिए इसमें आज सेवेंटी फाइव तो फॉरवर्ड ज़्यादा होना चाहिए। ये रेट क्या कहता है, कमिटमेंट कर लो, अपने आप का मत सुनो, यानी कि आप बैंक में जाओ सलमान खान बन जाओ। अब बैंक वाले को क्या बोलो, बैंक वाले ने रेट कोट करके दे रहा है, कितने दिन का फॉरवर्ड रेट है बताओ, सिक्स मंथ वाले। आपको जाके बस एक पेपर पे साइन करना है कि छः महीने बाद मैं डॉलर खरीदने आऊँगा, कितने रेट पे खरीदने आऊँगा, सेवेंटी सेवन पे। दुनिया इधर से उधर क्यों ना हो जाए, चाहे रेट हंड्रेड पे पहुंच जाए, चाहे रेट फोर्टी पे आ जाए, आप कमिटमेंट से पीछे नहीं हट सकते, क्योंकि फॉरवर्ड रेट, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो है सलमान खान के कमिटमेंट है। एक बार कमिटमेंट कर ली, अपने आप का नहीं सुनेंगे, तो नहीं सुनोगे तो आपको कितने में खरीदना पड़ेगा बताओ, सेवेंटी सेवन में डॉलर खरीदना पड़ेगा, यानी कि सेवेंटी सेवन पे करके डॉलर खरीदना पड़ेगा। आप मुझे बताइए आपको कितने का लॉस दिख रहा है, टू रुपीज़ का। क्यों? क्योंकि आपने पेएबल बुक किया इतने का, लेकिन सेवेंटी सेवन का क्या हो गया बताइए। अगर आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो लॉस आपको कितना दिखेगा, टू रुपीज़ का, लेकिन आपने हेज जरूर किया है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से लॉस जरूर है, लेकिन उसके बावजूद भी आपने आपका अपने आप को बचाया है। बोलोगे कैसे? ये अगर नहीं किए होते तो आपके जेब से एटी जा रहे होते शायद, शायद अभी आपको पता नहीं क्या होने वाला होता। समझ में आ गया बात? हमेशा एक चीज सोचना कि हम जब भी कभी हेज करते हैं तो आज पहले एक्सपेक्ट करते हैं, फिर एक एक्शन लेते हैं, और फिर टाइम बीतने के बाद उस एक्शन को फिर एनालाइज करते हैं कि हमने सही किया या हमने गलत किया।
एक्चुअल से। कहाँ की एक्चुअल? सिक्स मंथ बाद की। बस यही तीन कहानी है। पहले एक्सपेक्ट करते हैं, फिर आज एक्शन लेते हैं और फिर इस एक्शन को रिव्यू करते हैं कि हमने जो किया वो सही था या गलत था। कब? सिक्स मंथ बाद। जैसे आपके भी एक्शन ऐसा ही है, आपने पहले अपना रिस्क एनालाइज किए, ठीक है, फिर एक्शन के लिए रिव्यू किया कि मेरे पास पहुंचना चाहिए या नहीं पहुंचना चाहिए, वो एक्शन था। अब ये एक्शन जो लिया था ये सही था या गलत था, फिर एक बार रिव्यू होगी कुछ दिन के बाद, जब आपका कोर्स कंप्लीट हो रहे होंगे क्या अभी कुछ दिनों जो हमने पढ़े, फिर उसको रिव्यू करोगे कि हमने डिसीजन सही लिया या हमने डिसीजन गलत लिया। इसका मतलब जब एक्शन ले रहे थे उस टाइम आपके टाइम पास जो था वो एक्सपेक्टेशन था लॉस की, कि फिर एग्जाम में लॉस हो सकता है, इस अटेम्प्ट में इतना आसान क्वेश्चन था फिर भी किसी को मार्क्स नहीं मिला। उस एक्सपेक्टेशन से आप क्लास ज्वाइन किए। अब क्लास ज्वाइन कर लिए तो फायदा हुआ नुकसान हुआ कब पता चलेगा बताओ? जब टाइम बीतेगा, जब कोर्स कंप्लीट होने लगेंगे, तब आपको रियलाइज होगा कि ये जो एक्शन लिया था वो सही था या नहीं था। लेकिन वो एक्शन स्टार्टिंग में सही था या नहीं था? लेने से पहले, एक्शन लेने से पहले आपके लिए सही था, तभी तो ये एक्शन लिया कि यहां पढ़ना है मुझे। अब ये एक्शन आपका सही है गलत है एक बार फिर से आप रिव्यू करोगे। यहाँ बहुत कंफ्यूजन होता है बच्चों को, क्यों? क्योंकि वो रट्टा लगाना शुरू करते हैं और सिचुएशन वाइज यहाँ पे क्या होता है, सिचुएशन बदल जाता है। आप देखो ना, अभी एक्शन ले रहे थे, जिस दिन आपने क्लास ज्वाइन किया उस दिन एक एक्शन था आपके, उस टाइम पे ये एक्शन सही था या नहीं था? उस टाइम पे ये सही था, तभी तो ये डिसीजन लिया कि हाँ यहाँ पढ़ना है। अब ये डिसीजन सही रहा या गलत रहा एक बार और रिव्यू करोगे आप, कब बताओ? जब क्लास खत्म होगी। इसका मतलब अभी पता नहीं है आपको। समझ में आ गया? तो जब आप एक्शन ले रहे थे स्टार्टिंग में, उस टाइम आपके लिए जो चीज सही था शायद वो चीज बाद में गलत हो जाएगा। अब आपको मान लीजिए मेरा पढ़ाया हुआ समझ ही ना आए, आपको लग रहा है कि बिल्कुल ही बिल्कुल समझ नहीं आया, सारे पैसे मेरा वेस्ट हो गया, तो कब पता चलेगा आपको? या तो अभी भी पता चल गया होगा, और नहीं अगर अच्छे से पता करना है तो फिर कब पता चलेगा बताओ? जब कंप्लीट हो जाएगा कोर्स तब फिर रिव्यू करोगे, तब क्या, अच्छा मैंने ऐसा किया था वो सही था गलत था जो भी है वो आप एनालाइज करोगे। इसका मतलब वो टाइम बीतने के बाद। अब क्वेश्चन में क्या होता है देखो, अब देखो जैसे क्या हुआ, यहाँ पे एग्जैक्टली सेम चीज मैच करो आप। ये था एक एक्शन, ये था एक्शन, हेज करूं या हेज ना करूं, क्योंकि कमिटमेंट करूं या ना करूं मेरे पास चॉइस था। मैं कमिटमेंट करूं या ना करूं, आज की अगर बात करूं, ध्यान से सुनना, आज की बात करूं तो आज मैंने कैसे सोचा बताओ, इसको सो देख के। आज जब मैं ये कमिटमेंट कर रहा था, सलमान खान बन रहा था बैंक में जाके, तो उस टाइम मेरे दिमाग में क्या चल रहा था? एक ही चीज कि क्या हो सकता है, क्योंकि उस टाइम आपका फ्यूचर पता नहीं है। क्योंकि आज आप डिसीजन ले रहे हो तो आज तो आपको सोच के ही लेना पड़ेगा। जब आप क्लास के लिए ज्वाइन कर रहे थे उस टाइम सिर्फ आपने क्या किया था, एक्सपेक्टेशन के बेसिस पे आपने कुछ एक्शन ले लिए, ठीक है। तो आपको लगा कि अरे ये नहीं करूंगा तो ये हो सकता है, हो सकता है कितना जाएगा, चलो कोई नहीं, कर लेता हूँ कमिटमेंट ताकि कुछ भी हो मेरे जेब से तो क्या जाएगा बताइए, यही जाएगा। और अब क्या हुआ, टाइम बीत गया, सिक्स मंथ बीत गए, और सिक्स मंथ बाद क्या हुआ, रेट हो गया हंड्रेड। आप पार्टी कर रहे होंगे, सोच के देखो, वाओ, हमने क्या किया, जो कमिटमेंट किया सलमान खान वाले, वो हमारे लिए अच्छा रहा। क्यों अच्छा रहा? क्योंकि कमिटमेंट के मुताबिक जेब से कितना जा रहा है, सेवेंटी सेवन। अगर कमिटमेंट नहीं किया होता तो आज आपके जेब से कितना जा रहे होते, कितना जा रहे होते? तो आप मुझे बताइए, सेवेंटी सेवन जा रहा है कमिटमेंट के मुताबिक, और नहीं किए होते तो ये जा रहा होता, तो जेब से ज़्यादा जाना बेकार होता ना, क्योंकि आउटफ्लो था ना यहाँ पे। तो मुझे बताइए, ये जो काम किया था पहले वो सही रहा या नहीं रहा? सही रहा। जैसे मान लीजिए जब आपका क्लास खत्म होगा, आपको लगा हाँ अब कॉन्फिडेंस लग रहे हैं SFM में तो कम से कम मार्क्स जितना भी आ जाए वो तो जैसे परफॉर्म करेंगे वैसे कम से कम डर नहीं लग रहा है। तो आप क्या बोलोगे कि हाँ मैंने जो एक्शन लिया था वो सही रहा। अब बिल्कुल ही समझ नहीं आया तो क्या बोलोगे, जो मैंने एक्शन लिया था वो बेकार रहा। लेकिन जो एक्शन लिया था या नहीं लिया था वो कैसे डिसीजन लोगे, उसके लिए टाइम बीतना पड़ेगा या नहीं? यहीं पे आप लोग मार खा जाते हो। आपको क्वेश्चन में बोला जाता है कि इससे लॉस गेन बताओ, तो आप सीधा बिना सोचे समझे पहुँच जाते हो दो रुपये पे। क्यों? क्योंकि मेरे को पेमेंट करना था सेवेंटी फाइव, क्योंकि बुक्स में तो यही दिखाओगे ना आप। आप मुझे बताइए, एटी रुपीज और सेवेंटी सेवन की जो कहानी है वो हेजिंग की है। कैसे? एटी जा सकता था, सेवेंटी सेवन जा रहा है, तीन रुपये बचाया है। आप मुझे बताइए, सिर्फ एक सोच है, ये बुक्स में एंट्री नहीं होगी इसकी। आप दिखाना बुक्स में एंट्री, सोच के एंट्री, जर्नल एंट्री डाल के दिखाना आप मुझे, सोच की कोई जर्नल एंट्री नहीं होता है। मैं बार बार कहता हूँ, जर्नल एंट्री जब तक आपकी पेमेंट रिसीट ना हो जाए तब तक कोई नहीं होता है। लेकिन हमारे एफएम के अंदर सोच से भी पैसे का ना जाना भी आना होता है। समझ में आ गया बात? पैसे खर्चा होने वाला था, खर्चा नहीं हुआ, इसका मतलब इनकम है हमारे लिए। लेकिन ये सिर्फ एफएम में होता है, डिसीजन मेकिंग के लिए होता है। पैसे का ना जाना आना कभी अकाउंट्स में नहीं हो सकता है। एंट्री डाल के दिखाना नहीं, वो अलग तरीके, वो प्रोविजन जो है वो खर्चे होना है आपका। हम कह रहे खर्चे होना होगा ही नहीं अब। जैसे मान लो, मान लीजिए आप यहाँ से बस से जाते हो सपोज डीटीसी से, कभी तो पैसे मांगते ही नहीं हो, टिकट कटवाने, टिकट ले लो बोलता है कभी वो? वो आपकी अपनी रिस्क है, आपको रिस्क लेना ही लो। अगर मान लीजिए बीच में आगे कोई चेक करने वाला, फाइन दे दो, नहीं आया तो कोई बात नहीं, आपके नसीब। होता है कि नहीं होता है? हम तो ऐसे ही रिस्क एनालिसिस करके अपने टाइम पे, समझ में आ गए होगी बात। हाँ जी, मैं रहता था कालका जी, साउथ दिल्ली, क्लास लेने आता था आईटीओ, लक्ष्मी नगर में तो नहीं, उस टाइम पे सारे क्लासेस आईटी होता था, बाहरी मुद्रिका चलते थे उस टाइम, अभी चलते कि नहीं चलते पता नहीं, ठीक है। तो स्टार्टिंग में एक महीने तक आते रहे, देखा सुबह सुबह पौने सात से क्लास होती थी, कभी कोई चेक करने आता ही नहीं है। फिर मैंने एनालिसिस किया कि दस रुपये का टिकट होता था उस टाइम मैक्सिमम, अभी कितना चल रहा है नहीं मालूम क्योंकि बहुत दिनों से बस यूज़ नहीं किया है। तो टेन रुपीज़ होता था। मतलब भाई एक चीज़ बताओ, एक महीने मैंने यूज़ किया, एक दिन भी चेक नहीं करने आया, चेक करने आ जाएगा हंड्रेड रुपीज़ का फाइन होता था हमारे टाइम पे। मान लीजिए मैं हंड्रेड डेज, मान लो थर्टी डेज का क्लास को हर दिन क्लास होते थे, हर दिन दस दस रुपये बचाए, कितना बचा बताओ, तीन सौ रुपये बचा। एक दिन मान लीजिए चेक ही करने आ गया, कोई बात नहीं सौ रुपये दे देंगे, यानी कि तीन दिन भी चेक कर लिया ना तो हम बीपी पे हैं, है ना। और आज तक देखा मैंने ट्रेंड को देख के कि एक दिन भी नहीं चेक हुई है, तो तीन सौ रुपये की क्या हो गया बताइए, सेविंग हो गया ना, सेविंग हुआ कि नहीं हुआ? जर्नल एंट्री डाल सकता हूँ मैं इसका? नहीं डाल सकते ना, तो यही चीज़ें बोल रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैं तो ऐसे ही करते थे, हाँ बिल्कुल, कभी नहीं देते थे, ठीक है। और एक दिन भी नहीं, एक दिन भी नहीं बोला, हाँ, लेकिन जब जाते थे उस टाइम हमेशा टिकट लेते थे, क्योंकि उस टाइम ऑफिस आवर होते थे, बहुत बार होते थे, बीच बीच में रोक के चेक कर लेते थे। मॉर्निंग के टाइम पे कभी नहीं चेक करते थे, तो बोला कोई बात नहीं, हमने भी रिस्क ले लिया, तो वही चीज़ है। अब टिकट आपको काटने, काटना था नहीं, आपने भी सोचा कि चलो लेने का मूड था टिकट, लेकिन आपके अपनों का फ़ोन आ गए और आप बात करते करते क्या हो गए, स्टॉपेज तक पहुंच गए, पता चला लो टिकट तो का मांगा ही नहीं। अब आप अपनों को बोल रहे होगे कि देखो तुम्हारे फ़ोन की वजह से आज मेरे ना बीस रुपये की सेविंग हो गई, ट्वेंटी रुपीज़ का तो होगा ही आज किराया। हाँ जी, तो मुझे बताइए सेविंग का एंट्री डाल के दिखाओ, नहीं डलेगी। यानी कि पैसे जाने वाला था, खर्चा होने वाला था, हुआ नहीं, तो हम क्या कहते हैं वो इनकम हो गया हमारा, लेकिन वो डिसीजन मेकिंग के लिए वो सिर्फ फील कराएगा आपको। समझ में आ गया बात? ये एटी जाने वाला था लेकिन एटी नहीं जा रहा है, क्या जा रहा है बताइए, सेवेंटी सेवन, तो हम कह रहे हैं तीन रुपये सेव किया है, ये सिर्फ फीलिंग है। समझ में आ गया बात? थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं हम लोग। ये देखो, ये जो अभी आपका था एक्सपेक्टेड लॉस कितने का था बताओ, पाँच रुपये का। कैसे? एक्सपेक्टेड लॉस फाइव रुपीज़ का, सोचो कैसे। सेवेंटी फाइव हमने पेमेंट का रिकॉर्ड किया कि पेमेंट करना है, लेकिन हम सोच रहे कि एटी जा सकता है, तो एक्सपेक्टेशन था एटी आउटफ्लो की, तो एक्सपेक्टेड लॉस कितने की हो गई, पांच रुपए की। अब ये एक्सपेक्टेशन को बचा सकते हैं एक्शन लेके। This action is forward contract. Bank में जाके सलमान खान बन जाओ, एक कॉन्ट्रैक्ट पे साइन कर लो और छह महीने बाद, सिक्स मंथ बाद आप सेवेंटी सेवन पे डॉलर बाई करो। तो मुझे बताइए, आपने जो एक्सपेक्टेशन थी लॉस हो सकता है फाइव रुपीज का, उसको बचा के थ्री रुपीज के लॉस पे ला दिया। थ्री रुपीज ना, नहीं, टू रुपीज, टू रुपीज का लॉस पे ना। ये देखो सेवेंटी फाइव का पेमेंट, कितना पेमेंट हो रही है बताइए, सेवेंटी सेवन। तो आपकी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लॉस तो आपका टू ही रुपीज का है ना। तो जो आपका एक्सपेक्टेड लॉस था कितने का, फाइव रुपीज का, नो फाइव रुपीज का लॉस था।
ध्यान से, यहाँ कंसंट्रेशन बहुत चाहिए होता है। मुझे पेमेंट कितना करना था, मैंने बुक में कितना दिखाया, ये मत भूलो ना आप लोग। हम तो बुक्स में कह रहे हैं कि किसी को 75 देनी है, लेकिन आपको लग रहा है कि मेरे जेब से 80 जाएगा, क्योंकि आज 75 पे, आज 75 पेमेंट तो हम नहीं कर सकते 75, क्योंकि पेमेंट तो करना है सिक्स, सिक्स मंथ बाद, तो सिक्स मंथ बाद के रेट पे मुझे डॉलर खरीदना पड़ेगा ना। तो मुझे क्या दिख रहा है कि 5 की लॉस है, लेकिन वो लॉस एक्सपेक्ट कर रहे हो, वो कहीं पे एंट्री नहीं जाएगी उसके। समझ में आ गया बात? तो यही मैं बोल रहा हूँ कि ये लॉस मेरा एक्सपेक्टेशन है। देखो एक्सपेक्टेड लॉस है, not to be recorded in the books. ये सिर्फ सोच है, एक फीलिंग है और कुछ नहीं है। और हमने क्या किया बताइए, ये शर्त लगा लिया। शर्त लगा के जो लॉस आपकी 5 रुपीज का होने वाला था, उस लॉस को मैंने कितने पे रिड्यूस कर दिया, 2 रुपीज पे। लॉस 2 रुपीज पे रिड्यूस कर दिया। तो ये देखो, जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से जो एक्चुअल लॉस जो बुक्स में रिकॉर्ड होगी ना, वो सिर्फ 2 रुपये ही है। हम क्या कह रहे हैं, एक्सपेक्टेड लॉस 5 रुपये को रिड्यूस करके मैंने 2 रुपीज पे ला दिया due to the commitment of Salman Khan. Hedging कितने का, 3 रुपये का। यहाँ तक ठीक है। घर पे जाके रिवीजन कर लीजिएगा, यहाँ पे सोचने में बहुत गड़बड़ हो जाता है, मिक्सअप करने लग जाते हैं। ये 3 रुपीज का सेविंग हम एक और तरीके से निकाल सकते थे। 80 जाने वाला था, कमिटमेंट के तहत 77 जाएगा, तो अब 88 नहीं जाएगा, अब 77 जाएगा पॉकेट से, तो 3 रुपीज मैंने सेव कर लिया, that is the hedging. अब ये हेजिंग जो आपने एक्शन लिया वो अब फायदेमंद रहा या ना रहा, एक बार फिर रिव्यू करेंगे। लेकिन अब जो रिव्यू करेंगे 6 मंथ बाद, अभी नहीं, अभी का सारा कहानी खत्म हो गए। अब क्वेश्चन में क्या कहता है आपको कि आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, लॉस गेन बताओ, तो हम कहते 2 रुपीज। कैसे? 75 पेमेंट करना था, सेमेंट पेमेंट कितना हो रही है बताइए, 77, 2 रुपीज का लॉस, यही हुआ ना। लेकिन हम कहते नहीं, फॉरवर्ड इस कमिटमेंट से लॉस गेन बताओ, अगर 6 महीने बाद ये होता है, अगर 6 मंथ बाद इट विल हैपन, कुछ हैपनिंग दे दिया आपको 6 महीने बाद का, वो इनडायरेक्ट हिंट नहीं दे रहा है। मैं आपको देखो क्या पूछता हूं मैं, देखो इस लैंग्वेज को दो तरीके से यूज करना। जब एक्शन ले रहे थे क्लास लेने की, उस टाइम आपके किसी दोस्त ने पूछा, ठीक है, कि एक क्लास आपके लिए कैसा है, तो आप मुझे बताइए अच्छा है तभी तो आप क्लास ज्वाइन कर रहे हो। आपके दोस्त जिस दिन क्लास आपने ज्वाइन कर लिया, नेक्स्ट डे से क्लास था, आपके दोस्त पूछा कि कैसा है क्लास, तो बोलोगे जिस तरीके से मेरे पास इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक सही है, तो सही है तभी तो क्लास ज्वाइन किया ना। और फिर आपके दोस्त आपको कहता है 6 महीने बाद सेम लैंग्वेज, क्लास कैसा है?
अब उस टाइम स्टार्टिंग की लैंग्वेज जो आपकी जो आंसर होगी और छह महीने जो क्लास के एंड के बाद की जो आंसर होगी बदल जाएगा अब आपका। समझ में आ गया बात? स्टार्टिंग में एक्सपेक्टेशन से सोच के लेते हैं और जब आपका टाइम बीत जाएगा सिक्स मंथ, अब आपसे कोई पूछे तो वो एक्सपेक्टेशन से नहीं, अब एक्चुअल से कंपैरिजन करोगे। बच्चे यहाँ पे मिस्टेक कर जाता है। क्वेश्चन में हमेशा पूछता है कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से लॉस गेन बताओ, तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का लॉस गेन तो टू रुपीज का है, क्योंकि सेवेंटी फाइव देना था सेवेंटी सेवन जाएगा, देने वाला पेबल था सेवेंटी फाइव, पेमेंट हो रही सेवेंटी सेवन, टू रुपीज का लॉस। लेकिन क्वेश्चन में क्या कहते हैं, बताओ ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से लॉस गेन बताओ, if after six month it will happen, it, दूसरे कोई रेट देते हैं इट हैपेंस। अब मुझे बताइए अब क्या, क्या हैपेंस? कहते हैं रेट हो जाता है, याद रखना कब की रेट दे रही है आप, सिक्स मंथ बाद रेट कहते हैं आपका रेट हो जाता है सिक्स मंथ बाद एटी वन रुपीज का। क्या कहते हो आप? आप कहते हो कमिटमेंट अच्छा रहा, कितने का लॉस गेन? मैंने क्या पूछा? फॉरवर्ड कमिटमेंट का लॉस बताओ, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का लॉस या गेन बताओ, if exchange rate at six month time happens to be eighty one. अब आपको इनडायरेक्ट हिंट है कि कमिटमेंट किए हो इसीलिए आपका सेवेंटी सेवन जा रहे हैं, इफ कमिटमेंट नहीं किए होते तो आज जेब से एटी वन जा रहे होते। आप क्या बोलोगे? हमारे लिए कमिटमेंट फायदेमंद रहा, फायदेमंद, लेकिन ये बुक्स में रिकॉर्ड नहीं होगी। ये सिर्फ एक सोच है कि अच्छा किया कि हमने शर्त लगा लिया, नहीं लगाया होता तो आज पॉकेट से कितने जा रहे होते, एटी वन, नुकसान हो रहा होता। आप क्या बोलोगे पता है? कमिटमेंट से हमने फोर रुपीज का सेविंग गेन किया है। मैं बोलूंगा दिखा दो एंट्री। भाई हर चीजों का एंट्री थोड़ा ना होता है, एंट्री तो एक ही लॉस का होगा, कौन सी एंट्री? सिर्फ इस दो रुपये का होगा, क्योंकि एक्चुअल पेमेंट ये है, पेएबल ये था, बस एंट्री बुक्स में सिर्फ टू रुपीज का होगा, बाकी जो भी है सब सोच है। एक बार हेज करते हैं स्टार्टिंग में, और हेजिंग हमारे लिए सही रहा नहीं रहा एक बार फिर रिव्यू करते हैं टाइम बीतने के बाद। और उस केस में क्वेश्चन में अगर पूछा जाता है calculate loss of gain due to this forward contract, और क्वेश्चन हो जाता है साइलेंट, तो आपको चेक करना है कि आज के एक्सपेक्टेशन वाले लॉस गेन की बात, मतलब आज जो हम कर रहे थे एक्शन उसके लिए बोल रहे हैं या सिक्स मंथ बाद की सिचुएशन दे रखा है। अगर सिक्स मंथ बाद की अगर रेट दे के आपसे पूछे कि ये फायदेमंद है या नुकसानदायक है, then we have to compare 81 with 77, ना कि 75 विथ 77। यहीं पे जाके आप लोग मिस्टेक करते हो। हम 75 को 77 से तब कंपैरिजन करेंगे जब सिक्स मंथ बाद की कोई सिचुएशन ना दे हमें। अगर क्वेश्चन में बोल दे कि after six month this rate happens, then आपको जो लॉस गेन निकाल के देना है 81 और 77 का डिफरेंस। ऐसा भी तो हो सकता है 81 ना हो, रेट हो गया क्या बताइए 71, आप क्या बोलोगे बताओ?
लॉस हो गया आप, जबकि पेपर पे कोई लॉस नहीं है, एंट्री में कोई लॉस नहीं है, एंट्री में तो वही लॉस है कि 75 देना था, 75 दे रहे 2 रुपीज का, लेकिन अंदर से फीलिंग क्या हो रहा होगा बताइए? बुरा शायद। हाँ, नहीं किया होता तो क्या होता बताइए? अच्छा होता। मान लीजिए एग्जाम में बैठे और सारे आसान आसान क्वेश्चन आ गए, आप बोलोगे काश क्लास नहीं लिया होता, कम से कम पैसे तो बच जाते। बताओ कैसे? क्योंकि आपने एक्शन लिया हेज करने के लिए, पता चला लो एग्जाम में तो सब आसान आसान छोटे छोटे क्वेश्चन नहीं भी पढ़ के जाते तब भी सॉल्व हो जाता, तो क्यों फालतू का हमने एक्शन लिया बताओ? तो आपको क्या लगेगा कि वो नुकसानदायक, लेकिन वो चीज़ कब आपको पता चलेगा? वहां पे जाके। तो इसीलिए अगर क्वेश्चन में आफ्टर 6 मंथ का रेट दे दे तो हमेशा लॉस गेन जो निकालोगे इस फॉरवर्ड रेट को 6 मंथ बाद के स्पॉट रेट से, ठीक है, यानी कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से कितना लॉस गेन होगा उसका दो तरीका आ गया, या तो आज के स्पॉट रेट से फॉरवर्ड को कंपेयर करके 2 रुपीज का लॉस गेन निकालेंगे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की वजह से, या फिर 6 मंथ बाद के जो स्पॉट रेट होगा उससे कंपेयर करेंगे। तो लैंग्वेज को देखना है, उसके बेसिस पे आपको एनालाइज करना है, ठीक है। मैं बार-बार आपको क्वेश्चन को रीड करके एनालाइज करा दूंगा। ये जितना भी चीज़ था सारा कुछ वही लिखा हुआ मैंने कि हेजिंग मेरा कितने का हुआ, हमने एग्जाम्पल में देखा था हमारा हेजिंग कितने का था बताओ, 3 रुपीज़ का, और हमने, अ, एक लास्ट में लिया कि 81 हो जाएगा तो आपने बोला 4 रुपीज़ का हमारे को गेन हुआ, कहाँ गए गेन, ये रहा गेन। और जब मैंने 71 लिया तो आपने क्या बोला, 6 रुपीज़ का मेरा क्या है बताइए, लॉस है। एग्जैक्टली यही चीज है। Note, if question provides actual exchange rate prevailing on due date of forward contract, यानी कि 6 मंथ बाद की अगर एक्सचेंज रेट दे दिया जाए, then compare forward rate जो 77 with spot rate of due date to calculate the loss of gain. मैंने इसको हाईलाइट भी कर रखा है, इसको ध्यान रखिएगा। यहीं पे आप लोग मिस्टेक करते हो, कहते हो सर ये, ये रिकॉर्ड करने वाले लॉस गेन नहीं है, ये कौन सी वाले लॉस गेन है आपका, सोच वाले, फीलिंग दिलाएगा कि आपने सही किया है गलत किया। क्योंकि जब आपको कभी भी 6 मंथ बाद की अगर स्पॉट रेट दे रहा है तो 6 मंथ बाद के स्पॉट रेट यूज करने के लिए दिया है। If possible use all information given in question, question के सारे इंफॉर्मेशन यूज करना है। तो मुझे बताइए, मैं आपसे पूछता हूं क्लास कैसा रहा, और फिर उसके बाद कंडीशन लगा देता हूं क्वेश्चन बहुत आसान था। इसका मतलब क्वेश्चन आप, आपको किसके साथ कंपेयर करके आपको बताना है क्लास कैसा रहा, क्लास लेना फायदेमंद रहा या नहीं रहा, मैंने आपसे पूछा। क्वेश्चन बहुत आसान था, नहीं भी पढ़ के हो जाता, आप बोलोगे कि वेस्ट हो गया पैसे। क्वेश्चन पेपर बहुत डिफिकल्ट था और आपको मजा आया, क्वेश्चन सारा लिख लिए, आप बोलोगे हाँ जो पैसे दिया वो यूटिलाइज हो गए। इसका मतलब अगर मैं आपको ये बोलूँ 6 मंथ बाद का इन्फॉर्मेशन दे दूं तो आपको जो, जो भी चीज़ डिसीजन देना है वो उसको कंपैरिजन करके, और अगर नहीं दिया मैंने एग्जाम का सिचुएशन तो, तो जो स्टार्टिंग में डिसीजन लिया उसके लिए पूछ रहा हूं मैं, ठीक है यहाँ तक।
Shortcut technique to find out loss oblique gain, वो क्या है कि जब कभी कभी क्वेश्चन क्वेश्चन पढ़ रहे होते हैं ना हम लोग, जब क्वेश्चन रीड कर रहे होते हैं तो फटाक से डिसाइड करना होता है कि कौन सी कंडीशन में फायदा होगा, कौन सी कंडीशन में नुकसान होगा। अच्छा मुझे चलो एक चीज़ मुझे बताना, पैसे बाहर से आ रहे हैं, कौन सी पैसे आ रहे होंगे? हमेशा फॉरेन करेंसी, होम करेंसी हो ही नहीं सकता हो। समझ में आ रही बात? कौन सी करेंसी आते है हमारे पास? फॉरेन करेंसी। क्या वो रख सकते हो? नहीं। क्या करोगे? बैंक में जाओगे और उस फॉरेन करेंसी को क्या करोगे बताइए? बेचोगे। आप मुझे बताइए, जो चीज़ हम बेच रहे हैं वो फ़ायदा हो जाए तब नुकसान, या सस्ता हो जाए मतलब महंगा हो जाए तब नुकसान, या सस्ता हो जाए तब नुकसान? सस्ता हो जाए तब नुकसान, क्योंकि जो सामान बेच रहे हैं, हमारे पास ये सामान आया, इसको बेचने जा रहे हैं, ये सस्ता बेचूंगा तब नुकसान ना। इसका मतलब रिसीवेबल करेंसी सस्ता हो जाए तो नुकसान, जो रिसीव हो रहा है वो सस्ता डेप्रिसिएट कर जाए तो नुकसान। डॉलर रिसीव कर रहा हूँ, ये बेच रहा हूँ, ये सस्ता हो गया तो कम आएगा ना जेब में, ये देखो ना जेब में क्या आएगा बताओ, लो। कब लो आएगा बताइए? जब ये डेप्रिसिएट होगा, क्योंकि जब ये डेप्रिसिएट होता है तो हमारे क्वांटिटी कम आता है जेब में। कोई सस्ता बेचते हैं तो सस्ता सामान बेचने का मतलब है जेब में पैसे कमाना, तो ये है ना पैसे आपके लिए, क्या बताओ रुपी नुकसान हुए। तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ रिसीवेबल के केस में करेंसी डेप्रिसिएट होना नुकसान, लॉस है ना? क्या इमीडिएटली हमें पकड़ में आ जाएगा क्वेश्चन के अंदर? Receivable discount, receivable discount, receivable कम डिस्काउंट, क्या मैं बोल लॉस हो गया? यानी कि रिसीवेबल लो हो जाए तो क्या बोलेंगे बताइए? लॉस। यानी कि रिसीवेबल डिस्काउंट हो तो जाके हेज करना चाहिए। और आप मुझे बताइए पेएबल को कब हेज करना चाहिए? पेएबल जो चीज पेमेंट कर रहे हो आपको खरीदने पड़ेंगे, और देखो पेमेंट करोगे रुपीज, ये ज्यादा हो जाए तो क्या होगा बताइए? नुकसान, मतलब ये क्या होगा? अप्रिसिएट। बस दो लाइन याद रख लो। रिसीवेबल, रिसीवेबल डिप्रिसिएट होगा तो नुकसान, पेएबल अप्रिसिएट हो जाएगा तो नुकसान। लेकिन अप्रिसिएशन क्या होना चाहिए? फॉरेन करेंसी, वो होम करेंसी नहीं। इसलिए हमेशा जब भी सोचना हो ना तो जो करेंसी पेमेंट करना और रिसीव करना हो उसी को महंगा सस्ता करो, कभी नुकसान नहीं होगा, मतलब कभी सोचने में मिस्टेक नहीं होगा। ये रिसीव होना है, इसी को महंगा सस्ता करो। क्लियर यहाँ तक? सब्जी खरीदने जाते हो, सब्जी को महंगा सस्ता करो, ना कि रुपी को। डॉलर खरीदना बेचना है, डॉलर को महंगा सस्ता करो, रुपी को नहीं। अगर आप यूरो महंगा सस्ता हो रहा है, मतलब यूरो लेना देना है, यूरो को अप्रिसिएट डेप्रिसिएट करो, नॉट अदर करेंसी। क्लियर यहाँ तक? चलिए क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। ये सेकंड की, ये जो थर्ड के सीरीज है ना, ये बेसिक कॉन्सेप्ट से लिंक है। जब भी पढ़ा है आपने हेजिंग से रिलेटेड, फॉरवर्ड हेजिंग, ये देख रहे हो क्या लिखा है हमने, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हेज। ये थोड़ा सा नंबर ऑफ क्वेश्चन भी इसमें ज़्यादा है। अगर आज हमने इसको ख़त्म कर दिया तो हम बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाएंगे हमारे लिए, लेकिन वो आज हो नहीं सकता, मुझे पता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं और इसके अंदर हर एक क्वेश्चन में यूनिकनेस आएगा आपको, ठीक है। बाकी के जब जैसे इसके आगे निकलोगे ना तो एक रटा रटा फ्लो बन जाता है। मनी मार्केट हेज में तीन स्टेप है, हर में वही तीन स्टेप होगा, ठीक है। आगे पढ़ोगे नॉस्ट्रो वास्ट्रो, ठीक है, उसमें एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन यही होगा। ये जो थर्ड के सीरीज है ना, एक फॉरेन एक्सचेंज के कॉम्प्लिकेटेड सीरीज है ये, क्योंकि इसके अंदर यूनिकनेस, हर क्वेश्चन में कुछ यूनिक पॉइंट नजर आएगा आपको। समझ में आ गया? तो इसीलिए इस सीरीज को रिवीजन थोड़ा ढंग से करिएगा आप लोग, घर पे जाके क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। इसमें टेस्ट और नॉलेज में भी कुछ क्वेश्चन मिलेंगे, उसको एक दो क्वेश्चन को छोड़ के बाकी सब ट्राई कर सकते हो। तो पहले शुरुआत करते हैं। अच्छा, इसमें कुछ एक्सपेक्टेड रेट आ रहा है, ओके चलो एक और भी कॉन्सेप्ट बताता हूँ इसमें। आप मुझे बताइए, मुझे लगता है कि आपका SFM या AFM में 80 मार्क्स आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपके जो हरकत है, जो आपकी परफॉर्मेंस है, उसके मुताबिक लग रही कि चलो 20% चांस है। बोले सर आप अंडर एस्टिमेट कर दिए, चलो ठीक है, आप अच्छे हो, अभी तक तो ठीक चल रहे हो, तो अभी तक के मुताबिक मैंने सोच दिया कि चलो आपको कितने परसेंट पॉसिबिलिटी है, 40%। मैं कहता हूं कि देखो कम भी हो सकता है, आपका 70 मार्क्स भी आ सकते हैं, इसकी पॉसिबिलिटी 20% है, ठीक है। और मुझे लगता है आपके मार्क्स 60 मार्क्स हो सकते हैं, चलो इसकी भी पॉसिबिलिटी कितना बच गया, जितना डाल दो ना, कम मार्क्स की पॉसिबिलिटी बढ़ाना चाहिए ना, या तो फिर और घटना चाहिए तब होगा, है ना। हम्म, ये भी कर सकते हैं। अरे कोई बात नहीं, क्यों ज़्यादा दिल पे ले रहे हैं हम लोग, है ना। चलो 30% ले लिया, 50% ले लिया, अब कितना बच गया, चलो 20%, यानी कि मोटा मोटा आपके इसके आसपास ज़्यादा होना चाहिए, यही है ना। अब आपको अगर डिसीजन लेना हो, डिसीजन कैसे लोगे बताओ? तीन तीन मार्क्स है। मैं आपको पूछूं कि मतलब बताओ क्या एक मार्क्स एक्सपेक्ट करते हो, तो तीनों मार्क्स नहीं बता सकते। समझ में आ गया बात? आपको जब भी बताना हो प्रोबेबिलिटी लेके एक चीज बस माइंड में सेट कर लो, अगर कहीं पे दो तीन पॉसिबिलिटी दे दिया जाए विथ प्रोबेबिलिटी, तो हम डिसीजन जब भी लेंगे, कहीं पे भी लेंगे, एवरेज से। और एवरेज लेते time this probability is used as weight. तो वेटेड एवरेज निकालेंगे, कैसे निकालेंगे बताओ? 80 का 30% लेंगे, 70 का 50% लेंगे और 60 का 20% लेंगे। अब ये जो प्रोबेबिलिटी बेस्ड एवरेज है ना, इसको भी फील कर सकते हो आप। अभी फीलिंग तो नहीं आ रहा होगा।
मेरे को तो कभी इसको एवरेज करने से फील नहीं आता है। एवरेज कितना आ रहा है बताइए आप मुझे बताना, 71 मार्क्स क्या कहना चाह रहा है? क्यों आएगा तो 80 ही आएगा, या 60 भी आ सकता है, 50 भी आ सकता है, 40 भी आ सकता है। तो क्या करूं मैं 71 को अचार डालूं क्या? याद रखना इस एवरेज, एवरेज कभी फीलिंग नहीं दे, फील नहीं करा सकता है। एवरेज वैल्यू कभी फील नहीं करा सकता आपको, लेकिन एवरेज को फील करना है तो वो ऐसे एग्जाम्पल फ्रेम करने पड़ेंगे, तब जाके एवरेज फील कर सकते हो। जैसे मान लीजिए, चलो इससे फीलिंग आए ना आए, बट मैं उधर जा नहीं सकता ना ज़्यादा, फिर लग जाता है 15 मिनट उसी में लग जाएगा। ठीक है, इतना तो क्लियर है कि अगर प्रोबेबिलिटी आएगा तो हम डिसीजन कैसे लेते हैं बताइए, एवरेज से। कभी प्रोबेबिलिटी को फील करना हो ना तो प्रोबेबिलिटी जो होते हैं ना निकलता कैसे पहले वो सोचना, तब जाके अपने आप समझ में आएगा। समझ में आ गया? चलो इस एग्जाम्पल को छोड़ो, हम अपने डॉलर में अब बना लेते हैं। मैं कह रहा हूँ, अरे रहने दो, क्यों जा रहे हैं इधर उधर, ये इतना तो क्लियर है, इतना तो क्लियर है। क्या करना है बताओ? प्रोबेबिलिटी को वेट यूज करके एवरेज निकाल के डिसीजन लेते हैं, वेरी सिंपल, उससे ज्यादा कुछ हमें नहीं पता, हो गया, मुझे नहीं आता उससे ज्यादा कुछ। ठीक है, चलिए क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। क्या कह रहे हैं देखिए, in March 2018 the multinational industry make the following assessment of dollar rates per British pound to prevail on the first September. हम मार्च में हैं अभी, और सितंबर के लिए क्या कर रहे हैं, फॉरकास्ट कर रहे हैं, और उनको लगता है कि ये रेट हो सकता है जिसकी पॉसिबिलिटी इतना है। अब वो लोग ये कहाँ से आया, कहीं से, हमें क्या करना है, है ना। जैसे आप लोग कभी-कभी क्या होता है कि आप मार्केट में, क्योंकि मैं चलो एक बार फील करा ही देता हूँ, मुझे लग रहा है कि एवरेज तो इतना सारे आएंगे, एक बार तो एटलीस्ट फील करा ही दूं मैं आपको कि जब भी कभी एवरेज को फील करना हो ना तो पहले प्रोबेबिलिटी को समझना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे मान लीजिए आप मार्केट में कोई ट्रेड लेते हो, ठीक है, कोई ट्रेड ले रहे हो आप, आप कहते हो मेरा विनिंग रेशियो ना 60% है, मेरा विनिंग रेशियो 70% है। होता क्या है, मार्केट में कोई ट्रेड लेता है, मान लीजिए आपने यहाँ पे एंट्री लिया, इस पॉइंट पे मार्केट ऐसे चल रहे थे, नहीं चल नहीं रहे थे, कोई एक प्राइस है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा लगा कि नहीं प्रोबेबिलिटी को फील करा ही देना चाहिए, क्योंकि इसको बहुत हम आगे यूज़ करते हैं, है ना। तो प्रोबेबिलिटी को फील करने के लिए पहले प्रोबेबिलिटी आता कैसे वो पहले जानना पड़ेगा। मान लीजिए आपने यहाँ पे एंट्री लिया, कोई ट्रेड लिया आपने बाई साइड में, तो आपको क्या लग रहा होगा मार्केट ऊपर जाएगा, स्टॉक मार्केट, इतना तो पता ही होगा ना। अब इतना तो मैं अज्यूम कर सकता हूँ आता होगा। आप सोचते हो कि ऊपर जाएगा, लेकिन नहीं भी जा सकता है, हाँ या ना, नीचे भी जा सकता है।
ठीक है, लेकिन आपको लगता है नीचे जाने से ज़्यादा पॉसिबिलिटी ऊपर का है। कैसे निकाला होगा आपने? यानी कि एग्जैक्टली जिस कंडीशन में आप बाई कर रहे हो उस कंडीशन को पहले भी आपने बहुत बार चेक करा होगा, और आपने क्या देखा पीछे से कि 10 बार में 6 बार ऊपर जाता है ऐसे कंडीशन में, ऐसे सिचुएशन में, और 4 बार क्या होता है बताइए, नीचे जाता है। इसका मतलब 60% चांस है कि ऊपर जाएगा, 40% चांस कहाँ है बताइए, नीचे जाएगा। या ऐसा हो सकता है कि आपने खुद बहुत बार ऐसा ट्रेड लिया होगा, 10 बार ट्रेड लिया होगा ऐसा ही सेम सिचुएशन में। बोलोगे सेम सिचुएशन कैसे होता है? अब जो कैंडल देखते हैं उसको पता चल जाता है कि मान लीजिए कुछ ऐसे कैंडल बन रही थी, मार्केट नीचे आ रही, नीचे आ रही, नीचे आ रही, नीचे आ रही, नीचे आ रही है, ठीक है, और आज जो है ना मार्केट एक ग्रीन कैंडल के साथ क्लोजिंग दिया है, ठीक है। ऐसे बार ऐसे में आप यहाँ बाई करते हो, ठीक है, और आपने ऐसा ट्रेड पास्ट में 10 बार लिया हुआ है, आपने क्या देखा, 6 बार आपने प्रॉफिट बुक किया, यानी कि उसके अगले दिन फिर मार्केट क्या होता है बताइए, ऊपर ही जाता है, ये आपने देखा। लेकिन ज्यादातर टाइम क्या हुआ बताइए, ऊपर गया, और कुछ बार क्या हुआ बताइए, नीचे गया। चलो मैं 70% कर देता हूँ, इस तरीके के केस में 70% आपका टाइम ऊपर जाएगा, आप जाके चेक कर लेना, क्योंकि मेरा चेक किया हुआ इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपको, ठीक है। तो 30% चांस मुझे क्या दिख रहा है बताइए, नीचे जाने का, कि यानी कि इस तरीके के कंडीशन जब भी बना है मैंने क्या देखा है, इसके अगला दिन जो होता है 10 में से 7 डेज मार्केट क्या होता है बताइए, ऊपर जा रहा है, है ना, और 3 डेज फिर अगले बार अगले दिन फिर क्या हो जाता है बताइए, नीचे जाता है। तो आज जो मैं ट्रेड ले रहा हूं, इस ट्रेड में मुझे फायदा होगा या नुकसान होगा ये बताओ। 70% चांस है कि फायदा होगा। कैसे पता आपको? क्योंकि हमने पास्ट में ये ट्रेड 10 बार लिया हुआ है, हमने पास्ट में इस ट्रेड को 10 टाइम्स लिया हुआ है, एग्जैक्टली यहाँ पे मैंने बाई किया है। मेरे पास्ट में क्या हो रखा है, 7 डेज मैंने प्रॉफिट बुक किया और 3 डेज मैंने क्या किया है बताइए, लॉस बुक किया है। तो यहाँ क्या होने वाला है भाई, अब तो ये पॉसिबिलिटी हो गई ना, आज मैं ट्रेड ले रहा हूं तो पास्ट हिस्ट्री को देखे तो 70% चांस है कि ऊपर जाएगा और 30% चांस क्या है बताइए, नीचे जाएगा। यही हुआ ना। तो मैं क्या बोलूं, अब मुझे डिसीजन लेना होगा तो मैं क्या बोलूंगा देखिए, अच्छा मैं जब यहाँ पे कोई बाई करता हूँ, मान लीजिए 100 रुपये का प्राइस है, और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं 2% का टारगेट रखता हूँ, मतलब 102 पे मैं क्या करूँगा बताइए, बेच के प्रॉफिट बुक कर लूंगा और 1% का मैं स्टॉप लॉस रखता हूँ। इसका मतलब जैसे 99 पे जाएगा तो मैं क्या करूँगा बताइए, अगले दिन लॉस बुक करके, यानी कि यहाँ पे सेल करके लॉस बुक कर लूंगा।
समझ में आ गया? अब मैं क्या करता हूँ, ऐसा ट्रेड में दस बार लेता हूँ फिर से, तो मुझे बताइए सेवन डेज मेरे लिए क्या होगा बताइए, दो रुपये का प्रॉफिट है ना, और मुझे लॉस होगा एक रुपये का कितने दिन बताइए, तीन। कट कटा के देखिए आपको फायदा होता है नुकसान होता है, यहाँ से आ रहा है क्या? इसका मतलब जब भी मुझे कभी ट्रेड लेना होगा यहाँ पे इस तरीके के, अच्छा कुछ लोग कुछ कॉपी कर रहे थे, ये देखो इस तरीके के जगहों पे मुझे ट्रेड लेना है, तो जब मैं एंट्री ले रहा हूँ तो मैं कमाऊँगा या गवाऊँगा ये अनसर्टन है, लेकिन मैं जब डिसीजन लूँगा तो मैं क्या बोलूँगा पता है, मेरा एक्सपेक्टेड वैल्यू की अगर बात करूँ कि मैं अगर कमाऊँगा तो दो रुपये, गवाऊँगा तो एक रुपये, गवाने की पॉसिबिलिटी कितना है बताइए, थर्टी परसेंट। तो एक रुपये का लॉस करने का पॉसिबिलिटी है थर्टी परसेंट और दो रुपये कमाने का पॉसिबिलिटी कितना है बताइए, सेवेंटी परसेंट। तो मैं क्या बोलूंगा, इस ट्रेड से नेट में कट कटा के मुझे पॉजिटिव ही दिख रहा है तो मुझे ट्रेड ले लेना चाहिए। ये डिसीजन मेकिंग का कॉन्सेप्ट होता है। इसका मतलब जब भी कभी आप सेवेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट बोल रहे हो, ये कहां से आता है? हमेशा आपके पास्ट एक्सपीरियंस से आता है बस। तो मुझे बताइए, मैं डिसीजन लूं कि इस ट्रेड में मेरे साथ क्या होने वाला, तो मैं कैसे बोलूंगा फिर? मैं यही तो बोलूंगा, टू रुपीज कमाने की पॉसिबिलिटी सेवेंटी परसेंट, वन रुपीज गंवाने की पॉसिबिलिटी थर्टी परसेंट। तो मेरे को मुझे बताइए, कट कटा के मुझे ज्यादा मिल रहा है या कम मिल रहा है? ये सब कैपिटल बजटिंग में करना पड़ेगा आपको अभी। ये सारा कैपिटल बजटिंग में कॉन्सेप्ट है, ये सारे कैलकुलेशन करके दिखाना है आपको कि इतना कमाने की पॉसिबिलिटी, इतना गंवाने की पॉसिबिलिटी, इतना नेट में कट कटा के क्या मिल रहा है बताइए। बोल ही नहीं रहे आप लोग। वन रुपीज टेन पैसे, तो वन रुपीज टेन पैसे अगर मुझे दिख रहा है कि प्रॉफिट ही है इस ट्रेड से, एक्सपेक्टेड में मेरे को प्रॉफिट दिख रहा है, तो मैं क्या कहता हूँ बताइए, ले लेना चाहिए ट्रेड। बस ऐसे ही ट्रेड होता है प्रोबेबिलिटी बेस्ड। तो थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी को फील करने की हमने कोशिश किया था। समझ में आ गया बात? चलो वापस आते हैं। अब यहाँ पे प्रोबेबिलिटी दे रखा है, अब हमें कहता है डिसीजन ले लो। अब यहाँ पे कोई प्रॉफिट और लॉस की बात नहीं है, एक्सपेक्टेड मार्क्स की बात है। तो ठीक है, एवरेज कर लेंगे, हम बोलेंगे हम एक्सपेक्ट करें कि 71 मार्क्स आने वाला है, तो डिसीजन ले लो आप अपना। समझ आ गई बात? अब यहाँ के क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि देखो इतने सारे रेट है जो हो सकता है, इनकी प्रोबेबिलिटी गिवन है, है ना? क्या ये होगा या ये होगा या ये होगा, कौन होगा बताओ? कोई नहीं जानता है, कोई नहीं जानता क्या होगा, लेकिन हमें डिसीजन लेना है। हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे इनका एवरेज होगा, ये हम मान लेते हैं। ठीक है, निकालो एवरेज, निकालो एवरेज।
कैलकुलेटर यूज करने आता है? 1.6 multiply by something equal to करना, 1.7 multiply by something equal to करना, 1.8 मल्टीप्लाई बाय 0.25 इक्वल टू करना, 1.9 मल्टीप्लाई बाय 0.20 इक्वल टू करना, 0.2 मल्टीप्लाई बाय 0.2 इक्वल टू करना, और लास्ट में जाके आप प्रेस कर देना जीटी। और बिना जीटी के कैलकुलेटर लेके हमारे क्लास में बैठते नहीं कोई, सिंपल सी बात है। जीटी करोगे कितना आ रहा है? 1.81, यानी कि ये रेट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि हो सकता है, होने को कुछ भी हो सकता है, लेकिन जब हम एक्सपेक्ट करेंगे तो हम बोलेंगे ये हो सकता है। समझ में आ गई बात कुछ? ओके, अब आप मुझे बताइए, कहते क्या है एक्सपेक्टेड रेट? निकल तो गया, पहला पार्ट खत्म भी हो गया। बताओ ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो बोनस नहीं है, है ना? अब दूसरा देखिए, if as of March 2018, मार्च क्या था बताइए स्टार्टिंग, यहाँ पे हमारे को क्या, सर एक सेकंड, यहाँ पे मैं क्या देख रहा है, the 6 month forward rate is something. अच्छा, बैंक में अगर जाऊँ मैं कमिटमेंट करने तो मुझे क्या रेट मिलने वाला है बताइए? 1.80। Should the firm sell forward its pound receivable? Oh, pound receivable यानी कि फर्म को पाउंड आना है, सही बोल रहा हूं मैं? ये देखिए, ये जो फॉर्म है ना, इसको कहीं से पाउंड आने वाला है, तो ये पाउंड जो फॉर्म होगा ना, जिसके पास पाउंड आएगा ना, वो पाउंड रख नहीं सकता, क्योंकि रखने वाला होगा ना तो कोई रिस्क ही नहीं होगा उनके लिए। वो कहाँ जाएगा बताओ? बैंक में जाएंगे, पाउंड देंगे। और याद रखना, देखना ये रेट किसका है, देखो आप चेक करो, ये रेट जो आपने निकाला है ना अभी, पाउंड वन का डॉलर 1.81 है। देखो स्ट्रेंथ वाइज भी सही है और वैसे भी ये डॉलर पर पाउंड के टर्म में थियोरेटिकल कोड दे रखा है। अच्छा, तो अब मुझे बताइए यहाँ पे, यहाँ से क्या लेके आएंगे बताओ? डॉलर ये लेके आएंगे ना। देखो हमने एक्सपेक्ट किया कि ये आएगा, एक्सपेक्ट किया, ध्यान से रखना 8.81 ये एक्सपेक्टेशन है, लेकिन बैंक वाले क्या कर रहा है बताइए, 1.81 डॉलर मुझे फॉरवर्ड दे रहा है। मैं आपको बता दूं, एग्जाम में हमेशा इस तरीके से डायग्राम बना लेना, जीरो ही लिखना चाहा था। हाँ जी, याद रखना एग्जाम में ये डायग्राम जरूर बना लेना, जब डिसीजन लेना हो एटलीस्ट सोचने में मिस्टेक नहीं आएगा। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है बताइए, क्या आप should the firm sell forward, क्या आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट यानी कि बैंक में जाके सलमान खान बनोगे? आप ध्यान से देखना, अगर मैं सलमान खान बन गया तो मेरे जेब में आएगा 1.8180। समझ में आ गई बात? और अगर सलमान खान नहीं बना तो जेब में कितना आएगा? 1.81। तो एक्सपेक्टेशन है कि ज़्यादा आने वाला है, तो क्यों मैं हेज करूं बताओ? जब आपको एक्सपेक्टेशन में ही लॉस है, मतलब बेनिफिट है, जबकि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने से तो लॉस ही है, तो फिर क्यों करें हम? क्या करना चाहिए?
हाँ जी, पीछे से बताइए, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि एक्सपेक्टेड इनफ्लो या receipt is higher than forward receipt. तो जब फॉरवर्ड से ज्यादा आने वाला है तो जो ज्यादा आएगा वो काम करेंगे ना, तो ये काम हमारे को ज्यादा फायदेमंद है। तो बस यही बोलेंगे, do not sell pound under forward contract. समझ में आ गया? आइए क्वेश्चन नंबर थ्री के बी पे चलिए रीड करते फटाफट। Digital exposure exporters are holding an export bill. क्या एक्सपोर्टर है ये? Okay, it United State dollar five lakh due after sixty days. क्या मतलब हुआ? एक्सपोर्टर के पास इतने पैसे आने वाला है। याद रखना ये एक्सपोर्टर यूएसए तो नहीं होगा, वेरी सिंपल, कुछ भी लिख के दो, ये एक्सपोर्टर जो होगा ना यूएसए से नहीं होगा, क्योंकि डॉलर अगर यूएसए वाले डॉलर रिसीव करेगा, होम करेंसी में कभी इनवॉइस हो नहीं सकता है। समझ में आ गया बात? तो चलो एक काम करते हैं, ये जो एक्सपोर्टर है इसके पास पैसे आएगा कितना बताइए? एग्जाम में याद रखना, जब भी क्वेश्चन आप रीड कर रहे हो, खास करके फॉरेक्स डेरिवेटिव पोर्टफोलियो वगैरह का, तो पहले क्वेश्चन को पढ़ते हुए आप क्या करना, देखना नोट्स में मैंने ऐसे ही कुछ लिखा होगा। ये देखिए, जब भी हम अगर जाएँगे क्वेश्चन पे तो ये देखो, नहीं है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे जैसे इस तरीके से ना जो भी कुछ आपको समझ, ये कौन सी वाले क्वेश्चन है? अच्छा पहला था ये, ठीक है। अभी देखिए अमाउंट रिसीवेबल कितना बनता है, जो भी कुछ आपको समझ आता है ना पहले आप लिख लो अपने हिसाब से, और बाद में क्या करना, आप सॉल्यूशन शुरू करना, वो देखे पॉइंट हमेशा मेंशन करना, जब भी क्वेश्चन सॉल्यूशन देते हो पॉइंट वाइज दीजिएगा। कभी-कभी क्या होता है, हम लोग चेन में कैलकुलेशन कर रहे होते, कहते कि सारा आंसर आ तो गए छोड़ दिया, नहीं, हर एक पॉइंट को मेंशन करके उसके आंसर तक पहुंचा के हाईलाइट करके देना है आपको। समझ में आ गया बात? आप लोग एग्जाम में कैसे हाईलाइट करते हो? अंडरलाइन करके कर सकते हो? वैसे मेरे आदत था बोल्ड करने की, कर देता था मैं, डबल रिपीट कर देता था। मेरे को एक नॉर्मल सी आदत हो गई थी बचपन की, जब भी मैं कभी लिख रहा हूँ, मान लीजिए कोई हेडिंग भी लिख रहा हूँ, जैसे ये लिख रहा हूँ ना, जैसे यहाँ बोल्ड दिख रहा है ना, मेरे पे, पे रजिस्टर पे बोल्ड दिखता है आपको, बोल कैसे कैसे दिखेगा, ये देखो बोल्ड दिखेगा। मान लीजिए मैं लिख रहा हूँ, ऐसे यही है, थ्री पॉइंट टू टू परसेंट लिख दिया मैंने, और फिर इस पर क्या करूँगा बताइए, थ्री पॉइंट टू टू परसेंट फिर कर दूंगा, ये बोल्ड हो जाता था। मेरा आदत था ऐसे हेडिंग को बोल्ड करने की, और लास्ट की जो रिजल्ट है ना इसको बोल्ड करने की, इसको रिपीट कर देता था मैं डबल, फिर से उस पर दोबारा लिख देता था। और हैंड राइटिंग ऐसा होता था कि उस पर डबल लिखने पे एग्जैक्टली सही सभी लिखा ना मैंने, देखो आप, तो बोल्ड हो गई ना। हाँ, कुछ लोग की हैंड राइटिंग थोड़ा ठीक नहीं होता है तो बोल्ड में थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा, तो आप मत किया करो। हाँ, अंडरलाइन भी कर रहे हो वो भी ठीक है, कोई इशू नहीं है। हमारे टाइम पे तो पेंसिल यूज ही नहीं होता, अलाउड ही नहीं था। अभी अलाउड है कि नहीं है? नहीं, पेंसिल, पेंसिल, हाँ, किसी भी चीज़ के लिए पेंसिल अलाउड। हमारे टाइम पे तो पेंसिल लेके जा ही नहीं सकते, ठीक है, पेंसिल अलाउड ही नहीं था।
हाँ जी, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। शायद उनको ये लगता था कि चीटिंग कर लेंगे ये लोग। स्पेशली इंस्ट्रक्शन होता था जो वो आते थे ना वो एडमिट कार्ड पे जो वो इंस्ट्रक्शन पूरे लंबा सा एक पेज का, उसमें क्लियरली लिखा होता था कि पेंसिल अलाउड ही नहीं, लेके जा ही नहीं सकते, फिर भी हम लेके जाते थे, ठीक है, लिखेंगे नहीं कहीं पे। ये देखिए, तो इसका मतलब इतना रिसीवेबल हो गया, ये रहा रिसीवेबल कितना बताइए, 5 लाख। अब आगे क्या करें, they are worried about the falling USD value. हाँ जी, वो तो होगा ही परेशान, क्यों बताओ, अभी तो मैंने बताया था कि जो करेंसी आए वो अगर सस्ता हो जाए तो हमारे को परेशानी। तो they were worried about falling the USD value which is currently at 75.60। अच्छा, आज इतने का चल रहा है, याद रखना स्पॉट रेट कितने का है आपका, dollar one equal to seventy five point six zero. ये सब लिखते चलना आप लोग जब भी आप रीड करते हो क्वेश्चन तब की बात है। The concerned export consignment has been priced on an exchange rate of 75.50 per dollar. ये बड़ी मुसीबत की बात है भाई, आप जब हमारा स्पॉट रेट ये चल रहा है तो ये कंसाइनमेंट इतने रेट से कैसे प्राइस्ड हो गया? इसका मतलब जो हमारा एक्सपोर्ट हुआ था उसकी वैल्यू इस रेट से डिसाइड हुई है, कंसाइनमेंट की वैल्यू। तो आप मुझे बताइए, जब मैंने एक्सपोर्ट किया था तो स्पॉट रेट पे ही तो वैल्यूएशन होगी ना, तो फिर ये रेट कौन सी आ गई? कस्टम वाले रेट है, क्योंकि हमारे कंसाइनमेंट जब एक्सपोर्टर ने सामान बेचा था तो उस टाइम हमारे एक्सपोर्ट की वैल्यूएशन हुई थी। समझ में आ गया बात? तो कस्टम वाले ने हमने कितने का सामान बेचा है उसने वैल्यूएशन किया था और कस्टम वाले अपने रेट पे करता है। तो कंसाइनमेंट रेट को जो आपको इस रेट पे वैल्यूएशन किया है, मतलब ये किसका रेट है? कस्टम डिपार्टमेंट का। ओके, यानी कि दोनों स्पॉट रेट है, याद रखना। ये कंसाइनमेंट रेट जो है ये भी कौन सी रेट है? कंसाइनमेंट रेट, ये भी स्पॉट रेट है, लेकिन ये आपका कस्टम वाले का होगा। देखो मैंने यहाँ पे लिख के भी दिया होगा आपको, देखिए spot rate quoted by bank, spot rate quoted by custom department, ये वाले। ठीक है, आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन को। अब क्या कह रहा है, the firm's banker have quoted a 60 days forward rate 75.20। उसकी जो बैंक है 60 डेज का फॉरवर्ड रेट कोट किया है, कितना बताइएगा, dollar one equal to rupee 75.20। कहते rate of discount quoted by bank assuming 365 days in a year, यानी कि आपको जब एनुअल रेट निकालना है ना तो 365 डेज के बेसिस पे आप कैलकुलेट करोगे। ठीक है यहाँ तक। तो मुझे बताइए प्रीमियम डिस्काउंट किसका निकालो, और बैंक ने जो कोट किया है मतलब कस्टम वाले रेट मत यूज करना प्रीमियम डिस्काउंट पे। तो आप मुझे बताइए जो डॉलर हमारा 75.6 पे है वो 75.20 पे जाता है, डिस्काउंट पे या प्रीमियम पे? डिस्काउंट पे। कौन सी करेंसी? डॉलर। तो बेस करेंसी का प्रीमियम डिस्काउंट निकालना है तो क्या करते हैं, फॉरवर्ड माइनस स्पॉट।
Divide by spot multiply by hundred. ठीक है यहाँ तक जो भी होगा आप कर लीजिए, ये माइनस ये divided by 75.6 multiply by 100, लेकिन वो होगा कितने दिन का, 60 डेज का, तो डिवाइडेड बाय करना 60 मल्टीप्लाई बाय कितना करेंगे 365, क्योंकि 365 डेज यूज करने को बोला है, तो डिवाइडेड बाय 60 करके आप निकाल लेना, आपका आ जाएगा। मैं नहीं कर रहा हूँ, मेरे को थोड़ा सा स्पीड बढ़ाने पड़ेंगे, आप करते रहिएगा, बहुत आसान है, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है। हाँ, मंथ के केस में करोगे मार्क्स नहीं देगा, नहीं देगा, बिल्कुल नहीं देगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि जहाँ पे क्वेश्चन स्पेसिफाइड है ना, आप अपना दिमाग को बिल्कुल बंद कर दो। जब उसने बोल दिया कि अज्यूमिंग 365 डेज, और आपने अगर यहाँ पे क्या कर लिया 12 डिवाइडेड बाय 2 कर दिया, तो आपके रेट में डिफरेंस आएगा, तो उसमें मार्क्स नहीं देगा। अब बच्चे क्या बोलेगा, राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस है। नहीं, राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस नहीं बोल सकते इसको आप, आंसर में मो-, छोटा सा माइनर डिफरेंस आएगा, लेकिन आप इसको आंसर से क्या कहते हैं, अम, राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस नहीं बोल सकते आप। वहां पे मार्क्स जीरो करेगा वो आपको, बिल्कुल करेगा वो आपको, और उसके इसमें आप कुछ बोल भी नहीं सकते, क्योंकि इंस्टीट्यूट का मानना है कि जब मैंने बोला तो क्यों नहीं यूज किया। आपको क्लाइंट बोलेगा ये काम करो, क्लाइंट का बात छो नहीं मानोगे क्या आप? तो जब मेरे, मैंने बोला मेरा बात कैसे नहीं माना, ईगो हर्ट हो जाता है। बिल्कुल सही बोल रहे हो। तो इंस्टीट्यूट का ईगो को हर्ट कर, हर्ट नहीं करना है। समझ में आ गया बात कुछ? हाँ जी, ये देखिए तो खत्म हो गया, जो भी आता है निकाल लीजिए। अब आगे क्या करें, the probable loss of operating profit if forward sale is agreed to. क्या आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिया? तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तो मुझे बताइए आपके जेब में जब फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करे हो तो डॉलर दे के आपके जेब में क्या आएगा बताइए? रुपी, कितना रुपी आएगा बताओ? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ये है 75.2 आएगा आपके जेब में, सही है? और मुझे बताइए आपने आएगा कितना रिकॉर्ड किया था? सेवन, ये इस पे रिकॉर्ड किया, इस पे रिकॉर्ड किया 75, क्योंकि स्पॉट पे आपने रिसीवेबल रिकॉर्ड किया होगा ना, इतना आने वाला है, तो आपने इस पे किया होगा या 75.5 पे किया होगा? 75.6 पे अगर करोगे तो ये 75.5 इस पूरे क्वेश्चन के अंदर कहीं यूज ही नहीं होगा, क्योंकि जब प्रीमियम डिस्काउंट यूज किया तो आपने बैंक का रेट यूज किया।
इसका मतलब कस्टम वाले पे बुकिंग।
हाँ, वो ये कहना चाह रहे हैं कि बुक्स में जो हमने एंट्री किया है कस्टम वाले, आप बोलो कि हम ना करें तो अप्रोप्रिएट तो आप इस पे भी कर लोगे तो हो जाएगा, किस पे? 75.6 पे बैंक वाले पे। लेकिन क्वेश्चन के अंदर कंसाइनमेंट का रेट दिया है तो ज्यादा अप्रोप्रिएट होता है कि उस पे आप अपना कंसाइनमेंट को क्या करो, बुक करो, कि जो हमारा रिसीवेबल था वो कितने पे हमने बुक किया बताओ, 75.50 पे, यानी कि आप कह रहे थे कि ये आने वाला है, लेकिन आया कौन सी बताइए, ये मतलब आपको 30 पैसे का क्या हुआ बताइए, नुकसान हुआ यहाँ पे, लॉस पूछा है ना, तो 30 पैसे मल्टीप्लाई बाय 5 लाख, देखो आपका कितने का हो गया, 1.5 लाख का नुकसान है। तो इस पे रेट पे किया गया, इसीलिए देखो इस क्वेश्चन के अंदर इसको मैंने बोल्ड किया इसीलिए कि ये यूनिक क्वेश्चन है, इकलौता क्वेश्चन है जिसके अंदर कंसाइनमेंट रेट दिया गया है और आपको जो रिसीवेबल बुक करना है इस रेट पे करना है, इंस्टीट्यूट 75.5 पे बुक करता है।
कंसाइनमेंट रेट पे रिसीवेबल बुक करता है। आप बोलोगे मैं 75.60 पे बुक कर दूं तो आंसर तो तब भी अप्रोप्रिएट है। मैं अगर आपका आंसर शीट चेक कर रहा हूं तो मैं तब भी मार्क्स दूंगा। समझ में आ गई बात? चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री सी पे आ जाओ। पढ़िए पढ़िए जल्दी जल्दी, थोड़ा स्पीड बढ़ाना पड़ेगा जी, मेरा सर दर्द कर रहा है। हाँ जी, एक कोई फ्रेंच कंपनी है, has shipped the, uh, goods to an American importer, है ना। आप मुझे बताइए किसको हमने सामान बेचा है? अमेरिकन इंपोर्टर। ओके, एक है इंपोर्टर और एक है फ्रेंच कंपनी। फ्रेंच कंपनी ने अमेरिकन इंपोर्टर को क्या किया है बताइए? सामान बेचा है। Under letter of credit arrangement, letter of credit एक गारंटी पेपर होता है जो कि इंपोर्टर पेमेंट किसको करना है बताओ? इंपोर्टर को पेमेंट करना होता है। हमेशा एलसी कौन ओपन कराता है? इंपोर्टर। एलसी जो होता है ना, लेटर ऑफ क्रेडिट, ये सिर्फ एक छोटा सा डॉक्यूमेंट है किस चीज़ों का गारंटी देते हैं कि ये देखो ये जो इंपोर्टर इसको पेमेंट करना पड़ेगा, है या नहीं? देखो ध्यान से, ये पेमेंट करना होगा ना। अगर मान लीजिए कल के डेट पे पेमेंट ना करे तो ये जो एक्सपोर्टर है उसको क्या कर लेगा बताओ? कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए क्या कहता है ये जो एक्सपोर्टर है ना, ये ए को क्या कहता है अमेरिकन इंपोर्टर को, देख भाई तू अपने बैंकर के पास जा और तुम उससे गारंटी दिला दे मुझे। उस गारंटी पेपर को हम लोग क्या बोलते हैं? Letter of credit. तो इसके कैलकुलेशन के अंदर तो कोई इंपैक्ट नहीं आने वाला है ना हमारे पास फिलहाल तो। भाई गारंटी दे दिया, हाँ दे दिया। Which calls for a payment at the net of 90 days. हाँ जी, ये काम का है कि पेमेंट कब आएगा बताइए, 90 डेज पे। इनवॉइस कितना है बताइए, डॉलर वन लाख ट्वेंटी फोर थाउजेंड। और डॉलर में बोलना भी पड़ेगा क्योंकि ये फ्रेंच कंपनी के लिए ही रिस्क है। सोच के देख लो आप, अमेरिकन के लिए कोई रिस्क नहीं है। इसका मतलब इस एक्सपोर्टर के लिए आपको हेजिंग करना होगा शायद। आगे क्या कह रहे हैं, presently the exchange rate is 5.70 French franc to the dollar, यानी कि जो स्पॉट रेट दिया जा रहा है, मैं यहीं पे सॉल्व करते जा रहा हूँ रफली, आप लोग अपने हिसाब से देखते रहिए घर पे जाके, आप लोग भी रफली सॉल्व करो। हाँ, क्या हो गया बताइए, dollar one equal to French franc है ना, एफ एफ कर दे रहा हूँ 5.70। वैसे फ्रेंच फ्रैंक का I S O code होता है एफ आर एफ, इंस्टीट्यूट ने जो अपने बुक में डाला हुआ था ना एफ एफ करके लिखा हुआ था, इतना आगे टू द, uh, अब कह रहे कि if the French franc were to strengthen by 5% by the end of 90 days, कौन सस्ता हो रहा है बताइए? स्ट्रेंथन महंगा हो रहा है, फ्रेंच फ्रैंक महंगा हो रहा है कितने percent? 5%। What would be the transaction gain और loss to exporter in French franc? वैसे भी ये फ्रेंच कंपनी को लॉस गेन जो आएगा वो फ्रेंच फ्रैंक में ही आएगा, क्योंकि डॉलर में कभी लॉस गेन नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि डॉलर में आपका एक्सपोर्ट था, डॉलर पेमेंट रिसीव करोगे, जितना का इनवॉइस बनाए उतना रिसीव करोगे, लॉस गेन क्या होगा? होम करेंसी में लॉस गेन होता है। इसका मतलब मुझे यहाँ पे एक काम करना है, मुझे 90 डेज के बाद का एक रेट कैलकुलेट करना है, यही है ना। 90 डेज की जब रेट निकालने जाओगे तो देखो ध्यान से, महँगा हो रहा है फ्रेंच फ्रैंक, मतलब इसका प्राइस बढ़ना चाहिए था, तो इस पे आपको डॉलर को 5% बढ़ाना चाहिए था, ठीक ना। महँगा कौन हो रहा है बताओ? फ्रेंच फ्रैंक। तो फ्रेंच फ्रैंक को महँगा करना है तो डॉलर की फ्रेंच फ्रैंक का प्राइस बढ़ेगा ना, तो उसकी रेट निकाल के इसको कितने परसेंट बढ़ाना चाहिए था? 5% से, ये होता रेट। लेकिन रिसेंट ट्रेंड के अंदर इंस्टीट्यूट ने क्या करना शुरू किया है, पहले इसको समझ लो आप। इंस्टीट्यूट कहते हैं मैं किसी का भी प्रीमियम डिस्काउंट दूँ, किसी भी करेंसी का प्रीमियम डिस्काउंट दूँ, अप्लाई हम बेस करेंसी पे ही करेंगे। किसी करेंसी का भी प्रीमियम डिस्काउंट दूँ, अप्लाई हम बेस करेंसी पे ही करेंगे, अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन करेंगे। क्या करेंगे? अप्रॉक्स कैलकुलेशन। तो आप मुझे बताइए, अगर मैं अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन करूँ तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ? हाँ जी, अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन कैसे करता है? कहते हैं कि देखो, जब फ्रेंच फ्रैंक महँगा हो रहा है तो बेस करेंसी देखो, ये बेस करेंसी के लिए तो नहीं दिया, दिमाग में सेट कर लो, रिसेंट ट्रेंड है, कोशिश कर रहे हैं कुछ हद तक हम लोग इंस्टीट्यूट को क्या करें, मैच करा दे, मैच करा दे, अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन से ही सही, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, वैसे तो ये क्वेश्चन में तो पहले ही इंस्टीट्यूट ने मिस्टेक करा हुआ था, तो अभी तो हमारा वैसे भी अगर ये क्वेश्चन है, आ, ये ओल्ड स्टडी मैट का है, अभी के नए स्टडी मैट में हटा दिया इस क्वेश्चन को, तो अभी जो हम कैलकुलेशन करें स्टडी मैट में उनका वैसे ही था, लेकिन पहले एक ही क्वेश्चन में था तो हम उसको गलत मान के चलते थे, ठीक है। अब तो ये सारे क्वेश्चन में ऐसे ही करते तो हमारा एक ट्रेंड ही बन जाएगा। क्या ट्रेंड बनता है याद रखिए, प्राइस करेंसी महँगा हो रहा है ये बता रहे हैं ना, लेकिन हमें प्रीमियम डिस्काउंट अप्लाई किस करेंसी पे करना है? बेस करेंसी पे, है ना। तो मुझे बताइए बेस करेंसी यहाँ कौन सी है? डॉलर। तो मुझे बताइए डॉलर क्या हो रहा होगा? घट रहा होगा, कितना परसेंट से? वैसे अदर देन 5% होता है, लेकिन इंस्टीट्यूट ने क्या मानना शुरू किया है? 5%। हाँ तो ठीक है, अच्छी बात है। यानी कि इन दोनों का मतलब इंस्टीट्यूट फिलहाल सेम समझने लगा है, ठीक है। तो हम भी समझ लेते हैं थोड़ा देर के लिए। तो हम इस वाले कॉन्सेप्ट को अप्लाई करके निकाल लेते हैं वैल्यू। तो मुझे बताइए इस, इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करूँ तो मुझे 90 डेज का रेट दे सकते हो? दीजिए 90 डेज का फॉरवर्ड रेट।
कितना दोगे? अब ध्यान से देना, आपने डॉलर को 5% डिस्काउंट पे ले जा रहे हो तो ये डॉलर सस्ता होगा तो प्राइस घटेगा, तो 5.7 माइनस 5% कितना आ गया बताइए? Dollar one equal to French franc 5.415। क्या पूछा है क्वेश्चन के अंदर, जल्दी बताओ। What would be the transaction loss और gain to the exporter in French franc. तो मुझे बताइए आज आपने कितने रुपये रिसीव करने की बात सोच रहे होंगे? ये जो डॉलर आप जब आपको पेमेंट करोगे तो क्या आएगा आपके पास बताइए? फ्रेंच फ्रैंक कितने रेट से आएगा बताओ? इस रेट से। और आपका जो 90 डेज पे जो रिसीवेबल है कितना बताइए? इतना। यानी कि आपने रिसीवेबल बुक करते हो, रिसीव होने वाले चीज़ जो बुक करते हो बुक्स में वो स्पॉट रेट पे, तो स्पॉट रेट कह रहा है इतना रिसीव होने वाला है इनको, इनको है ना, और बाद में कितना रिसीव होगा बताइए, कम या ज़्यादा? कम, तो नुकसान हुई ना, कितने का नुकसान हुई? इतने का डिफरेंस। तो 5.7 माइनस, हाँ नहीं करेगा क्योंकि वो सही वाले हैं, मल्टीप्लाई बाय 1,24,000, ये आंसर आना चाहिए 35,340। ठीक है, अब लोग आंसर नहीं मैच करें क्योंकि मैंने ये आंसर करेक्ट वाले दिया हुआ है, करेक्ट वाले आंसर है। जो ये कैलकुलेशन तो अप्रोक्सीमेट है ना, एक्यूरेट कैलकुलेशन में क्या होता है, ये रेट तो होता ही नहीं ना। एक्यूरेट कैलकुलेशन क्या होता है बताइए। क्वेश्चन नंबर कौन से हम लोग पढ़ रहे हैं अभी? वो कस्टम रेट क्यों यूज किया था उसका नोट लिखा हुआ है यहाँ पे, ये सब एग्जाम में नहीं लिखना ये सब note. If possible use all information given in question. In this question we can use either spot rate और consignment rate to book receivable. It is appropriate to use consignment rate to book receivable so that all information can be used. इसीलिए हमने किसको यूज किया था, कंसाइनमेंट रेट को। अभी बात कर रहे थे फ्रेंच कंपनी की। देखिए नॉट फॉर एग्जाम कुछ लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िए इसको, मैं सिर्फ इसको रीड कराने के लिए आया हूँ। क्या लिखा है देखिए, इन रिसेंट पास्ट, चाहो तो इसको हाईलाइट कर लेना, दूर से दिख जाए आपको। In recent past institute started to adjust premium discount of base currency only. ध्यान से सुनना, अभी के केस में premium discount of base currency ही सिर्फ एडजस्ट कर रहा है, प्राइस करेंसी का प्रीमियम डिस्काउंट एडजस्ट ही करना छोड़ दिया।
समझ में आ गई बात? तो हमने जो अभी तक कॉन्सेप्ट आपको बताया वो करेक्ट वाले था, जो होना चाहिए था, बट अभी जो इंस्टीट्यूट कर रहे हैं अब उसी पैटर्न से चलते हैं हम लोग थोड़ा सा, ठीक है। आइए, तो we are trying to adopt same calculation, कोशिश करते हैं। जब दो साल से इंस्टीट्यूट ने कम से कम पाँच छह क्वेश्चन में सेम मेथड को अप्लाई कर दिया तो हम भी कर लेते हैं। अब इसमें क्या हो जाएगा थोड़ा सा दिक्कत कि पहले के जो क्वेश्चंस वगैरह है उसमें फिर थोड़ा बहुत का वेरिएशन आ जाएगा। तो मैंने चेक किया ज़्यादा वेरिएशन नहीं है, क्योंकि प्रॉब्लम तो तब आएंगे ना जब प्राइस करेंसी की प्रीमियम डिस्काउंट देगा, क्योंकि हम लोग किसका प्रीमियम डिस्काउंट एडजस्ट करते हैं, बेस करेंसी जिसके साथ पर यूनिट है। तो मुश्किल से एक दो क्वेश्चन में वो ओपिनियन डिफर करेगा, नहीं तो हर जगह हमारा कॉन्सेप्ट मैच हो जाता है अभी के ट्रेंड पे भी, ठीक है। जैसे अभी हमने क्वेश्चन सॉल्व किया है वो इंस्टीट्यूट से पहले ही मैच है, क्योंकि पहले ही इंस्टीट्यूट ने गलत कर रखा था अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन, बट हम अप्रोक्सीमेट देते नहीं थे। समझ में आ गया? तो अभी जो हमने आंसर अभी निकाला है ये वाले, वो गलती से क्या हो रखा है, हमारा इंस्टीट्यूट के साथ मैच हो रखा है, क्योंकि पहले गलती करा हुआ था, अब वो गलती जो हमने अभी किया, अभी जाके हमारा दोनों क्या हो गया बताइए, मैच हो गई। ओके बिल्कुल, अगर आपको किसी भी, ये तो आगे बताऊंगा ही आपको, ये तो आपकी आदत आ जाएंगे, जहां कहीं भी एक से दो मिनट लगना हो, वन और टू मिनट लगा के अगर दो टू अल्टरनेटिव से कोई सॉल्यूशन मिलके आ जाए तो आप दो सॉल्यूशन दे के आइए, अपने आप को सेव करके आओ। मुझे नहीं सॉल्व करना हंड्रेड मार्क्स के पेपर। समझ में आ गया बात? हम हंड्रेड पहले कहते थे कि भाई एक अल्टरनेटिव से दे के आ जाओ, अब कहते नहीं, दो रास्ते दिखता है और आपको लगता है वन टू टू मिनट का एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट है, लगा दो, लेकिन टू अल्टरनेटिव से सॉल्यूशन देने में टेन मिनट्स टाइम स्पेंड होने वाला है, नहीं, उतना टाइम नहीं लगाना है। मैक्सिमम फाइव मिनट्स के अंदर में अगर टू अल्टरनेटिव से सॉल्यूशन हो जाता है, मैं तो फाइव मिनट्स भी ज़्यादा हो जाता है, थ्री टू फोर मिनट्स तक अगर जाके अगर टू अल्टरनेटिव बन जाता है, दे के आ जाना एग्जाम में, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल बिंदास करके आओ, मुझे सौ मार्क्स सॉल्व नहीं करना है। इसका मतलब सौ मार्क्स सॉल्व नहीं करना है, हम F M A F M के लिए बोल रहे हैं, ऑडिट के लिए नहीं, लॉ के लिए नहीं। अब ये बात यूज करके अगर कोई लॉ टीचर वाले, सॉरी लॉ या ऑडिट वाले टीचर अगर ये कमेंट करता है कि मैं गलत बोल रहा हूँ, मैं मिसगाइड करता हूँ, तो वो अपना जाने। समझ में आ गया बात? हम, हम किसी दूसरे के पेपर में नहीं घुसते, ना दूसरे वाले को हम अपने पेपर में घुसने देते। भाई तू अपना जान, हम अपना जानते। हमारे पेपर में हंड्रेड मार्क्स सॉल्व करने की गलती नहीं करना है। मैंने सिर्फ इतना ही बोल के कितने सारे स्टूडेंट को एग्जाम्पशन दिला चुका हूँ। आंसर शीट आता है, देखता हूँ इतना मिस्टेक, इतना मिस्टेक, सिर्फ कैलकुलेशन मिस्टेक, कितना पेपर सॉल्व किया है, सौ मार्क्स का पेपर सॉल्व करके आए। भाई क्यों किया सौ मार्क्स का पेपर? अगले बार वो सौ मार्क्स से जल्दी नहीं करता, सिर्फ सत्तर मार्क्स अटेम्प्ट करता है, एग्जाम्पशन आ जाता है।
क्योंकि सब कुछ पड़ा हुआ है। मिस्टेक बस उसने क्या करा, सिर्फ रिड्यूस किया, और मिस्टेक रिड्यूस करने के लिए स्पीड क्या करना पड़ेगा, स्लो। और स्पीड स्लो करोगे तो अपने आप क्या हो जाएगा, आपका पेपर सॉल्व हो ही नहीं सकता है। हाँ, अब अगर आसान पेपर है और मान लीजिए हमने स्लो करते करते भी 100 मार्क्स अटेम्प्ट हो गया तो वो सरप्लस है हमारे लिए, बोनस है। फिर इसका मतलब ये थोड़ा ना कि सर ने बोला 70 सॉल्व करके आए तो हम बैठ के वहाँ पे हवन कर रहे हैं और हम 100 मार्क्स नहीं सॉल्व करेंगे, हाथ दो गई भाई। ये तो लगता है कि 10 क्लास के बच्चों को मैं गाइड कर रहा हूँ, है ना। We are trying to adopt the same calculations. If base currency premium discount is given, there is no problem. क्यों बताओ? क्योंकि हमें बेस पे ही एडजस्ट करना है और बेस करेंसी का ही प्रीमियम डिस्काउंट दे रहा है, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। If price currency premium discount is given, जैसे हमारे केस में भी था। अभी आप मुझे बताइए, अभी ये किसका प्रीमियम डिस्काउंट दिया था उसने, बताओ। ये देखो ध्यान से, ये प्राइस करेंसी के प्रीमियम डिस्काउंट दिया हुआ था, हमने किसमें एडजस्ट करना था, बेस में। तो हम कहते हैं कि देखो बेस करेंसी क्या हो रहा है, तो बेस करेंसी डिस्काउंट हो रहा है, तो इसलिए हमने डिस्काउंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एडजस्ट कर दिया हमने इसको। तो यही बोल रहा हूँ यहाँ पे, देखिए ध्यान से, हम कह रहे हैं कि price currency premium discount is given, then assume it as base currency premium discount and then adjust rate. उसके मतलब बेस पे क्या होता है वो एज्यूम करो आप। मान लीजिए प्राइस करेंसी प्रीमियम पे है तो बेस करेंसी किस पे हो गया बताइए, डिस्काउंट और सेम परसेंटेज ले लेना। Price currency premium percentage is equal to base currency discount percentage approximate term में। प्राइस करेंसी का डिस्काउंट का परसेंटेज जो होगा बेस करेंसी के प्रीमियम के परसेंटेज के अप्रोक्सीमेट इक्वल होगा, ये बीच में इक्वल डाला हुआ है। As ICAI prefers approximate calculation, we are also going to do same, also doing same. ठीक है, दूर से दिख जाना चाहिए ये लाइन। वैसे तो मैंने सॉल्यूशन सारे कन्वर्ट कर दिया अपने पॉइंट ऑफ व्यू से इसी तरीके से, तो दिख जाएगा आगे। जैसे यहाँ पे देखिए मैंने किया ऑल्टरनेटिव 1 अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन जो अभी करके दिखाया था, ठीक है। Alternative 2 accurate calculation, accurate calculation क्या है देखना, 5% फ्रेंच फ्रैंक महँगा हो रहा था, तो याद रखना डॉलर पे 5% बढ़ेगा आपका, क्योंकि फ्रेंच फ्रैंक की प्राइस बढ़ेगी, और उस केस में डॉलर की जो रेट आएगा ना 5.43, ना कि 5.4125। ये अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन है, ये आपका एक्यूरेट है। समझ में आ गया बात? तो आपके जो बुक में आंसर दिए गए वो ये वाले दिए गए। समझ में आई कुछ बात? देखो 33,480 दिए, उसमें भी थोड़ा सा राउंडिंग आपका डिफरेंस होगा थोड़ा बहुत का, ठीक है। इंटरेक्ट नहीं करोगे तो टाइम लग जाएगा, फिर बाद में मुझे बस दोष देना, क्या थोड़ा टाइम ज़्यादा लगा दिया, तो थोड़ा सा आपको भी एफर्ट लगाने पड़ेंगे तभी टाइम कम लगेंगे। समझ में आ गई बात?
क्योंकि जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ ना तो मेरा दो चीज़ का प्रायोरिटी होता है। पढ़ाते हुए टीचर का दो चीज़ों का प्रायोरिटी होना चाहिए, मतलब प्रायोरिटी में दो चीज़ आता है, कंटेंट, टाइम, दो चीज़ आता है। तो मेरे पढ़ाने के स्टाइल में हमेशा टाइम हो जाता है सेकंड प्रायोरिटी, और कंटेंट क्या आ जाते हैं मेरे पढ़ाने में फर्स्ट प्रायोरिटी। और यही थोड़ा सा मुझे लगता है कि मेरे को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है कि मुझे प्रायोरिटी किसको देनी चाहिए, टाइम को, क्योंकि आजकल बच्चे टाइम को प्रायोरिटी देता है। समझ में आ गया? तो बट मेरे से होता नहीं है, तो टाइम बचाना है तो मैं कुछ सोच, सोच रहा हूँ कि बैलेंस करें। तो बैलेंस कैसे करें बताओ? आपको भी तो सपोर्ट करने पड़ेंगे ना। फटाफट कम्युनिकेट करो और क्या करो, इंटरेक्ट करो और आगे बढ़ो। आप शांत हो जाओगे तो मुझे लगेगा कि समझ नहीं आ रहा है, तो मुझे उसी चीज़ को क्या करना पड़ेगा, चार बार बोलने पड़ेंगे। अगर आपने इंटरेक्ट करके मुझे आंसर देते जा रहे हो तो मैं समझ में जा जाएँगे, क्या बताइए, सही है।
Five point seven zero को मैं इनडायरेक्ट कोट में कन्वर्ट
अरे वो सब काम मत किया करो, इनडायरेक्ट कोट में कन्वर्ट करके फिर बेस करेंसी पे अप्लाई करूँ, वो काम तो कभी मत करो, और ज़्यादा टाइम टेकिंग है। उतने देर में तो दो अल्टरनेटिव सॉल्यूशन देके आ जाएँगे। अगर मान लीजिए आपने पहले फ्रेंच फ्रैंक का रेट निकाला, क्यों निकालने जा रहे हो? यही इसीलिए ना कि फ्रेंच फ्रैंक जो होगा, मैं बेस करेंसी पे अप्लाई करना चाह रहा हूँ, करो। ये लो देखो, फ्रेंच फ्रैंक वन अगर लूँगा तो डॉलर कितना आएगा बताइए, one divided five point seven zero. अब एक तो फ्रैक्शन का डिफरेंस आएगा यहाँ पे, जो आएगा डिजिट आपका ट्वेल्व डिजिट में, और कुछ छोड़ोगे इग्नोर करोगे, थ्री टू फोर डिजिट लिख के तो बाकी इग्नोर ही करना पड़ेगा आपको। और अब क्या करोगे बताओ, अब आप फ्रेंच फ्रैंक प्रीमियम पे जा रहे, अब क्या बोलोगे, फ्रेंच फ्रैंक प्रीमियम पे मतलब फ्रेंच फ्रैंक का प्राइस क्या होना चाहिए, ये है प्राइस, ये बढ़ेगा तो चलो बढ़ा देते हैं, multiply by one plus point zero five हो गया, यही हो गया ना रेट। अब आप मुझे बताओ पहले से आपके पास क्या रेट दिया हुआ था डॉलर का, तो जब लॉस गेन निकालने जाओगे तो पहले एप्पल का प्राइस था, अब एप्पल का प्राइस आ जाए तो एक ही बार कंपेयर करके लॉस गेन निकाल के दे सकते हैं। तो क्यों ना मैं इस रेट को वन डॉलर के टर्म में ही लिख लूँ, और अगर वन डॉलर के टर्म में लिखूँगा तो क्या बनेगा देखना, डॉलर वन के टर्म में अगर इस रेट को मैं लिखूं तो ये हो जाएगा, देखो फ्रेंच फ्रैंक कितना जाएगा 5.70 पहले ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होके मल्टीप्लाई हो गए, और ये वाले रेट से क्या हो जाएगा उधर बताइए, डिवाइड हो जाएगा, तो divided by one plus point zero five. तो यही तो मैंने किया है यहाँ पे, देखना मैंने क्या किया है सोच के देखना यहाँ पे, कि मुझे फ्रेंच फ्रैंक का प्राइस बढ़ाना है, यहीं पे बढ़ा दिया, और अल्टीमेटली वन डॉलर का रेट निकालना था, तो देखो बाद में जाके क्या हो गया बताइए, 5.7 में से डिवाइड नहीं हो गई, ये देखना हमने अभी क्या किया था, 5.7 1.1 से डिवाइड नहीं हो गया। अगर आप फ्रेंच फ्रैंक को भी बेस लेके जाओगे तो निकालोगे तो ऐसे ही, समझ में आ गई बात। तो बेस करेंसी बदलने वाले काम ना हम पूरे फॉरेक्स में नहीं करते, वो इनडायरेक्ट डायरेक्ट डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये काम सब नहीं करते, जो दे रखा है उसी से हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ तक टाइम सेव कराओ ना, सर दर्द कर रहा है मेरा। If it were to weaken by five percent what would happen, क्या होने वाला है बताओ, बस सब कुछ सेम हो जाएगा। अब ये याद रखना, अब आपका फाइव परसेंट से कौन सस्ता होगा बताइए? फ्रेंच फ्रैंक सस्ता हो रहा है फाइव परसेंट से, हमें किस पे अप्लाई करना है बताओ? डॉलर पे, बेस करेंसी पे अप्लाई करना है, तो बेस करेंसी का डिस्काउंट तो दिया ही नहीं उसने। एक काम करते हैं, जब फ्रेंच फ्रैंक डिस्काउंट पे है तो डॉलर किस पे है? डॉलर है प्रीमियम पे, कितने परसेंट? फाइव परसेंट। आप इसको अप्लाई करो, इसको इसको अप्लाई करो तो क्या होगा बताइए? ये रेट जो है ना फाइव परसेंट से बढ़ जाएगा। तो ये देखो फाइव परसेंट से बढ़ गई, ये रहा देखो फाइव परसेंट से हमने बढ़ा दिया रेट को, तो सिक्स सिक्स रुपीज आ रहा है, नाइन एट फाइव आ रहा है शायद, चेक करो। Five point seven plus five percent, नहीं करोगे सिक्स, नहीं करोगे सिक्स, पूरा ऐसे ही रखोगे आप। ये अप्रोक्सीमेट वाले कैलकुलेशन बता रहे हैं हम आपको। हाँ एक्यूरेट वाले में सिक्स जाएगा शायद, एक्यूरेट में सिक्स जाएगा, कोई बात नहीं, बेस करेंसी पे अप्लाई करो ना आप, ठीक है। इंस्टीट्यूट की सॉल्यूशन आंसर यहाँ से मैच होगी, ये आईसीआई की आंसर है, ये ये एक्यूरेट वाले। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का D, question number three D, आइए पढ़िए क्वेश्चन क्या कह रहे हैं। एबीसी लिमिटेड अ यूके, मतलब यूके का कंपनी है, has exported goods worth Canadian dollar five lakh receivable in six month. अच्छा अब याद रखना ये जो कैनेडियन डॉलर है ये फॉरेन करेंसी है, जिसके लिए देख लो आप, क्योंकि इनवॉइस करेंसी हमेशा फॉरेन करेंसी, और वैसे भी ये किसके लिए होगा बताइए, यूके वाले के लिए। जब भी क्वेश्चन पढ़ो तो एटलीस्ट इतना तो लिख ही लेना, यूके का पार्टी और क्या है बताइए, रिसीवेबल। क्या रिसीवेबल है, can dollar. कितना रिसीवेबल है, फाइव लाख। कितने टाइम से बताइए, सिक्स मंथ टाइम पे। ठीक है जी, सिक्स मंथ टाइम पे। The exporter wants to hedge the receipt in forward market, यानी कि ये जो रिसीट है ना इसको फॉरवर्ड में हम हेज करना चाह रहे हैं, वांट टू हेज, बचाना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब ये आएगा उस टाइम जब हम can dollar बेचने जाएँगे तो उस टाइम पे हो सकता है can dollar सस्ता ना हो जाए, डिप्रिसिएट ना कर जाए, तो हमारे जेब में क्या होगा, वो आएगा तो पाउंड ही, कम पाउंड ना आ जाए। इसके लिए हम लोग क्या करने जा रहे हैं बताइए, हेज करने जा रहे हैं। Following information is available, spot exchange rate Canadian dollar per pound, उल्टा कर दिया अब इसने, संभल के रहना। क्यों बताइए, आपके पास आ रहा है कैनेडियन डॉलर, आपके लिए फॉरेन करेंसी था कैनेडियन डॉलर, तो यूके में कैनेडियन डॉलर को कोट करता और प्राइस होता पाउंड में, होता ना। यूके में, यूके में जो प्राइस मिलते हैं ना वो हमेशा मिलता है कैन डॉलर वन का पाउंड समथिंग मिलना चाहिए था, लेकिन गड़बड़ कर दिया यहाँ पे, क्या पता है, पाउंड को रख दिया कौन सी करेंसी, बेस। तो इसमें सोचने में गड़बड़ हो जाता है आप लोगों का। हमेशा मैं बोलता हूँ कि रेट को ना इस फॉर्मेट में लिखा करना आप लोग, समथिंग इक्वल टू समथिंग, ताकि सोचने में कभी मिस्टेक ना हो। ओके, अब मुझे बताइए यहाँ पे क्या करा, यूके का रेट दे दिया और कैनेडियन डॉलर का इंटरेस्ट रेट दे दिया। दो कंट्री का इंटरेस्ट रेट अगर दिया गया है ना, तो कहीं ना कहीं समझ के चलना कि शायद वो हिंट है कुछ पैरिटी यूज करने की, शायद, शायद अभी पता नहीं क्या करने के चाह रहे हो। आगे बढ़िए, कह रहे कि the forward rate truly reflect the interest rate differential. मतलब ये जो है ना फॉरवर्ड रेट जो है ना जितना होगा ये ट्रूली रिफ्लेक्ट करता है इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल, मतलब पैरिटी को रिफ्लेक्ट करता है। Find out the gain oblique loss UK exporter to the UK exporter, इसके पास कितना लॉस गेन होगा अगर Canadian dollar spot rate declines 2%। ये भी स्टडी मैट की क्वेश्चन है, समझ में आ गया। इसमें भी इंस्टीट्यूट ने यही रिसेंट पैटर्न को फॉलो किया है, तो अच्छी बात है ना। नए क्वेश्चंस के अंदर अगर रिसेंट पैटर्न फॉलो हो रही है तो और अच्छी बात है। बोलो कैसे, इसीलिए जानबूझ के इस क्वेश्चन को फिर से मैं यहाँ पे सॉल्व करा रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि इंस्टीट्यूट का पैटर्न वही चल रहा है। देखो कैसे, आ, क्या डिक्लाइन हो रहा है बताइए। Can dollar spot rate decline by 2%, तो कैन डॉलर डिक्लाइन हो रहा है ना, लेकिन आप मुझे बताइए यहाँ बेस करेंसी कौन सी है, पाउंड।
मतलब
तो हम बोल रहे हैं कि देखो कैन डॉलर डिक्लाइन हो रहा है, इसका मतलब पाउंड क्या हो रहा है बताइए, अप्रिसिएट हो रहा है, लेकिन अप्रोक्सीमेशन रेट ले लेंगे 2%। तो आपको इसको एडजस्ट करके और आपको क्या निकालना है बताइए, लॉस ऑब्लिक गेन। समझ में आ गई बात? तो चलो करते हैं पहले, एक सेकेंड, इसको क्या करें, the forward rate truly reflect the interest rate differential. नहीं वो तो समझ में आ गई, लेकिन ये जो दो कंट्री का जो इंटरेस्ट रेट दे रखा है इसको क्या करूँ अब मैं अभी वाले का केस में,
इससे फॉरवर्ड रेट निकालेंगे और उसको कंपेयर करेंगे इससे दो परसेंट अगर एक्चुअल में डिक्लाइन हो।
लॉस गेन किससे निकालना है,
वो हमारे को अलग अलग कंडीशन।
अलग अलग कंडीशन दी है। इसने तो बोला है कि अगर कैनेडियन डॉलर कितने से गिर गया, 2% से, तो ठीक है कैनेडियन डॉलर गिरने का मतलब पाउंड क्या है बताइए, अप्रिसिएट होना, ठीक है पाउंड को, कैनेडियन डॉलर को तो अप्रिसिएट कर दिया हमने, 2% कर दो। आप मुझे बताइए जो रेट होने वाला है वो आपका कितना होने वाला है, 2.5 प्लस 2% कितना आ रहा है बताइए, 2.55 रेट होने वाला है यहाँ पे, यानी कि ये जो रेट बनेगा ना pound one equal to can dollar टू पॉइंट फाइव फाइव, सही है। अब इसने क्या बोला था बताइए कि find out the loss oblique gain.
पहले
कौन सी लॉस ऑब्लिक गेन?
फॉरवर्ड रेट निकालेंगे ना इंटरेस्ट रेट पैरिटी से।
क्या ये कहना चाह रहा है कि लॉस गेन फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का निकालना है? ध्यान से सुनो, अगर आप ये कहते हो कि ये जो हमारा रेट है, कौन सी स्पॉट रेट, इतने पे हमने रिसीवेबल बुक किया होगा, रिसीवेबल है ना कैनेडियन डॉलर के बेसिस पे, तो रिसीवेबल हमने इस रेट पे बुक किया होगा और रिसीव इतना हो गया, तो लॉस गेन निकाला, इसका मतलब ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए क्या हो जाएगा बताइए, इररेलेवेंट हो जाएगा, इग्नोर हो जाएगा। समझ में आ गया बात? तो ये चीज़ यहाँ पे कहीं पे लिख के दिया होगा कि इफ पॉसिबल, कौन सी क्वेश्चन है हमारे लिए, डी है ना, not for exam, calculate loss oblique by gain by comparing six month forward rate with exchange rate prevailing on six month time as exporter hedges its exposure. Do not compare spot rate with expected rate at six month. अगर ऐसा करोगे, ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पे बताइए, लैंग्वेज क्लियर नहीं है, लेकिन मैं बार-बार कहता हूँ अगर पॉसिबल हो तो सारे इंफॉर्मेशन यूज करो, है ना। आप मुझे बताइए, आप अगर ये कहते हो कि रिसीवेबल आज हमने बुक कितना किया और रिसीव होगा कितना, तो फिर तो फॉरवर्ड रेट, ये तो रेट यूज ही नहीं हुआ फिर आपका, ये रेट तो एक ही केस में यूज होगा ना जहाँ फॉरवर्ड रेट निकालोगे। जल्दी बताओ। तो मुझे बताइए, the forward rate truly reflect the interest rate differential. खुद बोल भी दिया कि फॉरवर्ड रेट हमारा इतना रिफ्लेक्ट करता है, मतलब कहीं ना कहीं फॉरवर्ड रेट निकालो, ये हिंट दे दिया। तो फॉरवर्ड रेट दे दिया और तब कह रहे हो कि लॉस गेन बताओ, तो अब मैं कौन सी लॉस गेन बताने को बोल रहे हो? यानी कि वो ये कहना चाह रहा है कि मैंने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और अब मार्केट में कितने पे रेट गया, टू परसेंट पे, तब की लॉस गेन आपसे पूछ रहा है। तो पहले फॉरवर्ड रेट निकाल ले, निकाल ले, कितना आएगा बताओ। चलिए फॉरवर्ड रेट निकालना है तो ध्यान से सुनना, pound one equal to Canadian dollar two point five है, इसमें प्रीमियम डिस्काउंट अप्लाई कर दो, ये है ना। तो प्रीमियम डिस्काउंट हम लोग कैसे लेते हैं, रेट की प्रोपोर्शन, रेट की प्रोपोर्शन। बेस करेंसी कौन सी बताओ, पाउंड। पाउंड का रेट ले लो बेस में, पाउंड का रेट कितना चल रहा है बताइए, ट्वेल्व परसेंट, तो one plus point one two, कितने दिन की कहानी है यहाँ पे, सिक्स मंथ की, तो रेट जाएगा सिक्स डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, और ऊपर क्या आएगा बताइए, one plus point one five multiply by क्या बताओ, सिक्स डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। क्या हमारा रेट आ गया, pound one equal to Canadian dollar कितना चल रहा है, कैसे निकालोगे? देखो ये तो आसान था, सिक्स परसेंट होगा, ये है हमारा सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, तो one point zero seven five divided by one point zero six multiply by two point five, यानी कि आपका अब अगेन वही बात है कि हमारे को टू डिजिट यूज करना चाहिए, कितना डिजिट यूज करना चाहिए आपके मर्जी है। वैसे तो उन्होंने डेसिमल के बाद वन डिजिट यूज करके दिया है, हम ऐसे नहीं करेंगे, टू डिजिट या फोर डिजिट लेके चलेंगे। कहीं पर डिजिट पे कोई डिस्कशन करा नहीं उसने, तो हमारे पास चॉइस है। टू पॉइंट फाइव फोर लेना चाहो ले सकते हो, या आप चाहो तो फाइव थ्री फाइव फोर भी ले सकते हो, या आप चाहो तो क्या ले लो टू पॉइंट फाइव फोर भी ले सकते हो, कोई मार्क्स नहीं कट कर सकता यहाँ पे। समझ में आ गई बात? अच्छा, तो इस पे आपने रिसीवेबल रिसीव किया, यही हुआ ना? देखो एरो लगा हुआ है यहाँ पे, नहीं यहाँ गड़बड़ होगा क्योंकि रिसीव हो रही पाउंड और रेट किसका दे रखा है, पाउंड का, तो थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा। ये इतना रिसीव हो रहा है, इतना रिसीव हो रहा है, ये नहीं कह सकते आप, क्योंकि रिसीव तो ये नहीं हो रहा है, पेमेंट हो रही है। इसका मतलब इक्विवेलेंट अमाउंट निकाल के जाना पड़ेगा यहाँ पे। कैलकुलेशन अमाउंट कर लो ना कि जेब में आ कितना रहे पाउंड, क्योंकि पाउंड का ये रेट अमाउंट नहीं है ना, ये, ये डॉलर का अमाउंट है। तो एक काम करते निकाल लेंगे कि फॉरवर्ड से कितना आ रहा है और इससे कितना आएगा। बस आपको ध्यान क्या रखना है, 2.55 और 2.5354 इन दोनों के बीच के जो डिफरेंस से जो आपका यहाँ पे रिसीट में चेंज आएगा वही लॉस गेन है, खत्म। बस ये देखो पहले हमने निकाला 2.535 करा यहाँ पे, कोई बात नहीं, अब थ्री डिजिट फोर डिजिट जो लेना है ले लो, ठीक है। अब देखो ये हमने क्या निकाला, फॉरवर्ड रेट निकाल दिया आईआरपीटी को यूज करके, लॉस गेन निकालना है टू परसेंट से। अब देखो as base currency is given exchange rate is pound, not for exam है, याद रखना आप। मैं बार बार इसलिए लिख देता हूँ ताकि पढ़ते हुए टाइम क्या हो जाए, क्योंकि भूल जाते हैं। अभी जितना भी डिस्कशन में कर दूँ ना भूल जाओगे, अल्टीमेटली याद वही रहता है जो आपके रजिस्टर पे लिखा होता है, इसलिए सारा कुछ लिख देते हैं, लेकिन लिखने में टाइम लगता है, बट कोई बात नहीं, आपको लिखना तो मैंने लिखा हुआ है ऑलरेडी, तो वो तो टाइम तो वैसे सेव हो गया। Given exchange rate is pound, think about pound appreciation and depreciation in approximate term. समझ में आ गया? लेकिन एक चीज़ है, ये जितने भी चीज़ आपको जो पका पकाया मिल रहा है, इनके लिए अभी के जस्ट पिछले वाले बैच ने थोड़ा सा आपके लिए टाइम स्पेंड किया है। नॉर्मल जितना टाइम लगनी चाहिए थी उससे ज़्यादा टाइम लगी है इस बैच की नोट्स के अंदर, क्योंकि उसमें सारे कुछ चीज़ों को एक एक करके लिखना, जहाँ जहाँ पे क्या लिखना चाहिए, तो कंपेरेटिवली उस बैच को ज़्यादा टाइम लग गए थे, ठीक है, जितना लगना चाहिए था। मोटा मोटा बीस पच्चीस घंटे ज़्यादा एक्स्ट्रा लग गए उनको, जितना प्लान्ड होते हैं। <clears throat> उन लोगों के प्लान्ड होते हैं टू सेवेंटी अराउंड, मैं I think two ninety hour के अराउंड पहुंच गए, मतलब बीस पच्चीस घंटे इसकी सब चीज़ों की वजह से क्या हो गया उनका एक्स्ट्रा लग गए, मतलब तीन सौ घंटे से तो नीचे two eighty hours, two eighty five के अराउंड गए शायद इस बार के बैच। तो वो चीज़ है, तो ये सारा चीज़ वहीं पे लिखा हुआ था। तो ये देखो <coughs> Base currency is given exchange rate is pound. Think about pound appreciation and depreciation in approximate term. हमने अभी किया था ना यहाँ पे, देखो हमने क्या बोला था अभी बताओ, कहीं पे लिखा तो था हमने शायद, ये रहा। हमने पाउंड को क्या किया बताइए, टू परसेंट से इंक्रीज किया था। तो ये देखो टू परसेंट से हमने क्या किया बताइए, अप्रिशिएट किया है। ये आईसीएआई इंटरप्रिटेशन है, मैं अपना इंटरप्रिटेशन नहीं बता रहा हूं मैं, समझ में आ गया बात। मैं जो भी कुछ बता रहा हूँ आईसीएआई के मुताबिक, क्योंकि मेरा भी मानना है कि जहां पे अगर आईसीएआई के अजम्पशन के साथ चल के अगर सजेस्टेड मैच हो जाता है तो हमारे क्या बुराई है, सिंपल सी बात है ना। थोड़ा सा एक इंटरप्रिटेशन तो बदलना पड़ रहा है। और याद रखना अगर ये इंटरप्रिटेशन एक क्वेश्चन में होता तो मैं नहीं लेता। मान लीजिए दस क्वेश्चन है, नाइन क्वेश्चन में अलग इंटरप्रिटेशन लेता है, वहां एक्यूरेट कैलकुलेशन करता है और एक क्वेश्चन में अप्रोक्सीमेट करेगा, तो मैं नाइन को प्रेफरेंस दूं या वो एक को प्रेफरेंस दूं? नाइन को दूंगा ना, तो मैं एक्यूरेट करूंगा। लेकिन अभी रिसेंट में क्या करना शुरू किया है, वो अप्रोक्सीमेट करने लग गया है सारे क्वेश्चन में। हाँ, तो अब मैं इसको प्रेफरेंस दे रहा हूं, इसलिए अब मैं इस तरीके से बताना शुरू किया हूं। समझ में आ गया बात? यानी कि इससे पहले के नोट्स में आप जाके चेक करोगे तो मेरे आंसर ये नहीं मिलता आपको, मेरे आंसर डिस्क्लेमर के साथ मिलता। मैं वहां पे क्या करता पता है, डिस्क्लेमर देता कि आईसीएआई की एडजस्टमेंट क्या है बताइए, अप्रोप्रिएट नहीं है, और फिर मैं अपना सॉल्यूशन देता। अब मैं वो डिस्क्लेमर हटा दिया और आईसीएआई के इंटरप्रिटेशन से चल रहा हूँ, क्योंकि ज्यादा सर क्वेश्चन वही करने लग गए, इसलिए मैंने अपना ओपिनियन क्या कर दिया, बदल दिए, अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन कराने लग गए। कैनेडियन डॉलर कितना बताइए, 2.55 हमने भी निकाला था, तो अब इसको और इसको कंपेयर करो 2.53 वाले को। अगेन है we here we can't compare rate, rate को नहीं कंपेयर कर पाओगे, क्यों बताओ? ये दिख रहा था ना आपको, देखो पहले हम क्या करते थे, कितना पाउंड रिकॉर्ड कर रहे हैं, कितना पाउंड आ रहे हैं, कंपेयर करो और सीधा वन फाइव लाख से मल्टीप्लाई करो, आंसर आ गए। यहाँ नहीं आ पाएगा क्योंकि रेट उसने उल्टा दे रखा है। किसका रेट दे दिया, पाउंड का, तो क्वांटिटी तो किसका आ जाएगा बताओ, कैनेडियन डॉलर का, क्योंकि ये देखो इतना और इतने के डिफरेंस कैनेडियन डॉलर आ गए, लेकिन हमें तो अमाउंट किस में निकालना है, होम करेंसी में, तो हम कहते हैं सीधा रेट कंपेयर करके लॉस गेन नहीं कर पाएंगे, ये भी मैंने लिख के दे दिया, ठीक है। We can't compare loss oblique gain as amount receivable is Canadian dollar but exchange rate given in pound. तो आपको क्या करना पड़ेगा पता है, इक्विवेलेंट अमाउंट निकालने पड़ेंगे कि इत-, कितना होगा हमारे फॉरवर्ड रेट से, तो इतना आ गया। सिक्स मंथ फॉरवर्ड रेट का ऊपर निकाल लिया था शायद हमने, ये रहा, कहीं नहीं निकाला है।
ठीक आ रहा
नहीं नहीं, ये प्रेजेंटेशन थोड़ा गड़बड़ कर रखा है। प्रेजेंटेशन गड़बड़ क्या है कि ये सारे जो है ना वो इनर कॉलम में होना चाहिए था, ठीक है, ये सारे इनर कॉलम में होनी चाहिए। थोड़ा ध्यान से देखो आप लोग, ये कैलकुलेशन आ रहा है इतना, तो ऐसे थोड़ा ना प्रेजेंट करोगे आप। इस सबको इस लाइन की क्या होना चाहिए था आपका, लेफ्ट में डालना चाहिए था, ये बात है। ये देखो five lakh divided by two point five three five, amount तो वही आ रहा है, है ना। इतना पाउंड मेरे को रिसीट हो रहा है, एक्चुअल रिसीट है सिक्स मंथ फॉरवर्ड रेट पे, है ना, two point five three five वाले रेट पे, लेकिन इसको किधर होना चाहिए था, शिफ्ट होना चाहिए था इधर, इनर कॉलम में लेना चाहिए था इसको, ठीक है। और तब क्या करते देखो यहाँ पे एक ये अमाउंट आ गए और एक ये जैसे इनर कॉलम है ना, ये अमाउंट आ गए, इन दोनों से चेक करो। अब देखो ये नोशनल रिसीट है, क्यों नोशनल है बताइए? अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते तो वो टू परसेंट जो अप्रिसिएट डेप्रिसिएट हो रहा है उस पर मिलता आपको, तो ये नोशनल हो गया क्योंकि आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, हेज कर रहे हो, क्योंकि हेज करने का डिसीजन ले रखे हो, तो इतना <laughs> इतना आ रहा है, नहीं तो ये आता। आप मुझे बताइए फॉरवर्ड के अंडर ज्यादा आ रहा है कम आ रहा है? ज्यादा आ रहा है, तो फायदेमंद या नुकसान? फायदा, गेन, ठीक है। अब बाकी तीन केस आप लोग करते रहिएगा, इसमें मैं ज्यादा बहस नहीं कर रहा हूँ। गेन कर रहा है फाइव परसेंट, फोर परसेंट, कौन गेन हो रहा है बताइए? कैनेडियन डॉलर, लेकिन मुझे किस पे अप्लाई करना है? पाउंड पे। मैं क्या करूंगा बताइए? पाउंड को डिप्रिसिएट कर दूंगा फोर परसेंट से, बस सिंपल। ये देखो पाउंड को मैंने फोर परसेंट से डिप्रिसिएट कर दिया। देखो पाउंड को कैसे लिखा गया है जी, थोड़ा सा यहाँ होता ना पता ही नहीं चलेगा किसका इक्वल लिखा हुआ है, ठीक है। पाउंड वन का देखो फोर परसेंट से डिप्रिसिएट कर दिया, ये रेट आ गए। तो अब आप कैलकुलेशन करो, एक अमाउंट तो ऑलरेडी निकला हुआ था, एक रेट इतना आ गया, देखो इतने का गेन हो गया। अब थर्ड केस दे रहा है, थर्ड केस में कह रहा है कि रिमेन अनचेंज्ड, तो अनचेंज के केस में कर लो। चलिए तो एक काम कर लेते हैं, फाइव टू टेन मिनट्स का ब्रेक ले लेते हैं और देन उसको कंटिन्यू करेंगे। हाँ जी, अभी एक डाउट था इनका, कौन सी क्वेश्चन नंबर टू पॉइंट कौन सी था जी? थ्री। हाँ, इसमें मिस्टेक है क्योंकि इस- ये जो रेट निकाला गया है ना, ये देखो पाउंड बेस है ना, तो आपका बेस में जाएगा। ये जो pound one equal to rupee seventy nine जो है ना, ये multiply by one plus rupee का रेट जाएगा आपका टॉप में, और रूपी का रेट कितना दिख रहा है आपको? अच्छा, कहीं ऐसा तो नहीं कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट है ये और प्रिंटिंग मिस्टेक हो। एक काम करना, पॉइंट वन टू फाइव कितने महीने का है ये?
वन ईयर का है, divided by one plus point zero five five अगर हो जाए तो कितना रहे देखना, one point one two five divided by one point zero five five multiply by seventy nine, नहीं एटी फोर जा रहा है, नहीं फिर ठीक है, वो जो होगा ना ऐसे नहीं जाएगा, ये जाएगा कितना बताइए, पॉइंट जीरो टू फाइव, तो जो रेट आएगा वही होगा आपका one point zero two five divided by one point zero five five multiply by seventy nine, ये रेट आपका जाना चाहिए seventy six point seven five three जाएगा, ना कि एटी वन जाएगा, ये गलत है ये रेट, ठीक है। इसमें आंसर सही है, आप चाहो तो अपडेट कर लेना। टू पॉइंट थ्री में जो है ना आपका ये आंसर गलत है आपका, डी ना नहीं ई, ओके थ्री का ई पे आते हैं हम लोग, देखिए क्या कह रहे हैं, कह रहे देखिए, a Japanese company effected sales to X limited an Indian company, एक इंडियन कंपनी को जापानीज कंपनी ने सेल किया है। एक काम करता हूँ, थोड़ा थोड़ा रफली लिखते चलता हूँ, वहाँ पे स्पेस नहीं, यहीं पे लिखता हूँ क्योंकि यहाँ लिखूंगा तो सब कुछ दिख रहा होगा ना। हाँ जी, कौन सी कंपनी है बताइए? जापानीज कंपनी है, वो किसको सेल कर रहा है बताइए? इंडियन कंपनी को सेल कर रहा है। ओके, अब कह रही है the payment being due, payment कब ड्यू है बताइए? आफ्टर थ्री मंथ्स। अच्छा, फिर कह रही कि the invoice amount is Japanese yen two hundred sixteen lakh, यानी कि ये जो पेमेंट आने वाला है थ्री मंथ के टाइम पे और आएगा कितना, जापानीज येन टू हंड्रेड सिक्सटीन लाख आएगा, यही है ना। सबसे पहली बात, जापानीज कंपनी के लिए तो कोई रिस्क है ही नहीं, ये जो भी काम करना होगा किसके लिए बताइए, इंडियन कंपनी के लिए, क्योंकि जापानीज येन में इनवॉइस है यहाँ पे, तो ये अमाउंट रिसीवेबल के लिए हेजिंग नहीं है, ये अमाउंट पेएबल के लिए हेजिंग है। सही पहले समझ आया आपको? हेजिंग किसके लिए करना है? मिस्टर इंडिया के लिए, इसके लिए करना है, यानी कि पेएबल का हेजिंग होना याद रखना। पेएबल कितना है इस क्वेश्चन के अंदर, इन 216 लाख, वो होने वाला है इस क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि जापानीज येन के लिए कुछ भी नहीं करना है इसमें। चलो आगे पढ़ के देखते क्या कह रहे हैं। At today's spot rate it is equivalent to rupees fifty lakh, यानी कि ये अमाउंट जो है आज के रेट पे कितने की इक्वल है, यानी कि जो एन आपका 216 लाख है वो कितने की इक्वल है बताएंगे, रुपीज फिफ्टी लाख का। अब कह रहे कि it is anticipated that exchange rate will decline by eight percent. हमेशा एक्सचेंज रेट डिक्लाइन होने की बात हो रही है, तो पहले तो करेंसी डिसाइड करो कौन सी डिक्लाइन होगा, क्योंकि एक्सचेंज रेट कभी डिक्लाइन नहीं करता है। एक एक्सचेंज रेट के अंदर एक करेंसी डिक्लाइन हो रहा होता है तो दूसरे करेंसी अप्रिसिएट हो रहा होता है। समझ में आ गया बात? यहाँ करेंसी नहीं बताया उसने, बेस करेंसी का मान लेंगे तो हो सकता है बेस करेंसी का मान लोगे और वो क्या हो जाएगा आपका, वो नुकसान हो ही ना, तो फिर क्या करोगे, फायदा भी तो हो सकता है ना। तो आपको ऐसे फ्लक्चुएट कर, करना बेस करेंसी पे ही है, लेकिन प्रीमियम होना या डिस्काउंट होना वो तो एक बार सोचना पड़ेगा आपको। वैसे बेस करेंसी पे ही जाएगा, पहले बेस करेंसी पे अप्लाई कर लो इसको और देखो लॉस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि क्वेश्चन में बोल रहा है ना कि देखो क्या कह रहे हैं, it is anticipated that exchange rate will decline by 8% over the 3 month period and in order to protect the N payment, हमने भी पहले डिसाइड कर चुके हैं पेमेंट को प्रोटेक्ट करना है, तो in order to protect the N payment the importer proposes to take appropriate action, यही था इंपोर्टर। चलो क्लियर भी कर दिया, जो चीज हम पहले डिसाइड कर चुके थे वही लिख के भी दिया। अगर वो लिख के नहीं भी देता तो भी हमारे को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें पता चल चुका था कि इंपोर्टर को ही अप्रोप्रिएट एक्शन लेना है इन फॉरेन एक्सचेंज मार्केट। अब क्या कह रहे, the 3 month forward rate is presently quoted as N 4.2 पर रूपी। याद रखना, याद रखना, याद रखना, 3 मंथ का फॉरवर्ड रेट है, क्या बताइए क्या है, rupee 1 is equal to N 4.12। यहाँ पे बेस करेंसी किसको बनाया, रूपी को। अब आप सोचो exchange rate decline by 8% बोला था, एक काम करना बेस करेंसी को डिक्लाइन करके देखो, अगर बेस करेंसी डिक्लाइन होगा मतलब एन क्या हो रहा है बताइए, छोड़ो ये सब छोड़ो, क्या डिक्लाइन होगा नहीं होगा छोड़ो, हेज किसको करना है, पेबल को, पेबल को, पेबल महँगा हो जाए तब नुकसान या पेबल सस्ता हो जाए तब नुकसान, अभी पढ़ा था आपने, पेबल अप्रिसिएट होता है तो नुकसान, रिसीवेबल डिप्रिसिएट करता है तो नुकसान। ये पेबल है, कौन सी करेंसी, एन, एन अप्रिसिएट कर जाए तो नुकसान, इसका मतलब एन अप्रिसिएट होगा बट वो अप्रिसिएशन की रेट नहीं दिया है उसने, डिक्लाइन की रेट दिया है, क्या बोलूं मैं, रूपी डिक्लाइन होगा ना, एन अप्रिसिएट होने से नुकसान, नुकसान को सोचना है क्योंकि प्रोटेक्ट करना है आपको, तो एक, आपकी जो एक्सपेक्टेशन होगी ना वो नुकसान की होगी। तो आज हमारा एन पेएबल है, तो सॉरी आज नहीं पेएबल है, पेएबल फ्यूचर में है, तो एन पेएबल है तो एन अप्रिसिएट होगा तो नुकसान, तो एन अप्रिसिएट होगा तो नुकसान, तो रूपी डेप्रिसिएट होगा तो नुकसान। नुकसान की बात करें, एन अप्रिसिएट होना, रूपी डेप्रिसिएट करना, क्या कह रहा है ये, डिक्लाइन हो रहा है, तो क्या डिक्लाइन हो रहा है, रूपी, और देखो रूपी बेस करेंसी भी है, तो ठीक है सीधा सीधा अप्लाई कर देना है आपको। रेट क्या करना है बताइए, गिराना है ना, किसको गिराना है, स्पॉट रेट को, लेकिन ये स्पॉट रेट नहीं है। तो स्पॉट रेट को भी उसी फॉर्मेट में लिखो जिस फॉर्मेट में फॉरवर्ड रेट दिया है। फॉरवर्ड रेट किस फॉर्मेट में दिया है? बेस करेंसी रूपी को बनाया है, उल्टा कर रहा है बार बार, इनवॉइस करेंसी एन और रेट दे रहा है रूपी में, वो फंसाने के लिए कर रहा है आपको ऐसे। इनवॉइस करेंसी जिस रेट करेंसी में, इनवॉइस जिस करेंसी में उसी करेंसी का रेट होता तो कोई दिक्कत ही नहीं था। समझ में आ गई कुछ बात आपको? हाँ जी। ज्यादा कम हमें पता ही नहीं चलता है, हम इतना सोचते ही नहीं है। हमें पता है कि रेट गिर रहा है तो एक करेंसी गिर रहा है, एक करेंसी महँगा हो रहा है, तो आपको डिसाइड करना है ना। हम इतने दिनों से क्या कर रहे हैं, इसी चीज़ों की तो हम एनालिसिस कर रहे हैं, यही तो सारा गेम है। बिल्कुल सही, फॉरेक्स के पूरे गेम ही तो यही है। आप मुझे बताओ, अभी जो हम इतने टाइम जो स्पेंड किए हैं ये रिस्क एनालिसिस करने में, महँगा सस्ता, appreciation depreciation, base currency, price क्यों कर रहे थे? यही सब चीजें आज के दिन के लिए तो कर रहे थे। आप मुझे बताओ, ये नहीं पता कि कौन सी करेंसी प्रीमियम पे जा रहा है, कौन सी करेंसी डिस्काउंट पे जा रहा है, लेकिन आप मुझे बताइए, ये तो बोला है ना, in order to protect the yen payment importer proposes to take appropriate action. क्या मतलब है बताइए? अप्रोप्रिएट एक्शन इंसान कब लेता है? जब नो, नुकसान होने वाला होता है, ज्यादा कम नहीं, नुकसान होने वाला होता है। क्योंकि ज्यादा कम से सोचोगे हर बार फंसोगे आप, नुकसान होने वाला होता है। यहाँ क्या है बताइए, पेबल या रिसीवेबल? पेबल। जो करेंसी पेमेंट करते हैं वो अप्रिसिएट कर जाए तो नुकसान। तो जो करेंसी पेमेंट करे, क्या पेमेंट कर रहे हैं? एन। तो एन अप्रिसिएट होने से अगर नुकसान होगी तो जिस टाइम एन अप्रिसिएट होता है उस टाइम रूपी क्या होता है बताइए? डेप्रिसिएट होता है। इसका मतलब रूपी डेप्रिसिएट होने से नुकसान होगी। तो आ गए ना कंक्लूजन कि ये जो आठ परसेंट की जो डिस्काउंट है किसके लिए? रूपी के लिए। बात खत्म। लिखा हुआ है, टेंशन मत लो आप। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए given exchange rate decline by eight percent. देखो यही है, not for exam, not for exam. Given क्या गिवन है बताओ? Exchange rate decline by eight percent. हमें नहीं चाहिए exchange rate, we have to find which currency decline by eight percent. कौन सी करेंसी, एन या रूपी, आपको डिसाइड करना है। हम क्या कहते हैं देखो, इंपोर्टर मेक्स लॉस कब? जब फॉरेन करेंसी अप्रिसिएट हो जाए। क्यों बताओ? क्योंकि वो पेएबल है, पेएबल है। इसका मतलब क्या है बताइए? इट मीन्स जब एन अप्रिसिएट होकर नुकसान होगा तो एन जब अप्रिसिएट होता है तो रूपी क्या होता है बताइए? Depreciate. It means rupee currency depreciate होता है। और उसने डेप्रिसिएशन की बात कराए तो रूपी डेप्रिसिएट करना पड़ेगा आपको एट परसेंट से। समझ में आ गई बात? क्या क्वेश्चन के अंदर स्पॉट रेट गिवन है क्या? नहीं, ये थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट था। स्पॉट रेट में तो उसने क्या बोला पता है? इक्विवेलेंट अमाउंट दे दिया उसने, स्पॉट रेट में इक्विवेलेंट अमाउंट दे दिया। तो अब कहानी ये आता है कि मैं वन एन का रेट निकालूं या वन रूपी का रेट निकालूं। याद रखना ये सब चीज तब फंसोगे जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे।
याद रखिएगा, अगर हम यहाँ टाइम सेव कर रहे हैं, क्योंकि हमारा ऑब्जेक्टिव इस बात की यही कि जल्दी से खत्म करें हम, तो आपको घर पे प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अब आप ये सोचोगे कि इतना ही पढ़ के हम एग्जाम में जाके एग्जाम से ले तो धोखे में मत जियो आप। जब तक इन सारे क्वेश्चन को हाथ से लिख के सॉल्व नहीं करोगे ना, तब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होने वाला है। तो आप क्लास में थोड़ा कम टाइम लगा रहे हो तो घर पे क्या करना है, थोड़ा ज्यादा टाइम लगाना है। अल्टीमेटली टाइम उतना देना ही होता है, सिर्फ सारे माइंड सेट की गेम है और कुछ नहीं है। मैं आपको बता दूं, ये सारे माइंड सेट की गेम है। हाँ, अब थोड़ा सा क्या होता है कि चलो ठीक है, एटलीस्ट इतना गाइडेंस मिल गया, क्योंकि कुछ लोगों को क्या होता है कि खुद से पढ़ने से ही ज़्यादा इफेक्टिव हो पाता है, तो उनके लिए ये सब ठीक है कि थोड़ा सा वो ऐसे भी हमें ज़्यादा प्रैक्टिस करना ही था, हम अभी भी कर लेते हैं। तो घर पे प्रैक्टिस करना पड़ेगा, एक बार लिख के प्रैक्टिस करो। हाँ, लैंग्वेज थोड़ा सा कम कर लो घर पे प्रैक्टिस करते टाइम, लेकिन करना पड़ेगा। चलो आगे बढ़िए। ये जब लिखने जाएंगे ना, एक रुपये का रेट बनाना आप, क्योंकि आपका फॉरवर्ड रेट किसके लिए बताइए, वन रुपी का, और सीधा रुपी भी क्या करना आप, रेट अप्लाई कर देना, बस हो गया खत्म, और कुछ करना ही नहीं है। क्या पूछा है बताइए, you are required to calculate expected loss. तो हम लोग क्या करेंगे देखो, पहले एक्सपेक्टेड रेट निकालेंगे, और ये फॉरवर्ड रेट नहीं, फॉरवर्ड से नहीं मतलब है, एक्सपेक्टेड रेट नहीं, नहीं ये नहीं, ये स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड रेट हम लोग अभी वो डिक्लाइन करके निकालेंगे ना, एट परसेंट डिक्लाइन करके, तो एक्सपेक्टेड रेट आ जाएगा, उन दोनों का डिफरेंस लेके लॉस निकाल लेंगे।
सर एक कंफ्यूजन ये जो एट परसेंट है वो तीन महीने का ही है या पूरे साल का है?
पढ़ लो एक बार, ठीक है, ये भी बात सही है। Anticipate that exchange rate will decline by eight percent over the three month, three month का है ये, ये थ्री मंथ का है। देखो उसने ये नहीं बोला है कि annual premium is eight percent, premium is eight percent नहीं बोला है, decline by eight percent over the three month period, ये तो क्लियरली बोला है तीन महीने में एट परसेंट डेप्रिसिएट हो रहा है, यहाँ कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर ये बोलता है कि प्रीमियम इज एट परसेंट, तब थोड़ा सोचते कि नॉर्मली तो प्रीमियम कैसे दिया जाता है एनुअली, हम लोग खुद निकाल के देते हैं,
तीन महीने का एट परसेंट डिक्लाइन होता है।
कोई बात नहीं, हो सकता है वो हो गया होगा, वो ब्रि-, ब्रिटेन जिस जैसे एग्जिट किया था ना, वैसे समझ जाओ इंडिया में कुछ अनहोनी हो गया है। थोड़ा स्पीड बढ़, अब आगे बढ़े, आगे बढ़े क्या, हाँ जी, अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री का एफ, एक्सपेक्टेड लॉस निकालना है और how it can be hedged. तो आपको क्या करना है बताओ, एक्सपेक्टेड आउटफ्लो कुछ मिलेगा और फिर ये एक्चुअल आउटफ्लो से कंपेयर करना, आपको डिसीजन आ जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, a company is considering hedging its foreign exchange risk, it has made a purchase on first July. मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा कचरा हो जाता है, मैं इधर ही लिखता हूँ, ठीक है। बस इसमें थोड़ा दिक्कत क्या हो जाता है कि बार बार मुझे पेज चेंज करना पड़ता है, वहाँ होते सामने सामने तो लिखने में आसान हो जाता है, कोई बात नहीं। आइए देखिए इधर, एक कंपनी कंसीडर कर रहा है हेज करने का its foreign exchange risk, it has made a purchase on first July, purchase किया है, for which it has to make payment of dollar, यानी कितना तो क्लियर हो गया कि मिस्टर यूएसए से तो नहीं है, यूएसए नहीं, कोई भी पार्टी होगा ना, ये जो कह रहे हैं ये कंपनी हेज करना चाह रहा है, ये कंपनी अदर देन यूएस होगा और इसको पेमेंट करना है क्योंकि उसने क्या कह रहा है बताइए, इंपोर्ट। तो बस हमारे काम की चीज इतना ही है कि पेबल है और कितना है बताइए, डॉलर सिक्सटी थाउजेंड। क्योंकि जब तक ये नहीं पता चलेगा तो किस बात को हेज करोगे। तो हमारा कंक्लूजन ये है कि पेबल है कितना बताइए, डॉलर है ना सिक्सटी थाउजेंड, और ये कौन सी पार्टी होगा, other than mister USA. Very simple. अब आगे बढ़ते हैं, और पेमेंट कब करना है, ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर। आप परचेज कब कर रहे हो, फर्स्ट जुलाई। तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। डेट काउंटिंग में कभी जल्दी मत करना क्योंकि डेट छोटा सा काउंटिंग मिस्टेक हो गए गए दस सेकंड लगा के काउंटिंग कर लेना, उंगली पे कर लो, लिख के कर लो, जैसे कर लो। कितने मंथ है बताइए, सिक्स मंथ, यानी कि सिक्स मंथ बाद हमारे को पेमेंट करनी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। The present exchange rate is dollar one equal to rupees sixty five. यहाँ पे स्पॉट रेट चल रहा है dollar one equal to rupee sixty five. Okay, अब आगे देखिए, it can purchase forward dollar at rupees sixty four, यानी कि जो फॉरवर्ड रेट दिया है वो dollar one equal to rupees sixty four का। ऐसे समराइज करते रहना एग्जाम में भी। The company will have to make an upfront premium at two percent of the forward amount purchase. इस क्वेश्चन की यही लाइन यूनिक है, इसको हाईलाइट कर लीजिएगा। Upfront premium at two percent for the forward amount purchased. The cost of fund to the company is twelve percent per annum. Cost of fund कितना है इसका, twelve percent. In the following situation compute the profit oblique loss the company will make if it hedges its foreign exchange risk, risk with the exchange rate on thirty first December two thousand twenty two. Requirement में क्या है, थोड़ा ध्यान से पढ़ना कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से कितना लॉस गेन हो रहे हैं, ये पूछा गया है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से कितना लॉस गेन हो रहे हैं जब सिक्स मंथ बाद ये हो गया है। मैं आपसे पूछूं कि क्लास से क्या फायदा हुआ, नुकसान हुआ, अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए तो। इसका मतलब जब सिक्स मंथ बाद की पोजीशन दे रहा हूं तो मैं आपको कंपेयर करने को दे रहा हूं उस दिन के रेट से, और बोल रहा है कि लॉस गेन कैलकुलेट करो if company hedge its risk. Hedge कर रहा है मतलब क्या, सलमान खान बन रहा है कि नहीं बन रहा है? बन रहा है, मतलब फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं, कमिटमेंट हो चुका है। ध्यान से सुनना, कमिटमेंट कर लिया हमने और फिर छह महीने बाद ये हुआ, तो हम क्या करेंगे, देखो कमिटमेंट में कितना जा रहा है या आ रहा है वो चेक करेंगे, और अगर वो नहीं करता तो क्या आ रहा है जा रहा है वो चेक करते हैं। इस पूरे क्वेश्चन के अंदर जो मैंने बस एक लाइन हाईलाइट किया वही बस नया है, बाकी कुछ नया नहीं है।
दो बार रिव्यू।
एक बार।
नहीं, हमें तो एक ही करना है, वैसे दो बार होता है, एक स्टार्टिंग में एक एंडिंग में। स्टार्टिंग वाले हमसे थोड़ा ना पूछा है उसने, हमसे स्टार्टिंग में जो शुरू में हमने जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया होगा उसके लिए हमें कुछ नहीं पूछा उसने। हमें बोला है कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो किया है वो फायदेमंद रहा या नुकसानदायक रहा अगर सिक्स मंथ बाद this two rates prevails in market. क्या है इस क्वेश्चन में नया? अपफ्रंट प्रीमियम। प्रीमियम होता है कमीशन, अपफ्रंट मतलब अपफ्रंट आमने सामने स्टार्टिंग में देने वाले प्रीमियम। वैसे जब फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो कोई कमीशन नहीं देना होता है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कोई कमीशन हम नहीं देते। किसको? बैंक को। बोले क्यों? बैंक फ्री में काम कर रहा है, बैंक को मिल रहा है ना बिड आस्क के डिफरेंस। आप मुझे बताइए, बैंक अगर मेरे से सिक्स मंथ बाद का अगर कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो फ्री में कर रहा है, वो बिड और आस्क के डिफरेंस से नहीं कमा रहा है। आज अगर आपको बैंक लोन दे रहा है तो फ्री में दे रहा है। वो बैंक जो है ना वो बड़े और छोटे इंटरेस्ट रेट से कमा रहा है। आप बोलोगे इंटरेस्ट हमसे देता तो लेगा ही ना, तो आप जब जमा करते हो तो बैंक इंटरेस्ट भी तो दे रहा है ना, तो क्या आपको फ्री में दे रहा है? उनके पास फायदा क्या है पता है? डिपॉजिटर और बोरोवर के बीच की जो गैप है ना वही उसका कमाई है। तो यहाँ पे क्या होता है, बैंक तो चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा लोग आए करेंसी कन्वर्जन कराने, क्योंकि वो सस्ता खरीदता है महँगा बेचता है। तो जो खरीदने बेचने की जो डिफरेंस है ना वही बैंक के लिए क्या है, इनकम है। तो बैंक को फिर अलग से क्यों चाहिए, फिर उसको मिल तो रहा है वहाँ से, हाँ या ना? आप मुझे बताइए, बैंक अगर आपको प्रोसेसिंग फी ना ले लोन पे तब भी तो कमा रहा है बैंक, तो फिर प्रोसेसिंग फी ले क्यों रहा है? फिर ले लेता है। तो वही चीज है, कहते हैं कि देखो प्रीमियम अगर नहीं भी लेता ना स्टार्टिंग में कमीशन हो, ये, ये प्रोसेसिंग फी है उसके लिए। समझ में आ गया बात? अपफ्रंट प्रीमियम एक तरीके से processing fee of forward contract हो गई। आपको किसी क्वेश्चन में नहीं मिलेगा ये, इकलौता क्वेश्चन है जिसके अंदर ये अपफ्रंट प्रीमियम दे रखा है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के लिए। बाकी किसी भी क्वेश्चन में शर्त लगाने के लिए कुछ भी नहीं देना पड़ता है। भाई क्यों दूँगा मैं, तुम तो ऑलरेडी बिड और आस्क ऑलरेडी लेके बैठे हो ना, मुझे जो बेच रहे हो महँगे रेट पे, सॉरी मुझे बेच रहे हो सस्ते रेट पे, और आप खरीद रहे हो क्या बताइए, मैंने गलत बोला, वर्ड यूज करा। वो मुझे बेचता है महँगे पे, वो बेचता है महँगे पे और मेरे से खरीदता है किस पे, सस्ता पे, तो ऑलरेडी प्रॉफिट लेके बैठा नहीं है, तो मैं उसको प्रोसेसिंग फी क्यों दूँ बताओ। लेकिन कभी-कभी जब नहीं मानेगा बैंक वाले तो देना पड़ेगा कि नहीं। तो ये कह रहा है टू परसेंट प्रीमियम दे दो, और टू परसेंट प्रीमियम किसका बताइए, फॉरवर्ड अमाउंट का। तो एक, एक चीज बताओ, आपको जो सिक्सटी थाउजेंड जो पेमेंट करनी है वो सिक्सटी थाउजेंड सही मायने में अपने करेंसी में कितना पेएबल है बताओ।
अपने करेंसी में। आपकी जो इक्विवेलेंट आउटफ्लो है ना अपने करेंसी में, वही देखो सिक्सटी थाउजेंड डॉलर और सिक्सटी फोर का रेट यही है ना। तो sixty thousand multiply by sixty four, thirty eight lakh forty thousand है कि नहीं है? है? अब ये thirty eight lakh forty thousand पे टू परसेंट लेगा वो हमसे, क्या पर एनम तो नहीं है? चेक कर लो एक बार। Upfront premium, upfront premium two percent, upfront premium two percent of forward amount, तो पूरा लेगा वो। कितना परसेंट लेगा कमीशन हमसे, मुझे बताइए। प्रीमियम कितना लेगा, यानी कि कमीशन है या अपफ्रंट प्रीमियम है, ये कितना लेगा हमसे बताओ। Multiply by two percent, seventy six thousand eight hundred. ये कब पे करूंगा बताइए? आज। प्रोसेसिंग फी आज जाता है, अप फ्रंट है ये, तो आज दोगे। और ये अमाउंट कब जाएगा आपके पॉकेट से? क्योंकि डॉलर खरीदोगे भी ना आप, आप डॉलर खरीदोगे सिक्स मंथ बाद। This outflow bill is at, ये आपका आउटफ्लो है कब का बताइए? एट सिक्स मंथ टाइम का। ये आज पे करोगे, क्या ये दोनों अमाउंट आपके फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का आउटफ्लो है? अगर कमिटमेंट करने जाओगे तो दोनों अमाउंट आपके आउटफ्लो होंगे ना, बताओ। बट ये दोनों कंपेरेबल नहीं है। One outflow is at today, one is at six month end. तो हमें क्या करना होता है, इसको भी सिक्स मंथ टाइम पे लेके जाना होता है। तो हम ये मानते हैं, मैं आपको बता दूं, हम अपने पॉकेट से आउटफ्लो होने नहीं देंगे। ये एक रूल बना लो आप पूरे फॉरेक्स के अंदर। आज के डेट पे ना पॉकेट में हम कोई इनफ्लो करेंगे, ना पॉकेट से पैसे देंगे। आज के डेट पे हमारे जेब में ना पैसे हैं, सिंपल, ना पैसे रखेंगे, ना जेब में पैसे हैं ना पैसे रखेंगे। मतलब क्या हो गया, अगर जेब में पैसे है ये सोचोगे तो पेमेंट कर दोगे अपने जेब से। मैं कहता हूँ मेरे जेब में पैसे नहीं है भाई, तो मैं क्या करूँ बताओ, लोन ले लो। तो लोन का इंटरेस्ट कब पे करोगे? छः महीने बाद। तो प्रिंसिपल भी तो सिक्स मंथ बाद पे करोगे ना। तो आज हमने लोन लिया, इतने का लोन लूंगा, इतना पेमेंट कर दूंगा, हमारे जेब से कुछ कैश फ्लोज हुई नहीं हुई, बट टोटल आउटफ्लो कब कराना है मुझे? सिक्स मंथ बाद। तो मैं क्या करूंगा, जैसे इसमें सिक्स मंथ का इंटरेस्ट ऐड कर दूंगा तो मेरा आउटफ्लो हो जाएगा कब का? छः महीने बाद का। तो मुझे बताइए कितना मैं लूँ? देखो क्वेश्चन में बोला है cost of fund is twelve percent, दिख रहा है आपको? यानी कि वो ये कहना चाह रहा है कि सिक्स मंथ के लिए सिक्स परसेंट इंटरेस्ट ऐड कर लो, यही है ना? तो मल्टीप्लाई बाय सिक्स परसेंट कितना आ गया बताइए? फोर सिक्स जीरो एट। आपकी जो अमाउंट आ रहे होंगे
वन फोर ज़ीरो।
Eighty one four zero eight, इतना अमाउंट आपके जा रहे हैं प्रीमियम के लिए। अब ये अमाउंट कौन सी रेट का है बताइए? सिक्स मंथ एंड का। अब ये हमने आज पेमेंट तो किया था लेकिन लोन लेके इसलिए मेरे आउटफ्लो नहीं हुए। तो अब मुझे बताइए, अगर कमिटमेंट करूँ तो ये जाएगा, जाएगा ना? जाएगा। कमिटमेंट करूँ तो ये जाएगा, और अगर कमिटमेंट ना करूँ, सलमान खान ना बनूं, तो फिर तो ये होता ना, फिर सिक्सटी एट होता। तो मुझे बताइए, अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करूँ तो ये हुआ, मैं थोड़ा लैंग्वेज कम कर रहा हूँ, और फॉरवर्ड अगर नहीं करता तो क्या होता? तो फिर सिक्सटी एट का रेट जाता, ये वाले ना सिक्सटी एट, और कितना अमाउंट होता बताइए? सिक्सटी थाउजेंड, कितना आगे बताइए? Sixty eight multiply by sixty thousand, ये आता forty lakh eighty thousand. Receipt या पेमेंट? पेमेंट कर रहे हैं इसीलिए। अच्छा ये ऐड नहीं किया आपने, ऐड करो ये और ये अमाउंट ऐड करो, क्योंकि दो पेमेंट जा रही है ना आपकी, एक प्रीमियम और एक दोनों जा रहे हैं ना सिक्स मंथ टाइम पे। तो फॉरवर्ड के अंदर जो आपकी टोटल आउटफ्लो है वो है thirty eight forty thousand plus eighty one four zero eight. हाँ जी, ये जो आपके अमाउंट जा रहे हैं ना, वो जा रहे हैं आपका three nine two one four zero eight. ये कौन सी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर है? फॉरवर्ड के अंदर। और आपका नहीं करते फॉरवर्ड तो कितना जाता? फोर्टी लाख एटी थाउजेंड। तो अब मुझे बताइए, कमिटमेंट करना सलमान खान बनना फायदेमंद या ना बनना फायदेमंद? बनना फायदेमंद, क्योंकि सलमान खान बन रही हो इसलिए इतना जा रहा है, नहीं बनते तो ये जा रहा होता। तो मुझे बताइए लॉस या गेन? जल्दी बताओ। गेन हुई ना दोनों के बीच का डिफरेंस, जो भी है निकाल लीजिए। चलो निकाल लो एक बार, minus forty lakh eighty thousand, one fifty eight five nine two, one fifty eight five nine two, ये देखो one fifty eight five nine two, one fifty eight five nine two, gain है ना। ऐसे फिर किसके लिए करोगे? सेकंड वाले केस के लिए। तो चलो अब इसको सेकंड वाले केस आप करते रहिएगा, हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के जी पे। लेकिन थ्री जी से पहले हमें थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा money market and capital market. NSE BSE को हम लोग बोलते हैं कैपिटल मार्केट, और मनी मार्केट वो मार्केट है जहां पे शॉर्ट टर्म की डेट सिक्योरिटी ट्रेड होती है। समझ में आ गई बात? स्कैम नाइनटीन नाइंटी टू देखा? हाँ जी। उसके अंदर चौथे पांचवें एपिसोड समझ आए? पांचवें छठे हो गए, चौथे पांचवें एपिसोड होगा, जो भी होगा, दस एपिसोड है ना शायद टोटल।
दस
दस के अराउंड होगा। हाँ जी, चौथे पाँच में समझ आए आपको? सिटी बैंक वाले केस वगैरह सारे समझ आए? अगर आप कह रहे हो समझ आए तो धोखे में जी रहे हो। मेरे को चार बार देखना पड़ा उसको, भाई कहना क्या चाह रहा है वो, समझ में आ गया? क्योंकि मुझे इंटरेस्ट है, चार बार नहीं दो तीन बार देखा मैंने उसको, क्योंकि मनी मार्केट की ट्रांजेक्शन हमें समझ नहीं आती है। क्यों नहीं समझ आती? क्योंकि हम मनी मार्केट में ट्रेड नहीं कर रहे, बाकी सब समझ आती है उनकी। बाकी जो स्कैम करा है एक कैपिटल मार्केट में कैसे करा सब समझ आता है, शेयर प्राइस बढ़ा दिया, कैसे बढ़ा दिया, ठीक है, वो सारा चीज समझ आते है। लेकिन वो जो मनी मार्केट की जो सिटी बैंक वाले जो केस वहां जो समझाने की कोशिश कर रहा है, उसके अंदर बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस है। समझ में आ गया कि कोलाटरल, बैंक के इतने कोलाटरल, क्योंकि वहां पे सारे डील कौन करता है, बैंक टू बैंक होते हैं सारे। समझ में आ गया? तो ये जो मनी मार्केट है, मनी मार्केट में सिर्फ वो सिक्योरिटी ट्रेड होता है जो जिसकी life less than one year है, और वो सारा चीज हम आपको बताएंगे कि हमारे एक डेडिकेटेड यूनिट ही है पूरा मनी मार्केट पे, जिसमें हम लोग ट्रेजरी बिल का प्राइस निकालेंगे, क्या कहते हैं कमर्शियल पेपर का निकालेंगे, inter bank participation certificate, certificate of deposit, सब पढ़ेंगे हम लोग आगे। बस अभी इतना समझ जाओ, ऐसा कोई मार्केट जैसे सब्जी मार्केट में सब्जी ट्रेड होती है, इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक्स गुड्स समझ में ट्रेड होते हैं, तो मनी मार्केट में सिर्फ वो डेट सिक्योरिटी ट्रेड होता है, डेट सिक्योरिटी ट्रेड होता है। वहाँ, वहाँ पे डिविडेंड देने वाले कोई भी सिक्योरिटी नहीं होता है। वहाँ पे वहाँ जितने भी सिक्योरिटी होते हैं ना, सब पे क्या इनकम होता है, इंटरेस्ट। और इसकी लाइफ क्या होता है, एक साल से नीचे।
एक साल से
आप जा सकते हो कि नहीं जा सकते हो मनी मार्केट में? नहीं जा सकते, लेकिन अभी आरबीआई ने एक विंडो दिया है आपको अलग से, आरबीआई रिटेलर के लिए एक विंडो दिया है कि आप अगर आना चाहो तो मैं आपको अलाउ कर देता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए आपको अकाउंट ओपन करने पड़ेंगे। कहाँ पे? आरबीआई रिटेल डायरेक्ट करके आपको साइट आएगा।
बैंक के लिए बिल के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
म-, नहीं, कुछ भी नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, ट्रेजरी बिल की कर सकते हो, कमर्शियल पेपर वगैरह लेके वहाँ पे कोई अलाउ नहीं करता है, लेकिन वो जितना अलाउ करेगा उस पोर्टल पे वो आपको मिल जाएगा, वो आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं। एक सेकंड, कुछ कर रहा था मैं इसमें, थीम जो है इसका डार्क थीम कहाँ से आ गई, कोई नहीं, कहाँ थे, कुछ तो कर रहे थे। आरबीआई रिटेल डायरेक्ट, ये ना एक एक प्लेटफॉर्म है, ये आरबीआई ने रिटेलर के लिए क्या करा है, एक विंडो दिया है। ये जस्ट लाइक आप जैसे डीमैट अकाउंट ओपन करते हो ना, वैसे आपको सारे डॉक्यूमेंट चलेगा यहाँ से। यहाँ से जाइए रिटेल डायरेक्ट पे, और ये आपको देख रहे हो, आपको आ रहा है open RBI retail direct account, दिख रहा है यहाँ पे। जब इस पर क्लिक करोगे तो देखिए आपको पूरे इन्फॉर्मेशन देंगे। जैसे डीमैट अकाउंट ओपन करने जाते हो ना, सारा कुछ बोलेंगे, आपके आधार पैन से लिंक होनी चाहिए। ये देखो इतने सारे गाइडलाइंस है, आपके मोबाइल नंबर आधार से लिंक होनी चाहिए, आपके पास एक सेविंग अकाउंट होना चाहिए, आप एक सिग्नेचर लेके बैठो, आपके ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, बैंक अकाउंट आपके आईएफएससी कोड के, यही सबसे सारे रिक्वायरमेंट होते हैं उसके डीमैट अकाउंट की। हाँ जी, फीस नहीं है इसका, ठीक है, इसमें कोई फीस नहीं है।
फीस
एड्रेस प्रूफ आपको रखना है और जैसे आप यहाँ से प्रोसीड करोगे तो प्रोसीड होने के बाद सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह डालते जाइए। जब सारा कुछ हो जाएगा तो लास्ट में आपको वेरिफिकेशन वीडियो कॉल लेगा वो, जैसे आप लोग जैसे डिजिटल सिग्नेचर के लिए करते हो या बाकी चीज़ों के लिए, वैसे ही आपको इन पर्सन वेरिफिकेशन करेगा। लेकिन वहाँ पे आपको ऑटोमेटिक होता है, वीडियो रिकॉर्ड करके भेजते हो, यहाँ पे वीडियो कॉल पे आपसे बात करेंगे वो उधर के एग्जीक्यूटिव कॉल करेंगे आपको और फिर आपको बोलेंगे पेन लेके क्या करना है, फोटो लेके आपको वीडियो के सामने प्रेजेंट होना है, देन वो अपना कैप्चर करके आपको वेरीफाई कर लेगा, ओरिजिनल होना चाहिए तो आपको अकाउंट हो जाएंगे। फिर एक दिन के बाद आपको यूजर नेम और पासवर्ड आपको मेल कर देगा। जब उसके बाद जाओगे आप तो वहाँ पे आपको जितने भी ट्रेजरी बिल वगैरह का जो भी आपका जो अनाउंसमेंट वगैरह आईपीओ वगैरह आ रहे होंगे उस सब पे आप अप्लाई कर सकते हो। यानी कि हम मनी मार्केट में सिर्फ एक चीज़ों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ट्रेजरी बिल के लिए, या बाकी कोई गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज वगैरह कुछ उस पोर्टल पे अगर हो रहा है तो वो भी आपको अलाउ कर देगा। जैसे आप मेरे को मेल पे आते रहते हैं अभी कि ये चीज़ों के लिए आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। आई थिंक मैंने ट्वेंटी थाउजेंड के लिए अप्लाई करा हुआ है ट्रेजरी बिल पे। अब मैंने चेक भी नहीं किया कि वो कहाँ जाके मेरे, मेरे कहाँ पे पड़ा हुआ है, वो कहाँ दिखेगा मुझे। वैसे सेंट्रल रिपोर्ट मेरे को वहाँ मिल जाएगा, सी डी एस एल की जो रिपोर्ट आती है ना, कैश रिपोर्ट, उसमें सारे कहीं पे भी कुछ भी होगा ना, कहीं पे भी आपका इन्वेस्टमेंट पड़ा होगा तो एक सेंट्रलाइज रिपोर्ट के अंदर वो आ जाता है। हाँ, सारे के सारे पैन से लिंक होता है, बिल्कुल सही बोल रहे हो। तो वो चीज़ है, तो वो हमारा मनी मार्केट हो गया। वहाँ पे सारे के सारे कौन सी सिक्योरिटी ट्रेड होता है जिसका लाइफ लेस देन वन ईयर है। और फॉलोइंग आर सब money market, treasury bill, commercial paper, call money, notice money, इस पे ज़्यादा भी बहस नहीं कर रहे, बाद में देखेंगे। मनी कैपिटल मार्केट की बात करें, वो सारे जैसे N S C B S C, यहाँ पे कैपिटल ट्रेड होता है। कंपनी की कैपिटल क्या है बताइए? शेयर, डिबेंचर, प्रेफरेंस, ये सबको कैपिटल बोलते हैं हम लोग। कुछ बोलेंगे नहीं सर कैपिटल वो कहाँ होता है, कैपिटल तो इक्विटी शेयर होता है, वो ओनर्स कैपिटल होता है। कैपिटल एम्प्लॉयड में सब आते हैं, तीनों आते हैं, इक्विटी भी, डिबेंचर भी और प्रेफरेंस, सबको मिला के हम कैपिटल बोलते हैं। तो कैपिटल मार्केट जहाँ पे लॉन्ग टर्म का कैपिटल सिक्योरिटी जहाँ ट्रेड होती है वो क्या बोलते हैं हम लोग उसको? कैपिटल मार्केट, एनएससी बीएससी हमारे लिए। ओके, अब बात आती है फ्लोटिंग रेट की। हमें ये मान ली जानना था फ्लोटिंग रेट या वेरिएबल रेट क्या होता है। ये ना एक किसी न किसी एक बेंचमार्क से लिंक होता है। बेंचमार्क मान लीजिए हम बोलते हैं कि अच्छा आप लोग अच्छा परफॉर्म करोगे, टेस्ट में सारे अपीयर होगे, एक भी टेस्ट मिस नहीं करोगे, तो आपको क्या करते हैं बैच के बाद 10 केजी एप्पल की इक्विवेलेंट आपको मैं पे करूंगा, ठीक है, यानी कि दस टेन के जी एप्पल के जो इक्विवेलेंट अमाउंट होंगे वो मैं आपको बैच के एंड में पे करूंगा एज ए गिफ्ट। मैं कैश दूंगा, लेकिन कितना कैश दूंगा वो नहीं बता रहा मैं, एक बेंचमार्क डाल दिया आपके सामने, कौन सी बताओ, एप्पल के। अब अगर इतना पे ही अगर आप मान गए तो आपको मैं बता दूं जिस दिन बैच खत्म होगा उसको पचास रुपये से ज़्यादा नहीं देने वाला हूँ आपको। आप बोलो क्या बात कर रहे हो, दस के जी एप्पल का देना था, हाँ पाँच रुपये के जी के एप्पल वाले भी दे दिया। बोलो ये कौन सी, वो जो खत्म हो जाते, जो खराब हो जाते हैं एप्पल, जो सड़ जाते हैं, बिल्कुल खराब हो गए, वो गया और उसको मैंने रेट पूछा कितना है भाई, वो उसने बोला फाइव रुपीज़ पर के जी। बोला ठीक है देखो पाँच रुपये दे रहा था, आपको दस के जी एप्पल का देना था, ये रहा ten multiply five, fifty rupees आपको थमा दिया, जाओ। हाँ सर आप तो बोलोगे धोखा हो गया। हाँ तो धोखा ना हो इसके लिए आपको क्या करना था, पहले ही बेंचमार्क सेट करनी थी ना आपको। जब मैंने बोला टेन के जी एप्पल तो आपको इमीडिएट दिमाग में क्लिक करना चाहिए था, क्या बताओ कौन सी एप्पल, कौन सी मार्केट की एप्पल, कौन सी रेट उठाऊँगा मैं, ये होता है बेंचमार्क। समझ में आ गया? तो मार्केट में जो इंटरेस्ट रेट होते हैं ना वो फ्लक्चुएट होते रहते हैं, हमें बेंचमार्क सेट करना होता है क्योंकि हर मार्केट की रेट अलग-अलग होता है। समझ में आ गया बात? तो जैसे अभी आप जाइए लोन लेने, होम लोन लीजिए आप, आपको फिक्स रेट पे लोन नहीं मिले, नहीं मिलेगा। आप एक होम लोन लेने जाओगे तो आप बोलना कि मुझे अ, लोन का रेट बताओ, तो जो भी रेट वो बता रहा है ना, वो रेट आपको अगले महीने बदलने वाला है, वो पूरे लाइफ में फिक्स हो ही नहीं सकता, क्योंकि आरबीआई ने ऐसा रूल बना रखा है कि होम लोन आप फिक्स रेट पे दे ही नहीं सकते। मतलब आपको बोलता है नाइन परसेंट पर लोन है तो नाइन परसेंट नहीं, कल वो ग्यारह भी हो सकता है, कल आपका पाँच भी हो सकता है, डिपेंड करता है मार्केट कंडीशन पे। इसका मतलब जो रेट मार्केट में वेरी करता रहे उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेरिएबल रेट या फ्लोटिंग रेट। फ्लोटिंग, फ्लोटिंग यानी कि वेरी, वेरी होने वाला। तो बैंक वाले सब क्या करते हैं, वो आपको अलग-अलग बेंचमार्क बनाते हैं, कभी एमसीएलआर, कभी बेस रेट, अलग-अलग बैंक अपने अपने हिसाब से कुछ बेंचमार्क सेट करते हैं और बेंचमार्क उन लोगों का अपना टाइम टू टाइम बदलते रहते हैं। हम लोग अभी क्या करने जा रहे हैं, देखो मनी मार्केट है, अच्छा क्या ट्रेड होता है यहाँ पे, ट्रेजरी बिल, क्योंकि ट्रेजरी बिल की लाइफ कितना होता है, आवाज नहीं आ रहा, मैं बार बार बोल रहा हूँ नहीं आवाज आएगा, ज़्यादा टाइम लगेगा। थ्री सिक्सटी फोर डेज, कम से कम नाइन्टी वन डेज, ज़्यादा से ज़्यादा थ्री सिक्सटी फोर डेज। मान लीजिए इन सारे मनी मार्केट के जितने भी सिक्योरिटी, उसका एक खासियत है, रिडीम होता है फेस वैल्यू पे और इश्यू होता है डिस्काउंट पे। वो आपके पढ़ना है आपको, एक पूरा यूनिटी है हमारे पास सिक्योरिटी वैल्यूएशन के अंदर, टेंशन मत लो आप अभी। मान लीजिए सौ रुपये का आपका वो है क्या, ट्रेजरी बिल, तो आज मार्केट में डिस्काउंट पे ट्रेड होगा। अभी मान लीजिए 98 पे ट्रेड हो रहा था, ठीक है, 182 डेज वाले, चलो सिक्स, चलो थ्री सिक्सटी ले लेते पूरा, थ्री सिक्सटी फोर डेज वाले यानी कि वन ईयर वाले ये ट्रेड हो रहा था। चलो तब तो फिर थोड़ा और कम करना पड़ेगा। मान लीजिए 93 पे ट्रेड हो रही है, 94 पे, है ना। तो आप मुझे बताइए कितने परसेंट का रिटर्न है यहाँ पे, नहीं है सिक्स परसेंट। <laughs> गलत सोच रहे हो, क्यों बताओ? क्योंकि सिक्स परसेंट तब होता जब इस पे निकालते, रिटर्न जो होते हैं लगाए हुए पैसे पे होता है। समझ में आ गया बात? तो सिक्स कमा रहे हो कितने पे? नाइन्टी फोर, कितना आ गया? Six point three eight percent. थोड़ा देर बाद यही मार्केट में भीड़ लग रहा है ना, ट्रेड हो रहा है मार्केट में, बोली लगाया जा रहा है, कुछ लोगों ने बोली लगा दिया इसके लिए नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव पे। थोड़ा देर के बाद इसका रिटर्न कितना हो जाएगा बताओ? अब बढ़ जाएगा क्योंकि सस्ता हो गया ना। तो देखो कितना हो गया, hundred minus ninety three point five divided by ninety three point five multiply by hundred. देखो थोड़ा देर के बाद इसका रेट कितना हो जाएगा बताइए? Nine five percent. तो ये जो रेट जो बदल रहा है ना, ट्रेजरी बिल का रेट आपको फ्लक्चुएट होते रहते हैं। इवन ट्रेजरी बिल ही नहीं, मनी मार्केट में जितने भी सिक्योरिटीज ट्रेड होता है, अलग अलग टाइप के सिक्योरिटीज है, नाम सब बाद में बताऊंगा आपको मैं, जिसमें से एक तो नाम जान लो आप कौन सी, ट्रेजरी बिल। तो एक और नाम जान सकते हो कमर्शियल पेपर। कमर्शियल पेपर जो कंपनी इशू करते हैं उसका भी लाइफ कितना होता है, लेस देन वन ईयर का। तो रेट तो फ्लक्चुएट होता रहेगा, हाँ या ना? और उतना ही नहीं, ये वन ईयर वाले टी बिल का रेट था और सिक्स मंथ वाले टी बिल का रेट ना कुछ और चल रहा होगा, और वो नॉर्मली वन ईयर वाले से कम चलता है रिटर्न। छोटे पीरियड इंटरेस्ट रेट कम, बड़े पीरियड इंटरेस्ट रेट बड़ा। तीन चार बार तो बोल चुका हूं, धीरे धीरे बोलूंगा, माइंड में सेट कर लीजिएगा। तो ये रेट क्या होते रहते हैं, फ्लक्चुएट होते रहते हैं। तो क्या मैं बोलूं मनी मार्केट में इंटरेस्ट रेट फ्लक्चुएट होते रहते हैं, है ना? अब मनी मार्केट के अंदर भी बंडल बना हुआ है, जैसे निफ्टी एक बंडल हो गई, ठीक है, बहुत सारे सिक्योरिटीज का एक बंडल बना दिए और उसमें से इंटरेस्ट रेट निकाला, तो उसको हम लोग बोलते हैं मिबोर। क्या बोलते हैं? मिबोर। मिबोर बोलो, माइबोर बोलो, सब लोग, ये तो शॉर्ट फॉर्म है ना, तो इसको सब अपने अपने हिसाब से प्रोनाउंसिएट करते रहते हैं, ठीक है। MIBOR, Mumbai inter bank offer rate, क्या मतलब हुआ? मुंबई के मनी मार्केट में एक बैंक जो दूसरे बैंक के साथ जो रेट पे डील करता है वो वाले रेट, मिबोर। समझ में आ गई बात? तो एक बैंक दूसरे बैंक के साथ जो डील करते होंगे उसमें तो अलग-अलग सिक्योरिटीज होंगे, उसमें कभी कॉल मनी, कभी नोटिस मनी, कभी आपका इंटर बैंक पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट, कभी सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, कुछ भी सिक्योरिटी ट्रेड कर सकता है। कहते कोई बात नहीं, हम ऐसे समझ लेते हैं कि मुंबई के मनी मार्केट में जो भी सिक्योरिटीज ट्रेड हो रहा है उसका एवरेज रेट हमने बता दिया आपको, ठीक है। मान लीजिए मिबोर है, सपोज कीजिए फाइव परसेंट, तो भाई आज मिबोर फाइव परसेंट है, कल मार्केट में कुछ और रेट भी हो सकता है, बदल जाएगा वो, परसों कुछ और भी हो सकता है।
और इतना ही नहीं, मुंबई के मनी मार्केट में थ्री मंथ वाले सिक्योरिटी भी ट्रेड होते हैं, मुंबई के मनी मार्केट में सिक्स मंथ वाले सिक्योरिटी भी ट्रेड होते हैं, मुंबई के मनी मार्केट में वन ईयर वाले सिक्योरिटी भी ट्रेड होते होते होंगे, मुंबई के मनी मार्केट में टू ईयर वाले सिक्योरिटी भी ट्रेड होते होंगे। हाँ, कौवा उड़, बत्तख उड़, सब कुछ उड़, तुम सब लोग, वो भैंसी भैंस भी उड़ जाता है। समझ में आ गई बात? नहीं होंगे, ये नहीं हो सकता है, क्योंकि मुंबई के मनी मार्केट है वो, वहाँ पे मैक्सिमम कितने दिन चलता है? एक साल। इसलिए फंसाने के लिए मैं बढ़ाता गया बढ़ाता गया, तो हाँ समझ में आ गया, ये नहीं होगा। अब क्या होगा मुझे बताइए, अगर थ्री मंथ का मीबोर फाइव परसेंट चल रहा है तो सिक्स मंथ का मीबोर कितना होगा? नहीं, फाइव से थोड़ा ज्यादा होगा। समलो समलो, ये सब आपको बहुत पढ़ना है आगे, तो एक चैप्टर ही है आपके पास, इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट, इसमें पूरे इसी की मैनेजमेंट है, पूरे इसी की मैनेजमेंट है वो। समझ में आ गया बात? तो ये सब चीज़ आप ब्लड में समा लो, इन सब चीज़ों के लिए कुछ इंटरप्रिटेशन की जरूरत नहीं है। देख भाई, आज मैं अगर बैंक में जाऊँ डिपॉजिट करने थ्री मंथ के लिए तो अलग रेट मिलेगा, सिक्स मंथ डिपॉजिट का अलग रेट मिलेगा। ये टाइम कैसे हो गया? नहीं, टाइम तो होने जा रहा है, छुट्टी का टाइम हो रहा है, हमने तो ये पढ़ा ही नहीं है। हद हो गई। थोड़ा जल्दी, थोड़ा पाँच सात मिनट पहले करो आप लोग, जल्दी आओ पाँच सात मिनट, ठीक है? उधर से ही टाइम स्पेंड करेंगे, मैनेज करेंगे, इधर से नहीं। कहाँ थे हम लोग? अरे आते हैं, आलसी बन रहे हो।
आज तो बारिश जैसा माहौल था,
हाँ अच्छा, आज फॉग था।
कुछ नहीं
ऐसे ही आते हैं।
हाँ
कल आया था लेकिन कल छः बजे थी आज दूसरे टाइम पे आया आज नोएडा वाले उस टाइम पे।
हम्म,
तो मेट्रो या
पाँच मिनट और पहले निकलो, देखो अपने आप हो जाएगा। चलो वापस आ जाते हैं। कहाँ थे? हाँ कोई नहीं, अभी करते पाँच सात मिनट ख़त्म करते इसको। अरे स्पीड ही नहीं बढ़ रहा है। क्या बोल रहे थे? फाइव परसेंट है ना? अभी मैंने बोला कि थ्री मंथ का डिपॉजिट करने जाओ रेट छोटा देगा, और सिक्स मंथ डिपॉजिट का रेट क्या देगा? बड़ा। इसका मतलब मुंबई के मनी मार्केट में थ्री मंथ लाइफ वाले जो सिक्योरिटी ट्रेड हो रहा होगा अगर फाइव परसेंट पे ना, तो सिक्स मंथ वाले लाइफ वाले जो सिक्योरिटी वहाँ ट्रेड हो रहा होगा ना, हो सकता है फाइव पॉइंट फाइव परसेंट पे। वन ईयर वाले सिक्योरिटी जो वहाँ ट्रेड हो रख सकता है ना, हो सकता है कितने पे होगा? सिक्स परसेंट पे। इसका मतलब मनी मार्केट में पीरियड अगर बदल दूं सिक्योरिटी की तो रेट बदल जाता है, लेकिन रेट जब भी कोट करता है एनुअल ही करता है। बस इतना ही जानना है आपको।
मनी मार्केट में कभी भी कोई रेट आपको पीरियड का नहीं कोट करते, क्योंकि वो कंपेरेबल नहीं होता है। रेट हमेशा एनुअल ही कोट किया जाता है। क्योंकि होता क्या है, क्वेश्चन में यहाँ लिखता है, देखो लिखता है कि हमारा जो थ्री मंथ की लिबोर, सिक्स मंथ की लिबोर जो है ना, वो टू परसेंट है। यह है लंदन का इंटरबैंक। अभी हम लोग बात किसकी कर रहे थे, मुंबई मनी मार्केट की। ये लंदन मनी मार्केट से लाया गया है, क्योंकि लंदन के भी मनी मार्केट के अंदर एक बैंक दूसरे बैंक के साथ क्या करता होगा, डील, तो इसलिए वो हो जाता है इंटरबैंक और उसका रेट, तो ये होलसेल रेट होता है खास करके। तो जब भी कोई लोन देते हैं ना बैंक किसी को, तो भाई एक बैंक दूसरे बैंक के साथ अगर टू परसेंट पे डील करता है, एक बैंक दूसरे बैंक के साथ, तो आपके साथ टू परसेंट पे डील ही नहीं करेगा वो। सोच के देखो ना, ये एक तरीके से होलसेल रेट है, ये होलसेल इंटरेस्ट रेट है। एक बैंक अगर दूसरे बैंक से लोन लेने जाए तो उसको कितने पे मिलेगा, टू परसेंट पे, तो बैंक आपको भी टू परसेंट पे लोन दे देगा? नहीं देगा। तो लोन का रेट कैसे मिलता है, कहते हैं कि देखो लिबोर प्लस वन परसेंट, मतलब जहां कहीं भी ये बेंचमार्क मिलेगा ना, उसके साथ एक मार्जिन अटैच हो जाता है हमेशा, क्योंकि ये होलसेल रेट है। होलसेल रेट पे कभी भी रिटेलर के साथ डील नहीं करते, उसमें क्या करता है, मार्जिन ऐड कर देता है। तो इसीलिए कहता है लिबोर प्लस वन परसेंट, और लिबोर कितना है बताइए, टू परसेंट, तो रेट कितना हुआ बताइए, थ्री परसेंट। अब यहाँ पे कंफ्यूजन क्या आता है कि सर ये तो सिक्स मंथ का लिबोर है, नहीं, लंदन के मनी मार्केट में छह सिक्स मंथ लाइफ वाले जो सिक्योरिटी ट्रेड हो रही थी ना, उसके रेट आपका कितना है, टू परसेंट, लेकिन रेट अभी भी क्या है, पर एनम है। ये जिस दिन भूल गए और आपको मार्क्स अगर नहीं दिया तो आप बोलोगे सर लिखा था तो सिक्स मंथ, मतलब आपको लिबोर को इंटरप्रेट ही नहीं करने आता है। समझ में आ गया बात? हर टाइम लिबोर के साथ क्या होता है पता है, एक पीरियड अटैच होता है, हमेशा अटैच होगा, क्योंकि वहां पे बहुत सारे सिक्योरिटी ट्रेड होती है। समझ में आई कुछ बात? तो यही चीज यहाँ पे लिखा है, देखो जब भी कभी फ्लोटिंग रेट की बात होगी तो किसी न किसी बेंचमार्क से लिंक होगा। कितने सारे बेंचमार्क हो सकते हैं, MIBOR, LIBOR, Euribor, euro interbank offer rate, Euribor बोलते हैं उसको। टी बिल, ट्रेजरी बिल भी हमारे लिए हो सकता है floating rate. B R base rate भी हो सकता है हमारे लिए। Base rate, rate decided by bank on the basis of central bank interest rate, यानी कि रेपो रेट को बेस बना के बैंक वाले अपना बेस रेट फिक्स करता है, और बेस रेट को भी बेस बना के आपको क्या कर सकते हैं, फ्लोटिंग रेट दिया जा सकता है। जो अभी मैंने बताया था ना कि मनी मार्केट में कुछ भी होता है, इसका मतलब क्या है, तो ये मैंने लिख के दिया है। देखो आप, सिक्स मंथ मिबोर का मतलब है फाइव परसेंट रेट पर एनम में। समझ में आ गया बात? आप चाहो तो इसको क्या कर लो आप बताइए, हाईलाइट कर लो। यहाँ पे देखो लिखा क्या है बताइए, सिक्स मंथ, पेज नंबर 1.73 पे हम लोग।
ठीक है, तो ये देखिए पर एनम है ये, लेकिन डिराइव कहाँ से किया गया है? सिक्स मंथ के लाइफ वाले इंस्ट्रूमेंट से, सिक्योरिटी से। ठीक है, तो बस खत्म हो गया, इससे ज़्यादा कुछ मुझे बताने लायक है नहीं। एक क्वेश्चन सॉल्व कर देता हूँ फिर छुट्टी करेंगे। दो मिनट का है, दो मिनट नहीं, ये दोनों हो जाएगा, वैसे पाँच पाँच मिनट में दोनों हो जाएगा, बट हमारे को दस बजे तक लेने का परमिशन नहीं है शायद, कोई नहीं दस तक कर लेते हैं, आइएगा, ये दोनों हो जाएगा, बस कुछ है ही नहीं। देखो आप इस क्या करते हैं इसमें, एबीसी कंपनी जो है ना लोन ले लिया, कहाँ से बताइए? फॉरेन कोलाबोरेटर से, डॉलर टू मिलियन का, मतलब लोन लिए हो आप, कितने दिन के लिए लिए हो बताओ? छः महीने के लिए, तो लोन है आपका सिक्स मंथ का, कितना लोन है बताओ? ट्वेंटी लाख बोल सकता हूँ क्या? इंटरेस्ट जो आपका पेबल है ना वो मैच्योरिटी पे लिबोर प्लस वन परसेंट, और लिबोर कितना है बताइए? टू, मतलब आपका बोरोविंग रेट कितना हुआ? थ्री परसेंट पर एनम ना? हाँ, पर एनम में ही मार्जिन एडजस्ट होती है, वही वन परसेंट की जो मार्जिन होता है एनुअल रेट पे ही होता है, हमेशा याद रखना, ये नॉर्मली रूल है मार्केट की। Inquiries regarding exchange rate with their bank elicit the following information. Spot rate ये है, सिक्स मंथ का फॉरवर्ड रेट ये है। कहते हैं what would be their total commitment in rupee if they enter into forward contract. अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहा है तो क्या इसका कमिटमेंट होगा? तो भाई कमिटमेंट तो यही है ना कि मैं ट्वेंटी लाख पे इंटरेस्ट ऐड करके पेमेंट करूंगा। तो आप मुझे बताइए जब लोन ले रखे हो तो रीपेमेंट कितना होगा लोन का? ट्वेंटी पे वन पॉइंट फाइव परसेंट, क्योंकि रेट तो एनुअल है, प्लस वन पॉइंट फाइव परसेंट कितना आ गए बताओ? ट्वेंटी पॉइंट थ्री जीरो। इतना मुझे पेमेंट करना है, लेकिन ये तो मेरे लिए फॉरेन करेंसी है, इसको किस में कन्वर्ट करेंगे? आईएनआर में। तो मुझे बताइए रुपी कितना है बताओ? ये चल रहा है ना फॉरवर्ड रेट हमारे लिए, तो हम तो सिक्स मंथ बाद पेमेंट करेंगे तो इसी रेट पे करेंगे ना, और रुपी का क्वांटिटी तो वैसे भी ज़्यादा होता है तो सीधा मल्टीप्लाई करके आ जाएगा, आ जाएगा। तो ये देखो मल्टीप्लाई बाय forty eight point four five seven five, आपकी जो पहला पॉइंट की थी कमिटमेंट जो हो गई रुपी टर्म में वो हो गया nine lakh nine eighty three lakh six eight seven two five lakh, इतना आपका पहला पार्ट का आंसर आ गया। देखो यही अमाउंट आ रहा है, ठीक है। हाँ बोलो, कोई ज़रूरी नहीं है, हमने लैक्स में लिया है तो आप टू डिजिट पे छोड़ दो, कोई इशू नहीं, कुछ नहीं लिखा है तो आप राउंडिंग ऑफ करो, कोई दिक्कत नहीं। अब मुझे बताइए, will you advise them to do so, explain giving reason. क्या आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए उसको एडवाइस देते हो? जल्दी बताओ।
तो एडवाइस दूँगा या नहीं दूँगा वो तो पहले नहीं। मान लीजिए मेरे एक क्लाइंट आया हुआ है, क्लाइंट कहता है कि ये फॉरवर्ड रेट मुझे मिल रहा है, मुझे शर्त लगाना चाहिए, सलमान खान बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, मैं कैसे डिसीजन दूँ? कंपैरिजन करेंगे, नहीं कंपैरिजन करेंगे एक्सपेक्टेशन से, क्योंकि हम जो हेजिंग करते हैं ना, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करूँ या ना करूँ, मैं सोचता हूँ कि छः महीने बाद क्या होगा, आफ्टर सिक्स मंथ बाद के सोच से इससे क्या करता हूँ, कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ। तो जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे डायग्राम बना रखा होगा, ये देखो एडवाइस है ना, आप मुझे बताएँ अमाउंट आपको बाहर क्या करना है, पेमेंट डॉलर देना है twenty point three million loan लिया हुआ था तो इसका मतलब डॉलर खरीदोगे, इधर क्या दोगे बताइए, रुपी। अब आपके पास दो चीज़ है, ये फॉरवर्ड रेट है, अब आप यहाँ पे डालो एक्सपेक्टेशन, क्योंकि एक्सपेक्टेशन से ही तो आज कमिटमेंट करते हो, अगर आज सलमान खान बनते हो तो पहले तो सोचते हो ना आप। अब सोच के लिखो, अगर ये रेट आप सोचते हो कि फोर मान लीजिए इससे ऊपर हो जाएगा, फिफ्टी होने वाला है, तो क्या कहते हो बताओ, हेज करना चाहिए। अगर ये रेट आपका फोर्टी एट होने वाला है, नहीं करना चाहिए, तो यही लिख के दो आप। अगर expected rate six month time का बड़ा है, बड़ा है, ये रहा फिफ्टी पे है, तो हेज करना बेनिफिशियल, देन क्या बोलते हो बताइए, advisable to enter forward contract. आप क्या कहते हो, वो कम है, अदरवाइज नॉट, मतलब ये छोटा है तो आपको एडवाइजेबल नहीं है। लेकिन आप ऐसे तो गोल गोल घुमा के आंसर नहीं दे सकते, एक तो अपना कंक्लूजन देने पड़ेंगे। आप दोनों पॉइंट लिखो, अगर expected rate is higher than this one, do not take forward contract, क्योंकि आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट सॉरी कर लो, हाँ कर लो, टेक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करोगे तो इतना ही जाएगा ना जेब से, नहीं करोगे तो फिफ्टी जाएगा ना फिर, और अदरवाइज मत करो। लेकिन आपको एक कंक्लूजन देना चाहिए कि हम क्या सजेस्ट करते हैं, आपको सजेशन देना है। और मैं आपको बता दूँ, सजेशन में आप कुछ भी लिख के दे दो, आपको मार्क्स मिलेगा। आपको बस करना क्या है पता है, आपके अपने आंसर को जस्टिफाई करना है। नहीं, बस सिंपल बोल दो कि हम लॉन्ग रन में ये सोचते हैं कि मार्केट में रूपी करेंसी अप्रिसिएट होने वाला है, ये अगर एक्सेप्ट कर, ये कहते हैं आप प्रिडिक्ट कर रहे हो तो फिर मत करो। नहीं समझे बात? आप ये सोच रहे हो कि हम सोच रहे हैं कि रूपी अप्रिसिएट होने वाला है, यानी कि 48 पे नहीं, रूपी क्यों सोच रहे हो, डॉलर की सोचो ना, डॉलर का ही रेट होगा ना, तो ऐसे सोचो, हम सोच रहे हैं कि डॉलर डेप्रिसिएट होने वाला है, या फिर बोलो एक बार कि हम डॉलर कहते हैं कि डिप्रिसिएट होने वाला है या अप्रिसिएट होने वाला है, जो भी आप लिख दो उसके बेसिस पे आंसर दे सकते हो। तो हम लोग लास्ट में लाइन लिखे थे, देखो लॉन्ग रन में डॉलर अप्रिसिएट करता है, ये मेरा अपना एक ओपिनियन हुआ, एक ओपिनियन हुआ कि लॉन्ग रन में मैं क्या देखता हूँ कि डॉलर क्या होते रहते हैं, अप्रिसिएट, क्योंकि वहाँ के इंटरेस्ट रेट कम है, इंडिया के इंटरेस्ट रेट क्या है बताइए, ज़्यादा। तो लॉन्ग रन में तो देखते हो ग्राफ तो कैसे होते रहते हैं, ऊपर की तरफ ही जाता है। तो हम लॉन्ग रन में ये सोचते हैं कि डॉलर अप्रिसिएट ही करता है, किसके अगेंस्ट, रूपी के अगेंस्ट। तो आप मुझे बताइए अगर डॉलर अप्रिसिएट करेगा तो 50 पे जाएगा ना फिर, तो it is advisable to take forward contract. लेकिन आप अगर ये कहते हो कि नहीं हम तो बोलते हैं कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नॉट एडवाइजेबल है, अगर ये कहना चाह रहे हो तो आपको आंसर किसके फेवर में डालना पड़ेगा, डॉलर के डिप्रिसिएशन पे। तो आप देखो डॉलर के डिप्रिसिएशन भी आप कह सकते हो, क्योंकि देखो जब स्पॉट रेट से आपका ये डॉलर डिप्रिसिएट करके कोट किया गया है तो हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि आने टाइम वाले टाइम पे डॉलर और ज़्यादा डिप्रिसिएट करेगा, तो इसीलिए हमें फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना चाहिए। आप कुछ भी आंसर दो मार्क्स मिलेंगे। समझ में आ गया? अब मैं आपको बता दूं, बस दो मिनट और, ये जो अभी क्वेश्चन पढ़ा है थ्री का जी और थ्री का एच, हंड्रेड परसेंट नहीं ninety nine point nine percent same question है। देख लो ध्यान से। फॉरेन कोलाबोरेटर से लोन लिया, इंटरेस्ट पेमेंट करना है मैच्योरिटी पे लिबोर प्लस वन परसेंट पे, लेकिन लिबोर यहाँ पे एक नहीं दिया है, दो करेंसी का लिबोर दे रखा है, यानी कि लंदन के मनी मार्केट में डॉलर इतने रेट पे ट्रेड हो रहा है और रूपी इतने रेट पे ट्रेड हो रहा है। आप मुझे बताओ, अभी भी वही चीज है, advise the company to the forward, सब कुछ सेम है क्वेश्चन के अंदर, बस ये एक रेट आपको एक्स्ट्रा है। देख लो आप क्वेश्चन को, आपको पता है क्वेश्चन नंबर थ्री के जी और थ्री के एच सेम होते हुए भी इसकी जो एडवाइस वाले जो पार्ट है ना, उसकी सॉल्यूशन अब बदल जाएगी। बिल्कुल अजम्पशन अब नहीं लेंगे। अभी आप क्या लिख रहे थे बताओ, अजम्पशन बना रहे थे आप, ये होता या वो होगा, ऐसा होगा तो वैसा करूंगा, वैसा होगा तो वैसा करूंगा। अब कहते हैं ये मन गढ़न कहानी क्यों बना रहे हो आप, आपको तो दे दिया ना, लो निकालो अब आप, आपको पता है ना क्या होने वाला है अब कि नहीं होने वाला है, पता है आपको। इसका मतलब जब अब एडवाइस सर एडवाइस की बात करेगा ना, तो अब आप इन दोनों रेट को यूज करके पहले निकालो क्या, आप एक्सपेक्टेड रेट फॉरकास्ट करो आप पहले, और जो फॉरकास्ट करोगे और देखो यहाँ पे रेट दिया है, इस पे कमिटमेंट करोगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे रहा देखो, लोन है ना, किसका है ये बताओ, एक्स वाई जेड का, ये रहा मैं लिखता हूँ देखो, एक्स वाई जेड को बाहर पेमेंट करनी है, क्या बताओ, डॉलर, ये जाएगा डॉलर बाई करने, कहाँ से बताइए, बैंक से। इसको क्या देंगे बताइए, रूपी। जब ये रूपी देने जाएगा तो देखो कमिटमेंट करेंगे तो अपने आप का नहीं सुनेंगे, लेकिन कमिटमेंट कितने पे होगा बताओ, इस रेट पे, यही तो फॉरवर्ड रेट है। ये जो बैंक कोट करके बैठा हुआ है, अब हमें कह रहा है कि एडवाइस दो, ये काम करोगे कि नहीं करोगे। हम कहते रुको, हमें पहले एक्सपेक्ट करने दो। हम कहते आप एक्सपेक्ट कैसे कर लोगे बताओ? एक्सपेक्टेशन के लिए कुछ बेस चाहिए कि नहीं चाहिए? आपको एक्सपेक्टेशन के लिए बेस दे रखा कि नहीं दे रखा बताओ? आपको बताया ना, फ्यूचर का रेट फॉरकास्ट कर सकते हो आप, किसको यूज करके? इंटरेस्ट रेट को यूज करके। जिस कंट्री का इंटरेस्ट रेट छोटा होता है वो कल के रेट पे क्या होता है? अप्रिसिएट करता है। जिस कंट्री का इंटरेस्ट रेट बड़ा होता है वो कल के डेट पे डिप्रिसिएट करता है। क्या पैरिटी आप पढ़ चुके हो आईआरपीटी? तो बताओ आईआरपीटी को अप्लाई करके क्या एक्सपेक्टेड रेट नहीं निकाल सकते हो आप? निकालो। ये देखो स्पॉट रेट कितना है बताइए, 68.5275। अब क्या करना है, इनके प्रोपोर्शन से मल्टीप्लाई करना है, लेकिन याद रखना सिक्स मंथ का टाइम है। ये जाएगा वन परसेंट, ये जाएगा कितना बताइए, थ्री परसेंट। इसमें मुझे मल्टीप्लाई करना है वन प्लस पॉइंट। अब मुझे बताइए बेस करेंसी कौन सी है? डॉलर। वन डॉलर का रेट है ये। अब बोलोगे सर ये तो आईएसओ कोड में, कोई मतलब नहीं मुझे, क्योंकि रूपी और डॉलर के अंदर हमेशा रूपी क्या है बताइए, वीकर करेंसी है। तो वीकर करेंसी है, वन डॉलर का ही रेट होगा, कुछ और नहीं हो सकता है, चाहे लिखने के लिए कुछ भी लिख ले वो। समझ में आ गया बात? ओके, तो मुझे बताइए बेस करेंसी डॉलर है, तो मुझे डॉलर को कहाँ रखना पड़ेगा बताओ, बेस में? तो वन प्लस पॉइंट जीरो वन यहाँ आएगा और ऊपर क्या जाएगा बताइए, जीरो थ्री। क्या आपके लिए फॉरवर्ड रेट आ गए? ये एक्सपेक्टेड है, याद रखना, फेयर जो हम सोच रहे हैं। ये देखो one point zero three divided by one point zero one multiply by sixty eight point five two seven five, ये रेट आप कह रहे हो कितना पता है, sixty nine point eight eight four five. आप मुझे बताइए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना फायदेमंद या नहीं है? है, क्योंकि देखो अगर शर्त लगाओगे सिर्फ 68 पॉइंट इतना जाएगा, अगर शर्त अगर नहीं लगाओगे ना अभी आप, सलमान खान अगर नहीं बनोगे ना, तो ये जेब से जाएगा। देख रहे हो, ये ये एरो, एरो पे ध्यान देना, बार बार मैं कह रहा हूँ, जब भी एडवाइस वगैरह लिखना हो ना, एरो लगा लो, डिसीजन में कभी मिस्टेक नहीं होगा। क्योंकि जहां पे कहना चाहिए कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करो और वहां पे एक लाइन अगर लिख दिया कि नहीं करो, सीधा हो गया जीरो, लड्डू हो गया, मिल गया अब आपको, छह महीने बाद अब आओ इंस्टीट्यूट कहता है। समझ में आ गई बात? तो ये रेट निकालना है sixty nine point eight eight four five. ये देखो कहाँ गया, ये रहा क्वेश्चन, ये देखो sixty nine point eight eight four five. और ये देखो जब मैं ऐसे प्रेजेंट करके दे रहा हूं, मैं बार बार क्या कहता हूँ, एग्जाम में लैंग्वेज जरूर कम करो, लेकिन इतना भी लैंग्वेज कम मत करो कि मिस्टेक ही हो जाए। ये सब बना लो एग्जाम में, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं कि एग्जाम में बना लोगे तो मार्क्स नहीं देगा, इस धोखे में मत जीना आप। रेट निकालो, ये फॉरवर्ड है, ये हमने एक्सपेक्ट किया है, क्योंकि जो रेट बना के हमने किया वो एक्सपेक्टेड है हमारे लिए, एक्सपेक्टेड। तो मुझे बताइए करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? ये देखो एरो इधर की तरफ है, अगर नहीं करो, अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करोगे ये जाएगा, नहीं करोगे ये जाएगा। तो क्या कर लेना चाहिए, advisable to take forward contract. और अगले बार फिर से एक रेट बदला है, अच्छा रुको रुको रुको, दोबारा अपना ओपिनियन बताओ, जब ये रेट हो जाता है तो इसने क्या करा, ध्यान से रुकना आप, स्पॉट रेट को बदला है, मतलब इसको बदला है, याद रखना।
ठीक है, तो इस रेट को बेस बना के एक और फॉरवर्ड रेट निकालेंगे। समझ में आ गया, जैसे हमने अभी यहाँ पे निकाला था, और फिर जाके क्या करेंगे, डिसीजन लेंगे। ठीक है, अब इस सीरीज में हमारा एक बढ़िया सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री का है, ये बहुत गजब है। ठीक है, इसको थोड़ा सा समझने में टाइम लगेगा क्योंकि इसमें प्योर टाइम वैल्यू है, ये टाइम वैल्यू, बट अभी आप टाइम वैल्यू पढ़े नहीं हो तो थोड़ा सा कम समझ आता है, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे, समझा देंगे, ऐसा नहीं है, बेसिक तो टाइम वैल्यू आपको आता ही है ना। तो थ्री का आई जे, दो क्वेश्चन है तो थ्री का सीरीज भी हो जाएगा। फिर उसके बाद मनी मार्केट आएगा क्या, ये तो हो जाएगा मनी मार्केट अगर नेक्स्ट क्लास में हो जाता है। ज़्यादा स्लो तो नहीं चल रहे ना, मतलब जैसे बोलो, क्योंकि देखो अल्टीमेटली आप ही के फायदे के लिए कर रहे हैं। ठीक है, अल्टीमेटली अगर ज़्यादा लगेगा या कम टाइम लगेगा वो आप ही को नुकसान होगा, आप ही को फायदा होगा। अगर लग रहा है नहीं ठीक है ये स्पीड, तो फिर मैं टाइम को ज़्यादा ध्यान ना दूँ करूँ फिर, नहीं तो फिर क्या करना पड़ेगा, मतलब यही स्पीड ठीक है, चलो ठीक है कर लेते हैं।
एडिट कर।
<laughs> रिकॉर्डिंग वाले को हटा देना। नहीं ठीक है, कोई बात नहीं, हो जाएगी।